सुरेंद्र मोहन पाठक, मरना यहाँ, विमल सोलह, पार्ट एक, फर्स्ट एडिशन उन्नीस सौ छियासी। डिस्क्लेमर, यह वीडियो केवल शिक्षा के उद्देश्य से बनाया गया है, कोई व्यावसायिक लक्ष्य या कोई कॉपीराइट उद्देश्य नहीं है। निवेदन, सभी श्रोताओं से निवेदन है कि इन ऑडियो बुक को बनाने में बहुत समय लगता है, ये दिनों या हफ्तों की मेहनत होती है, इसलिए कृपया मेरे चैनल योर बुक रीडर को सब्सक्राइब करें और कृपया कमेंट करें कि आप कौन सी किताब सुनना चाहते हैं और हमारे फेसबुक और इंस्टाग्राम को लाइक सब्सक्राइब करें। अगर कहीं हमारे दूसरे चैनल्स की तरह इस चैनल में भी कोई प्रॉब्लम हो तो आप हमसे जुड़े रहिए, लिंक डिस्क्रिप्शन में है। आपको हमारे वीडियोस में कुछ सिंबल साइंस की साउंड सुनाई देते होंगे, जैसे कि प्लस, हश। इनको इग्नोर करें, ये हमारे बुकमार्क्स हैं, रिकॉर्डिंग के लिए होते हैं। वीडियो लंबी होने के कारण कुछ रह जाते हैं जिन पर काम किया जा रहा है। जहां आपको एस्टरिस्क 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 साउंड आएगा, इसका मतलब वहां सीन चेंज हुआ है। आपको यहाँ ऑडियो बुक पसंद आई तो लाइक जरूर करें। सामान्य ज्ञान, जब ये उपन्यास लिखी गई थी तब का एक लाख रुपए आज के बीस लाख रुपए होते हैं। तो आइए सुनते हैं। सुरेंद्र मोहन पाठक, मरना यहाँ, विमल सोलह। अपने मोहसिनों के सहारे विमल अंधेरे शून्य से तो उबर आया, परंतु जब एक बार फिर उसके प्रारब्ध ने उसे उसी पापी संसार में ला छोड़ा तो उसे समझ में आया कि उसका जीवन अब उसी संसार बंधा हुआ था। जीना यहाँ, मरना यहाँ, इसके सिवा जाना कहाँ। चैप्टर एक। ACP Manohar Devda Alamgir art gallery के सिक्योरिटी ऑफिस में सिक्योरिटी ऑफिसर भंडारी के केबिन में उसकी कुर्सी पर जमा बैठा था। रात को ड्यूटी पर मौजूद सिक्योरिटी गार्डों को उसने बारी बारी फिर से बुलाया था और उनको खूब क्रॉस क्वेश्चन किया था। इसी काम में रात दस बज गए थे और वह दोबारा से इसी नतीजे पर पहुंचा था कि उन गार्डों में से कोई दगाबाज नहीं था। भंडारी के प्रति उसके मन में पूर्वाग्रह अभी भी था। कमिश्नर से कोई शह हासिल न हुई होने के बावजूद यह के ख्याल उसके जेहन से निकला नहीं था कि चोरों का इनसाइड हेल्पर भंडारी ही हो सकता था। उसे अभी भी भंडारी की उस वक्त की शक्ल भूली नहीं थी जब उसने हरचंद कोशिश की थी कि फॉल्स सीलिंग खोलकर पुलिस द्वारा भीतर झांकने की नौबत न आए।
उसी पूर्वाग्रह ने उसे भंडारी के केबिन की तलाशी लेने के लिए प्रेरित किया। काम नाजायज था लेकिन फिर भी उसने किया। तलाशी के दौरान उसने मेज के दराजों को ताला लगा पाया। वह कुछ हिचकिचाया, फिर कुर्सी पर बैठे बैठे उसने चुपचाप अपने गुच्छे की चाबियाँ दराज के ताले में ट्राई करनी आरंभ कर दी। एक चाबी ताले में घूम गई। उसने एक एक दराज का मुआयना करना आरंभ किया। सबसे नीचे के दराज में उसे एक घड़ी सी पड़ी दिखाई दी। देवड़ा ने उसे निकाल लिया और उसे उलट पलट कर देखने लगा। जल्दी ही उसकी समझ में आ गया कि वह वक्त बताने वाली मामूली घड़ी नहीं थी, बल्कि एक टाइम क्लॉक थी। उस टाइम क्लॉक की वहाँ मौजूदगी का कोई रिश्ता वह पेंटिंगों की चोरी से जोड़ने की कोशिश करने लगा। फिर एकाएक वह अपने स्थान से उठा और टाइम क्लॉक हाथ में थामे केबिन से बाहर निकल आया। बाहर मौजूद सारे गार्ड उठकर खड़े हो गए। यह क्या है? उसने टाइम क्लॉक सबको दिखाई, कोई इसे पहचानता है? सबने इनकार में सिर हिलाया। जो गार्ड बाहर मौजूद हैं, उन्हें भी बुलाओ। लेकिन उनमें से कोई भी यह जानता न निकला कि एसीपी के हाथ में थमी चीज क्या बला थी। यह एसीपी बोला, यहाँ के इस्तेमाल की कोई चीज नहीं। सबने इनकार में सिर हिलाया। आगे इस्तेमाल में आने वाली हो। किसी को उस बाबत कोई खबर नहीं थी। उसने वापस केबिन में आकर भंडारी के घर का नंबर डायल किया। मालूम हुआ कि भंडारी सोया पड़ा था। खोपड़ी की चोट की वजह से वह सेडेटिव लेकर सोता था और डॉक्टर की हिदायत थी कि जब तक बात इंतहाई जरूरी न हो, उसे सोते से न जगाया जाए। देवड़ा ने रिसीवर क्रेडल पर रख दिया। कल वह दृढ़ स्वर में होठों में बुदबुदाया, कल सही। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। रुस्तम भाई रोकड़े की झलक देखना चाहता है, तुकाराम ने बताया। क्यों? विमल तनिक हैरानी से बोला। वजह नहीं बताता। बात क्या हुई थी? तुकाराम ने सारा वार्तालाप दोहराया। उसे किसी ने हड़काया है, विमल निर्णयात्मक स्वर में बोला। किसने? जाहिर है कि हमारे ही किसी आदमी ने। हमारा कोई आदमी ऐसा कहाँ कर सकता है? वागले तो ऐसा करने से रहा। अकबर, जयरथ और रामन्ना तेरे ऐसे फैन हैं कि सपने में भी तेरे से बाहर जाने की नहीं सोच सकते। बाकी रहा भंडारी तो वो शाम तक तो अस्पताल में पड़ा था। वो कब को रुस्तम भाई से मिला होगा।
विमल सोच में पड़ गया। अब रोकड़ा तो है नहीं, तुकाराम बोला, उसे दिखाएँगे क्या? हम तो रोकड़े की जगह पेंटिंगें भी नहीं दिखा सकते उसे। रोकड़ा कल शाम तक हो जाएगा। अगर न हुआ तो? तो हम उसे रोकड़ा न होने की साफ साफ वजह बता देंगे, वजह वो समझेगा। नहीं समझेगा तो अपना ही नुकसान करेगा। आखिर अपने हिस्से की इतनी बड़ी रकम उसने हमसे ही हासिल करनी है। बड़ी रकम हाथ से निकल गई मानकर कहीं वह छोटी रकम की फिराक में न पड़ जाए। छोटी रकम कौन सी? तेरी गिरफ्तारी के इनाम की। वो ऐसी हिम्मत नहीं कर सकता। करेगा तो खुद भी फंसेगा। अव्वल तो फंसेगा नहीं क्योंकि चोरी में उसकी शिरकत साबित करना आसान न होगा। फंसेगा तो इतने बड़े इश्तहारी मुजरिम को गिरफ्तार करवाने की एवज में जरूर वादामाफ गवाह बना लिया जाएगा। उसे ऐसा कुछ करना होता तो कब का कर चुका होता। पहले उसे मोटे माल की उम्मीद थी। उम्मीद खत्म हो जाने पर वो ऐसा कर सकता है। कल शाम तक अभी उसकी उम्मीद खत्म नहीं हो रही, तुका। जो बात अभी कल शाम को समस्या बनेगी, उस पर अभी से सिर धुनने का क्या फायदा। तुकाराम खामोश रहा। उसके चेहरे पर से चिंता के भाव न मिटे। शुरू शुरू में वह कुछ क्षण बाद चिंता में डूबे स्वर में बोला, यह जगह मुझे बहुत ठीक लगी थी तेरे लिए, लेकिन अब मुझे लग रहा है कि जगह माल के लिए ठीक है, तेरे लिए नहीं। मुझे तो किसी ऐसी जगह होना चाहिए था जहां तेरी मौजूदगी की खबर किसी को न होती। तुम खामखा हलकान हो रहे हो। हालात फिलहाल हमारे काबू से बाहर नहीं है। उस छोकरी से कैसी पट रही है तुम्हारी? मंजुला से? हाँ। बढ़िया। मुझ पर फिदा हो गई मालूम होती है। अभी से मुझे पटाने की कोशिश कर रही है। क्यों न करे? नौजवान घोड़ी जो ठहरी, उसे तो नौजवान घोड़ा ही चाहिए। भंडारी जैसे बूढ़े बैल का क्या करेगी वो? वही जो अब तक करती थी, अब शायद न करे। तभी तो तुम्हें पटाने की कोशिश कर रही है। कोशिश ही तो कर रही है, कामयाब तो नहीं हो रही। हो जाएगी? विमल ने इनकार में सिर हिलाया। ऐसे कामों के लिए मेरी उमंग नीलम के साथ खत्म हो चुकी है। विमल की आंखों में एकाएक गहरी उदासी की छाया तैर गई। हड़बड़ाकर तुकाराम ने उस विषय का वही पटाक्षेप कर दिया। मैं जाता हूँ, वह जल्दी से बोला। विमल ने सहमति में सिर हिला दिया।
तुकाराम चला गया तो विमल ने अपना बुझा हुआ पाइप फिर सुलगा लिया और बड़ी गंभीर मुद्रा बनाए उसके छोटे छोटे कश लगाने लगा। तुकाराम का जोड़ीदार तो वह फिर से बन गया था, लेकिन वह अभी भी फैसला नहीं कर सका था कि जिस दुनिया ने नीलम की जान ली थी, उसमें वापस लौटकर उसने अच्छा किया था या बुरा। तुकाराम उसे मृतप्राय हालत में कल्याण से जिलाकर लाया था, वह यूँ अपने दोबारा जी जाने को अपनी खशकिस्मती माया किस्मती। फिर तुकाराम की मजाक में कही बात उसके जेहन में गूंजी। जीना यहाँ मरना यहाँ, इसके सिवा जाना कहाँ। शायद वह मजाक न था, एक कठोर सत्य था। विमल की वार्निंग को पूरी तरह से नजरअंदाज करके इकबाल सिंह बम्बई शहर में बखिया की बादशाहत हथियाकर उसकी जगह बादशाह कहाँ बैठा था, उससे टक्कर लेने के लिए अपने में जो कुव्वत पैदा करना जरूरी था वह बकौल तुकाराम मुफलिसी में मुमकिन नहीं था। नया चेहरा हासिल करना भी विमल के लिए निहायत जरूरी था, लेकिन उसके लिए भी एक मोटी रकम दरकार थी। दौलत हासिल करने के लिए तुकाराम ने आलमगीर आर्ट गैलरी में प्रदर्शित होने वाली उन 24 फ्रांसीसी पेंटिंगों की चोरी की योजना बनाई कला के बाजार में, जिनकी कीमत 12 करोड़ रुपए आकी थी। जैकली नाम का एक एजेंट किसी अमरीकी धन कुबेर के लिए उन पेंटिंगों को 6 करोड़ में खरीदने को तैयार था। तुकाराम की योजना में खुद उसके उसके लेफ्टिनेंट कमल के और विमल के अलावा पाँच और आदमी शामिल थे। उनमें से एक आलमगीर आर्ट गैलरी का सिक्योरिटी ऑफिसर भंडारी था जो अपनी नौजवान रखैल मंजुला को रखना अफोर्ड करने की खातिर उस डकैती में शरीक हुआ था। दूसरा रुस्तम भाई अंधेरी वाला था जिसे अपनी टूरिस्ट टैक्सी की सर्विस की ओट में स्मैक की स्मगलिंग का धंधा चलाने के लिए दौलत दरकार थी। दो अकबर और जयरथ नाम के मामूली मवाली थे और आखिरी शख्स विजय रामन्ना नाम का एक थिंगू टैक्सी ड्राइवर था। इसके अलावा खीर में मक्खी का दर्जा रखने वाला एक करप्ट पुलिसिया इंस्पेक्टर चटवाल था जो रुस्तम भाई के साथ गठजोड़ करके छह करोड़ रुपया हासिल हो जाने के बाद सारा माल खुद हड़प जाने का ख्वाहिशमंद था, लेकिन जिसकी विमल या तुकाराम को खबर नहीं थी। इसी प्रकार भराडारी को यह खबर नहीं थी कि जिस औरत की खातिर वह अपनी ही आर्ट गैलरी को लुटवाने का हकीर काम करने जा रहा था, वह एक चरित्रहीन स्त्री थी और उसका एक यार दीपक मेहरा तो उसकी गैरहाजिरी में उसके बांद्रा वाले फ्लैट में मंजुला से मिलने भी आता था।
योजना के एक अंग के तौर पर अकबर, जयरथ और रामन्ना तोलाराम नायक नाम के एक व्यापारी के आठ साल के लड़के का अपहरण किया ताकि उस पर दबाव डाला जा सके कि आर्ट गैलरी में पेंटिंगों वाले हाल में जो फॉल्स सीलिंग बनाने का ठेका उसे मिला था, उसके कारीगरों के तौर पर वह उन तीनों को अपना आदमी बताकर आर्ट गैलरी भेजे। तुकाराम की योजना के मुताबिक मंगलवार शाम को अकबर, जयरथ और रामन्ना ने आर्ट गैलरी की फॉल्स सीलिंग में छुप जाना था। वहां वे धुआं फैलाने वाले बम और आग बुझाने का सामान और फायर फाइटरों की वर्दियां वगैरह पहले ही छपा आए होते हैं। भंडारी ने उस अलार्म सर्किट को काटना था जिसकी वजह से पेंटिंग को छूने भर से घंटियां बजनी शुरू हो सकती थी। रुस्तम भाई ने अपने गैरेज में फायर ब्रिगेड का एक इंजन तैयार करना था। योजनानुसार अलार्म सर्किट कट जाने के बाद अकबर, जयरथ और रामन्ना ने पेंटिंगों को फ्रेमों में से निकालकर गोल लपेटना था और उसे आग बुझाने में प्रयुक्त होने वाले पानी के हौज में भरकर ऊपर से पीतल की नलकी लगानी थी। फिर उन्होंने सारी इमारत में धुएं के बम फोड़ने थे और तब तक फिर से चालू हो चुके अलार्म सर्किट को छेड़ देना था। जब फायर ब्रिगेड वाले वहां पहुंचते तो वे उन्हीं जैसी वर्दियां पहने होने की वजह से उनमें रल मिलकर वहां से बाहर निकल आते और रुस्तम भाई के नकली फायर ब्रिगेड के इंजन पर सवार होकर वहां से कूच कर जाते। तुलसी पाइप रोड पर तुकाराम और विमल को जैक रीली मिलता जो उनसे पेंटिंग ले लेता और उन्हें छह करोड़ की रकम सौंप देता। फिर पंद्रह दिन तक छह करोड़ रुपए के साथ विमल ने भंडारी की रखैल मंजुला के साथ उसके बांद्रा वाले फ्लैट पर छुपे रहना था। योजना में पहला व्यवधान तब आया जबकि अपेक्षानुसार मंगलवार को पेंटिंगें बम्बई न पहुंची। पेरिस से उन पेंटिंगों को लाने वाला प्लेन रास्ते में बिगड़ गया और उसे रोम में फोर्स लैंड करना पड़ा, जिसकी वजह से अब पेंटिंग बुधवार सवेरे चार बजे आर्ट गैलरी पहुंचनी थी। उस समस्या का समाधान यह निकाला गया कि अकबर, जयरथ और रामन्ना मंगलवार शाम को फॉल्स सीलिंग में छुपने के स्थान पर बुधवार शाम दर्शकों की तरह आर्ट गैलरी जाएं और भंडारी उनकी यूं सहायता करे कि दर्शन के लिए गैलरी बंद हो जाने के बाद वे तीनों पेंटिंगों वाले हाल में बंद हो जाएं और शाम सात बजे बाकी योजना पर ज्यों का त्यों अमल करें। लेकिन बेल तब भी मुंडेर न चढ़ी।
तोलाराम नायक का आठ साल का लड़का, जो कि बांद्रा वाले फ्लैट में मंजुला की निगरानी में था, मंजुला की लापरवाही से वहाँ से निकल भागा और अपने घर पहुँच गया। लड़के के सुरक्षित लौट आने पर तोलाराम नायक ने पुलिस में रिपोर्ट कर दी कि कैसे उससे फॉल्स सीलिंग के काम में जबरदस्ती की गई थी। एसीपी देवड़ा खुद आर्ट गैलरी पहुँचा और उसने फॉल्स सीलिंग में छुपाया हुआ सारा माल बरामद कर लिया। साथ ही उसे शक भी हो गया कि कुछ चोर फ्रांसीसी पेंटिंगें चुराने के लिए ही सक्रिय थे और जरूर आर्ट गैलरी के सिक्योरिटी स्टाफ में कोई आदमी उनसे मिला हुआ था। उसने चोरों को पकड़ने के लिए एक जाल भी फैलाया, लेकिन भंडारी की वार्निंग की वजह से अकबर, जयरथ और रामन्ना उस जाल में फंसने से बच गए। फिर विमल ने एक नई स्कीम बनाई। उस स्कीम के मुताबिक पुलिस को हर रोज एक नई जगह पर बम लगा होने की सूचना मिलने लगी। पुलिस के स्पेशल स्क्वाड का इंस्पेक्टर केलकर उन बमों को बरामद करने और निष्क्रिय करने के लिए हर जगह पहुँचा, जिससे विमल वगैरह को उसकी कार्यप्रणाली पता लगी और यह पता लगा कि इस काम के लिए पुलिस के पास वही एक इकलौता स्पेशलिस्ट था। उसी की कार्यप्रणाली पर अमल करके विमल और तुकाराम पेंटिंगें चुराई। गैलरी से पेंटिंगें गायब हो जाने की खबर उनकी अपेक्षा से पहले आम हो गई, जिसकी वजह से विमल और तुकाराम की मेटाडोर माहिम क्रीक पर रोड ब्लॉक में फंस गई। वहाँ इंस्पेक्टर चटवाल ने खुद मेटाडोर की तलाशी ली, लेकिन मेटाडोर में से न रोकड़ा बरामद हुआ और न पेंटिंगें। अगले रोज सुबह विमल ने फ्रांसीसी कल्चरल अटैची जेकुई आंद्रे डेलोन से संपर्क स्थापित किया और पेंटिंगों की वापसी के बदले में छह करोड़ की फिरौती की मांग की। लोन ने फिरौती देना कबूल कर लिया। इंस्पेक्टर चटवाल ने रुस्तम भाई को यह चौंका देने वाली खबर दी कि मेटाडोर में न पेंटिंगें थी और न रोकड़ा, जबकि दोनों में से एक चीज मेटाडोर में लाजमी तौर पर होनी चाहिए थी। चटवाल ने ही रुस्तम भाई को उकसाया कि वह रोकड़ा देखने की मांग पेश करे। उधर पुलिस तफ्तीश से यह स्थापित हो गया कि सोहल बम्बई में था और पेंटिंगों की चोरी में उसी का हाथ था। तब तक एसीपी देवड़ा आर्ट गैलरी के सिक्योरिटी गार्डों को खूब ग्रिल कर चुका था और इस नतीजे पर पहुँचा था कि खुद सिक्योरिटी ऑफिसर भंडारी की चोरों के साथ कोई मिलीभगत हो सकती थी। देवड़ा ने अपना ख्याल पुलिस कमिश्नर पर जाहिर किया, लेकिन कमिश्नर ने उसके ख्याल के साथ इत्तफाक न किया और उस सिक्योरिटी स्टाफ को ही फिर से चेक करने का आदेश दिया। यहाँ तक की कहानी आपने जीना यहाँ में पढ़ी।
अब इससे पहले कि खुद भड़का हुआ रुस्तम भाई अंधेरी वाला बाकी साथियों को भड़का देता, विमल ने डेलोन से फिरौती की छह करोड़ की रकम हासिल करके दिखानी थी। दाता। विमल के मुंह से निकला तेरा अंत न जाई लख्या। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। रात ग्यारह बजे तुकाराम चैम्बूर में अपने घर के आगे एक टैक्सी पर से उतरा। सड़क के मोड़ पर एक काली कार खड़ी थी जिसकी पिछली सीट पर एक विदेशी बैठा हुआ था। उसकी निगाह उस टैक्सी पर टिकी हुई थी। तुकाराम टैक्सी से निकलकर भाड़ा चुकाने लगा। वही है। ड्राइविंग सीट पर बैठा भीम नाम का मवाली सा लगने वाला आदमी बोला। विदेशी ने खामोशी से सहमति में सिर हिलाया और बदस्तूर टैक्सी की तरफ देखता रहा। कुछ क्षण बाद खाली टैक्सी वहां से विदा हो गई। तुकाराम इमारत में दाखिल होकर पहली ही दृष्टि से ओझल हो चुका था। मैं जाता हूँ। विदेशी बोला, दस मिनट में बाहर न आऊं तो तुम्हें मालूम है न तुम्हें क्या करना है। भीम ने सहमति में सिर हिलाया और बोला, मालूम है, तुम्हारे बाकी साथी कहाँ हैं? दूसरी कार में, जो आगे मोड़ पर खड़ी है, कितने हैं? काफी। इस इकलौते आदमी से निपटने के लिए काफी से ज्यादा। इमारत में और भी आदमी हो सकते हैं। कोई वादा नहीं। फिर भी हम काफी हैं। कितने? छह। मुझे मिलाकर सात। हथियारबंद? सब के सब। गुड। विदेशी कार से बाहर निकला। और कुछ क्षण बाद वह तुकाराम के घर के बंद दरवाजे पर दस्तक दे रहा था। दरवाजा खुद तुकाराम ने खोला। आगंतुक के चेहरे पर निगाह पड़ते ही वह बुरी तरह से चौंका। तुम, उसने मुंह से बोला। मे आई कम इन? आगंतुक मुस्कराता हुआ बोला। क्या चाहते हो? तुकाराम कठोरता से बोला। भीतर आना चाहता हूँ। क्यों? भीतर आकर बताऊंगा। मेरी टांगें कमजोर हैं। मैं ज्यादा देर खड़ा नहीं रह सकता। तुम यहां पहुंचे कैसे? यह भी भीतर आकर बताऊंगा। मैं तुमसे कोई वास्ता नहीं रखना चाहता। मैं रखना चाहता हूं। तुम पछताओगे। कोई बात नहीं, पछता लूंगा।
कोई निर्णय लेने की कोशिश करता तुकाराम कुछ क्षण खामोश खड़ा रहा, फिर एकाएक उसने रास्ता छोड़ दिया। थैंक यू, आगंतुक मुस्कराता हुआ बोला। तुकाराम ने उसे बैठक में ले जाकर बिठाया। वागले बैठक के पिछले दरवाजे पर प्रकट हुआ, लेकिन तुकाराम ने उसे वहां कदम न रखने का इशारा कर दिया। आगंतुक एक सोफे पर ढेर हो गया और यूं हाँफने लगा जैसे बहुत लंबा फासला तय करके वहां पहुंचा हो। फिर उसने अपनी जेब से एक सोने का सिगरेट केस निकाला और उसे खोलकर तुकाराम की तरफ बढ़ाया। तुकाराम ने इनकार में सिर हिलाया तो उसने एक सिगरेट निकालकर अपने होठों से लगाया और सिगरेट केस में ही लगे लाइटर से उसे सुलगा लिया। उसने बड़े तृप्तिपूर्ण भाव से सिगरेट का एक लंबा कश लगाया। आगंतुक का नाम जैक रीली था। वह अमरीकी धनकुबेर जी एफ न्यूमैन का एजेंट था और वही वो शख्स था, मूल रूप से तुकाराम का, जिससे पेंटिंगें चुराने की बाबत सौदा हुआ था। तुमने रीली बोला सोचा होगा कि इतने बड़े शहर में मैं तुम्हें तलाश नहीं कर पाऊंगा। नहीं सोचा था, तुकाराम सहज भाव से बोला, अलबत्ता यह जरूर सोचा था कि ऐसी तलाश तुम गैर जरूरी समझोगे। गैर जरूरी ही समझता, रीली बोला, अगरचे कि मैंने अखबार में पेंटिंगों की चोरी की खबर न पड़ी होती। मुझे हैरानी है कि मुंबई शहर में कोई उस चोरी की अंजाम दे सका, और मुझे खुशी है कि तुम उस चोरी को अंजाम दे सके। तुम समझते हो कि चोरी मैंने की है? मैं समझता नहीं, जानता हूँ। तुम पागल हो। वह मुस्कराया। उसने फिर सिगरेट का एक लंबा कश जमाया। तुम मुझ तक कैसे पहुंचे? बस पहुंच गया पूछता पूछता। रीली लापरवाही से बोला, सिर्फ करोड़े ही तो बाशिंदे हैं तुम्हारे मुंबई शहर में। मैंने नंबर एक से पूछना शुरू किया और पूछता चला गया। किसी ने तो तुम्हें जानता होना ही था, और फिर तुम तो बड़े मशहूर हो। सुना है यहाँ के एक माफिया किंग से टक्कर ले चुके हो और बाकायदा उसे पछाड़ चुके हो। तुम चाहते क्या हो? ऐसा कुछ नहीं चाहता जो तुम मुझे न दे सको। वह एक क्षण ठिठका और फिर बोला, पेंटिंग मेरे हवाले करो और चलकर अपने नोट गिन लो। तुम पागल तो नहीं हो? अरे, मैंने तो इस काम का ख्याल तभी छोड़ दिया था जब मेरे साथी मुझे दगा दे गए थे और मैंने तुम्हें खबर कर दी थी कि वह मेरे बस का काम नहीं रहा था। यह काम तुम्हारा है। रीली सख्ती से बोला, मैंने खूब जांच पड़ताल की है। किसी दूसरी पार्टी ने न इस काम में दिलचस्पी ली है और न इसे करने की कोशिश की है।
मैंने यह काम नहीं किया। तो फिर किसने किया? मुझे नहीं पता किसने किया। मुझे पता है। यह तुम्हारा काम है। अरे, मैं। देखो, अगर तुम पेंटिंगों की छह करोड़ से ज्यादा कीमत चाहते हो तो साफ बोलो। कोई दूसरी पार्टी तुम्हें ज्यादा कीमत दे रही है तो उस रकम का नाम लो। मैं तुम्हें उससे भी ज्यादा कीमत दूंगा। तुम खूब जानते हो तुम्हारे सिवाय उन पेंटिंगों का कोई खरीदार नहीं। अब निकल आया हो सकता है। कहाँ से निकल आया हो सकता है? क्या आसमान से टपका होगा? देखो, मेरे साथ बहस मत करो। मैंने उस गुजारी है दुनिया भर के गैंगस्टर्स के साथ। मैं हवा सूंघ कर बता सकता हूँ कि कौन कितने पानी में है। तुम्हारा सौदा मेरे से हुआ था और मेरे से ही होगा। धमकी दे रहे हो? हाँ। मुझे धमकी देने वाला यहाँ से जिंदा नहीं जा सकता। रीली जा सकता है। जाएगा। मैं लाश का पता नहीं लगने दूंगा। ऐसी धमकियां मुझे सारे एशिया और यूरोप में मिल चुकी हैं, लेकिन रीली के लाश में तब्दील होने में अभी बहुत वक्त है। ठहर जा साले, मैं यहाँ अकेला नहीं आया हूँ। उस पर झपटने को तत्पर तुकाराम ठिठका। और मैंने रात नहीं गुजारनी यहाँ। सोना मैंने अपने होटल के स्वीट में जाकर ही है। तुम मेरे साथ जन्नतनशीन होना चाहते हो तो बेशक मुझ पर झपटो। तुकाराम खामोश रहा। मैं लंबी बहस में नहीं पड़ना चाहता। एकाएक रीली ने सिगरेट एशट्रे में मसल दिया और उठ खड़ा हुआ। पेंटिंगें तुम्ही ने चुराई हैं और तुम उन्हें मेरे को ही बेचोगे। इस बाबत कल शाम तक तुमने मुझे कोई अच्छी खबर न सुनाई तो चोरों के सरगने की खबर पुलिस के पास पहुंच जाएगी। उससे तुम्हें क्या हासिल होगा? फौरन कुछ नहीं, लेकिन पेंटिंगें बरामद तो होंगी। बरामद होंगी तो उनकी फिर से चोरी की गुंजाइश बनी रहेगी। पेंटिंगें मेरे बॉस न्यूमैन जैसे किसी दूसरे कलेक्टर के पास पहुंच गई तो कहानी ही खत्म हो जाएगी। तुम मुझे गिरफ्तार करवा भी दोगे तो पुलिस मेरे खिलाफ कुछ साबित नहीं कर सकेगी। देखेंगे, देखेंगे। वह एक क्षण ठिठका और फिर बोला, कल शाम तक मैं तुम्हारी टेलीफोन कॉल का इंतजार करूंगा। अगर पेंटिंगें मेरे पास होती तो अब तक मैं उन्हें बेच न चुका होता। बेच चुके हो तो वह माल दिखाओ जो तुम्हें पेंटिंगें बेचकर हासिल हुआ है। हो सकता है माल बंट चुका हो। तो फिर अपना हिस्सा दिखाओ।
हो सकता है अपना हिस्सा मैंने कहीं छुपाया हुआ हो, कल शाम तक उसे वहां से निकाल लो। ऐसा कोई हिस्सा मुझे दिखा दोगे तो भी मैं तुम्हारा पीछा छोड़ दूंगा। Now good night. और बड़ी शान से चलता वह वहां से विदा हो गया। उसके जाते ही तुकाराम ने वागले को आवाज दी, जरा चुपचाप देखकर आओ। वह बोला कि वह यहाँ अकेला आया था या हिमायती लेकर। वागले ने सहमति में सिर हिलाया और फौरन बाहर को लपका। थोड़ी देर बाद वह वापस लौटा। अकेला ही था, उसने बताया, बस सिर्फ एक ड्राइवर साथ था। साला तुकाराम भुनभुनाया, घिस गया मुझे, यह आदमी कोई समस्या खड़ी कर सकता है। कर सकता है। मैं तो अब भी कहता हूं कि सौदा इसी से होना चाहिए था, लेकिन सोहल की जिद थी कि इस नए बखेड़े की सोहल को खबर करनी होगी। मैं बांद्रा जाता हूं। मैं भी साथ चलता हूं। वागले फौरन बोला। क्यों? आधी रात को तुम्हारा अकेला जाना ठीक नहीं होगा, यह तू तुकाराम से कह रहा है? हाँ। वागले दृढ़ स्वर में बोला। ठीक है फिर। चल। गाड़ी निकाल। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। काली एम्बेसडर में तुका था। रीली का मवाली ड्राइवर भीम बोला। सड़क के मोड़ पर वे लोग अभी भी मौजूद थे। उस वक्त एक स्टेशन वैगन में आठों के आठों बैठे थे और तुकाराम पर झपटने के लिए कोई स्ट्रेटेजी तैयार करने की कोशिश कर रहे थे। गाड़ी तो कोई और चला रहा था, रीली बोला। वह वागले है। तुकाराम का चीफ चमचा आधी रात को कहाँ जा रहे होंगे? क्या पता। पता लगाओ, रीली जल्दी से बोला, किसी को इनके पीछे लगाओ। भीम के संकेत पर दो आदमियों को छोड़कर रीली समेत सब स्टेशन वैगन से बाहर निकल आए। दो में से एक बड़ी फुर्ती स्टेशन वैगन की ड्राइविंग सीट के पीछे सरक गया। वापस यहीं आना, उसे आदेश मिला। उस आदमी ने सहमति में सिर हिलाया। स्टेशन वैगन फौरन सड़क पर दौड़ चली। बाकी लोग सड़क पर पैदल चलते हुए तुकाराम के मकान के सामने पहुंचे। दरवाजे पर ताला झूल रहा है, रीली बोला, तो भीतर तो कोई होगा नहीं। कई सिर सहमति में हिले। कोई यह ताला खोल सकता है?
मामूली काम है, भीम बोला, मैं खोल सकता हूँ। खोलो। तुम्हारा भीतर घुसने का इरादा है, बाप? हाँ। पेंटिंगेन या रोकड़ा, दोनों में से एक चीज यहाँ से बरामद हो सकती है। अगर वो दोनों ऊपर से आ गए तो? तो क्या? अभी भी तुम पांच जने हो, उन दो को नहीं संभाल सकते? संभाल सकते हैं। देयर यू आर, रीली एक क्षण ठिठका और फिर बोला, एक आदमी को कार के साथ सड़क के मोड़ पर भेज दो। वह तुकाराम की कार लौटती देखे तो हान बजा दे। हान की आवाज इमारत के भीतर तक पहुंच जाएगी। रात के सन्नाटे में पहुंच जाएगी। दरवाजे तक तो जरूर ही पहुंच जाएगी। मैं दरवाजे पर खड़ा रहूंगा। ठीक है। वक्त बर्बाद न करो। खोल सकते हो तो खोलो ताला। ताला खुल गया तो सब भीतर दाखिल हो गए। मैं फिर कह रहा हूँ, रीली बोला, यहाँ से हमने या पेंटिंगेन बरामद करनी है या रोकड़ा। मोटी तलाशी है, कोई सुई ढूंढने का काम नहीं है। पेंटिंगेन होंगी तो उनका भी काफी लंबा चौड़ा बंड होगा। रोकड़ा होगा तो उससे भी कम से कम तीन चार सूटकेस भरे होंगे। रोकड़ा मिलने से तुम्हारा काम कैसे बनेगा, बाप? उसको हजम कर जाने की धमकी देकर मैं कम से कम यह तो जान सकूंगा कि पेंटिंगेन तुकाराम ने किसको बेची थी। फिर आगे की आगे सोचेंगे। अब चलो शुरू करो। इमारत की तलाशी शुरू हुई, लेकिन वहां से न पेंटिंग बरामद हुई और न रोकड़ा। कहीं तुकाराम सच ही तो नहीं बोल रहा था, रीली चिंतित भाव से बोला, कहीं सच ही तो पेंटिंगेन किसी और ने नहीं चुराई। तभी बाहर कार का हान बजा। वे सब फुर्ती से बाहर निकले। भीम ने दरवाजे को बदस्तूर ताला लगा दिया। फिर वे सब इमारत के करीब की संकरी गली में दाखिल हो गए। काली एम्बेसडर इमारत के सामने आकर रुकी। तुकाराम कार से बाहर निकला तो वागले कार आगे बढ़ाकर ले गया। कार को इमारत में दाखिल करने का रास्ता पिछवाड़े से था और वहां तक पहुंचने के लिए आगे सड़क के मोड़ से घूमकर पिछली सड़क पर जाना पड़ता था। तुकाराम इमारत में दाखिल होकर दृष्टि से ओझल हो गया। कार भी परली तरफ से मोड़ काट गई तो वे गली से बाहर निकले। दबे पांव वे आगे बढ़े।
मोड़ पर पहुंचकर उन्होंने पाया कि स्टेशन वैगन भी लौट चुकी थी। कहाँ गया था तुकाराम? रीली ने स्टेशन वैगन के ड्राइवर से पूछा। बांद्रा वेस्ट। उत्तर मिला हिल रोड की आठ नंबर इमारत की दूसरी मंजिल के एक फ्लैट में। वहाँ कौन रहता है? पता नहीं। उसे पता तो नहीं लगा कि तुम उसके पीछे लगे हुए थे? नहीं। न आती बार न जाती बार। हाँ। पक्की बात? हाँ। मुझे वो फ्लैट दिखाओ। चलो। सबके सब दोनों गाड़ियों में सवार हुए और वहां से बांद्रा के लिए रवाना हो गए। Asterisk asterisk asterisk. ACP Manohar Devda सुबह सवेरे ही भंडारी के घर पहुंच गया। भंडारी तब सोकर उठा ही था। कैसी तबीयत है? देवड़ा हमदर्दी भरे स्वर में बोला। अभी तो तकलीफ में हूँ। भंडारी क्षीण स्वर में बोला। बहुत जोर का वार किया कमीनों ने। बीवी कह रही थी कि आपने कल रात को भी फोन किया था? हाँ किया तो था। कोई खास बात थी? दरअसल मैं आपको एक चीज दिखाना चाहता था। क्या? यह? देवड़ा ने टाइम क्लॉक भंडारी के सामने रख दी। भंडारी हड़बड़ाया। उसने विस्मित भाव से देवड़ा की तरफ देखा। यह क्या है? फिर वह बोला। आप नहीं जानते देवड़ा अपलक उसे देखता हुआ बोला। कि यह क्या है? जानता हूँ। टाइम क्लॉक है। मेरा मतलब है मुझे क्यों दिखा रहे हैं? हूँ। तो आप जानते हैं यह टाइम क्लॉक है। क्या बड़ी बात है। सच पूछिए तो ऐसी एक टाइम क्लॉक मेरे पास भी है। अच्छा। हाँ। ऑफिस में। भंडारी साहब, यह वही टाइम क्लॉक है। वही? कौन सी वही? आपके ऑफिस वाली। आप इसे मेरे ऑफिस में से निकाल कर लाए हैं? हाँ। मेरे ऑफिस में मेज के जिस दराज में यह थी भंडारी ने उसे पूरा उसे तो ताला लगा हुआ था। यानी कि आपने मेरी मेज के दराज का ताला खोलकर, ताला पहले से खुला हुआ था, तो भी आपने दराज में हाथ।
मैं डायरेक्टरी तलाश कर रहा था। सोचा था डायरेक्टरी दराज में होगी। दराज का ताला खुला पाया तो मैंने उसे खोल लिया था। ताला खुला नहीं हो सकता। खुला था। खुला भी था तो आपने यह टाइम क्लॉक। इसमें मेरी दिलचस्पी थी। क्या दिलचस्पी थी? भंडारी साहब, आपको याद होगा कि पिछले बुधवार जब मैं आपसे मिला था तो आपने आर्ट गैलरी के अलार्म वाले प्रबंध पर बड़ा जोर दिया था और कहा था कि उसकी वजह से दूसरी मंजिल के हाल में चोरों का घुस पाना मुमकिन न था। याद है? यह टाइम क्लॉक उस अलार्म सर्किट का हल हो सकती है। इसके इस्तेमाल से किसी खास वक्त पर अलार्म का बजना रोका जा सकता है। तो मैंने पहले ही अर्ज किया था कि चोरों ने आर्ट गैलरी का कोई कर्मचारी अपनी तरफ फोड़ा हुआ हो सकता था। भीतर से भंडारी का दिल डूबा जा रहा था और वह मन ही मन उस बेहद छिद्रान्वेषी पुलिसिए की तत्काल मौत की कामना कर रहा था, लेकिन ऊपर से वह दिलेरी दिखाने का भरसक प्रयत्न कर रहा था। आई सी। वह व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला, और आपके ख्याल से वो कर्मचारी मैं हूँ। यह टाइम क्लॉक क्योंकि मेरी मेज के दराज में से बरामद हुई है, इसलिए इस मामले में आपकी नजरेनायत मुझ पर हो रही है और आप सुबह सुबह इसी वजह से यहाँ तशरीफ लाए हैं। अपना बचाव प्रस्तुत करने की कोशिश की जगह भंडारी को आक्रामक रुख अख्तियार करता पाकर देवड़ा सकपकाया। आप भूल रहे हैं कि मैं आलमगीर आर्ट गैलरी का कोई दफ्तरी चपरासी नहीं, सिक्योरिटी ऑफिसर हूँ। मैं वैसे भी जब चाहूँ अलार्म के सर्किट को ऑफ ऑन कर सकता हूँ। ऐसा करने के लिए आपका आर्ट गैलरी में मौजूद होना भी तो जरूरी होता होगा। सिक्योरिटी ऑफिसर की नौकरी दस से पाँच की नहीं होती। मैं वहां का चौबीस घंटे का मुलाजिम हूँ। इस टाइम क्लॉक का आपके लिए क्या इस्तेमाल है? कोई इस्तेमाल नहीं। तो फिर देवड़ा हतप्रभ स्वर में बोला, यह आपकी मेज के दराज में क्या कर रही थी? पड़ी थी। भंडारी साहब, आप बात को गंभीरता से नहीं ले रहे हैं। मैं बात को आपकी उम्मीद से ज्यादा गंभीरता से ले रहा हूँ। आप जो बातें कर रहे हैं उनसे ज्यादा गंभीरता से मैं उन बातों को ले रहा हूँ जो आप नहीं कह रहे हैं या जिनकी तरफ आप बड़े अजीबोगरीब इशारे कर रहे हैं। देखिए, मैं।
सुनिए सुनिए। यह टाइम क्लॉक कोई तीन हफ्ते पहले एक सेल्समैन मुझे दिखाने लाया था और बतौर सैंपल मेरे पास छोड़ गया था। हमारे यहाँ इसका कोई इस्तेमाल नहीं, ऐसा मैंने उसे तभी कह दिया था, लेकिन वह फिर भी इसे छोड़ गया था। तभी से यह एक गैर ज़रूरी चीज की तरह मेरी के दराज में पड़ी थी। इस्तेमाल तो है अलार्म सिस्टम के सर्किट में। जनाब, तब अलार्म सिस्टम कहाँ था? वह तो फ्रांसीसी पेंटिंगों की हिफाजत के लिए अब लगाया गया है। सेल्समैन कौन था और किस कंपनी से आया था? मुझे याद नहीं। सिक्योरिटी डिवाइसेज को सॉलिसिट करने के लिए दर्जनों सेल्समैन मेरे पास आते हैं। मैं किस किस को याद रखूं? अपना विजिटिंग कार्ड तो वह आपको देकर गया होगा। हाँ, देकर गया होगा। वह मेरे ऑफिस में कहीं धक्के खा रहा होगा। जब मैं ऑफिस जाऊंगा तो उसे आपके लिए तलाश कर दूंगा। हाँ, प्लीज। और कुछ? बस। सहयोग का शुक्रिया। देवड़ा को इस बात पर बड़ी खुंदक आ रही थी कि भंडारी ने उसका तुरुप का पत्ता इतनी आसानी से पीट लिया था। कमबख्त जरा भी तो नहीं घबराया था। हकीकतन भंडारी का दिल ही जानता था कि उसके कैसे छक्के छूटे हुए थे। वह मन ही मन अपनी इस लापरवाही के लिए कि टाइम क्लॉक का कोई इस्तेमाल न रह चुका होने के बावजूद वह उसे अपने दराज में रखे रहा था, अपने आप को हजार हजार गालियां दे रहा था। पेटिंगों का कुछ सुराग मिला? भंडारी ने पूछा। जी नहीं, लेकिन तफ्तीश जारी है। वो हमेशा ही जारी होती है। इस बार बहुत व्यापक रूप से काम हो रहा है। नतीजा भी व्यापक निकले तो जाने। निकलेगा, जरूर निकालेगा। क्यों नहीं निकलेगा? देखेंगे। नमस्ते। देवड़ा उठकर दरवाजे की तरफ बढ़ा तो भंडारी ने उसे नाम लेकर पुकारा। वह ठिठका, घूमा। टाइम क्लॉक। भंडारी उसकी तरफ हाथ बढ़ाता बोला। देवड़ा खून का घूंट पीकर रह गया। उसने टाइम क्लॉक भंडारी की फैली हुई हवेली पर रख दी। सैंपल है, भंडारी बोला, पराया है, वापस करना होगा। देवड़ा कुछ न बोला। फिर वह घूमा और वहां से बाहर निकल गया।
भंडारी ने चैन की गहरी सांस ली। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। अपने दो आदमियों के साथ फ्लैट की निगरानी करते भीम ने विमल को फ्लैट से निकलकर सड़क पर एक ओर जाते देखा। अब फ्लैट में पीछे छोकरी अकेली होगी। भीम खुशी से हाथ मलता बोला, क्यों न इस वक्त फ्लैट पर धावा बोल दे। क्या फायदा बाप, उसके साथियों में से एक बोला, कभी छोकरी भी तो किधर जाएंगी, कभी फ्लैट खाली भी तो होएगा। ऐसा पता नहीं कब होगा, भीम बड़बड़ाया। और फिर वह आदमी मोड़ तक ही गया हो सकता है। दूसरा साथी बोला, वो अभी का अभी वापस आ सकता है, पता नहीं फ्लैट खाली कब होगा। भीम बोला, अभी हो सकता है बाप। पहला साथी बोला, शाम तक तो जरूर ही हो सकता है। बाई कोई सब्जी भाजी खरीदने भी तो जाती होगी, तब तक वो आदमी लौट आएगा। शायद न लौटे। भीम ने असंतोष प्रकट करते हुए इनकार में सिर हिलाया। शाम तक देखने में क्या वांदा है बाप, दूसरा साथी बोला, वो विलायती साहब भी तो बोलता था कि जल्दबाजी नहीं मांगता। ठीक है, भीम भुनभुनाता हुआ लेकिन निर्णयात्मक स्वर में बोला, अंधेरा होने तक देखते हैं। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। एक पब्लिक कॉल ऑफिस से विमल ने डेलोन को उसके होटल में फोन किया। वह तुरंत लाइन पर आया। आपने मुझे पहचाना मिस्यू डेलोन? विमल बोला। पहचाना, उत्तर मिला। क्या खबर है? रकम का इंतजाम हो गया है। मुकम्मल रकम का? हाँ। गुड। अब सुनिए आपको क्या करना है। मैं सुन रहा हूँ। रकम को सूटकेसों में भर लीजिए और फिर एक सीडी नंबर प्लेट वाली कार का प्रबंध कीजिए। वो कैसे होगा? क्या मुश्किल है? मुंबई में फ्रेंच कॉन्सुलेट है, आप वहां से सीडी नंबर वाली गाड़ी तलब कर सकते हैं। तुम तो सब कुछ जानते हो। विमल हंसा। खैर, आगे बढ़ो। आपने वे सूटकेस कार की डिक्की में रखे लेने हैं और उसको खुद ड्राइव करते हुए वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पर पहुंचना है। माहिम क्रीक पर पुलिस की नाकाबंदी अभी भी है। अब यह देखना आपका काम है कि आपके डिप्लोमेटिक स्टेटस का, आपकी सीडी नंबर वाली कार का पुलिस पर प्रत्याशित प्रभाव पड़े और वे आपकी गाड़ी को चेक न करें। कॉन्सुलेट की गाड़ी को चेक करने की हिम्मत तुम्हारी पुलिस की नहीं होगी। तुम आगे बढ़ो।
आपने गाड़ी वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे और मथुरादास विशनजी रोड के क्रॉसिंग तक ले जानी है। क्रॉसिंग के करीब आपने गाड़ी को इस हिसाब से इस रफ्तार से चलाना है कि जब आप वहां पहुंचे तो आपको क्रॉसिंग की लाल बत्ती पर रुकना पड़े। अगर मुझे लाल बत्ती न मिली तो? आपने ऐसे ही गाड़ी चलानी है कि लाल बत्ती मिले। फिर भी न मिली तो? तो आपको आगे जाकर वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे के साथ अर्धवृत्त बनाती मोगरे रोड के रास्ते वापस घूमना होगा और लौटकर उसी स्थान पर आना होगा और फिर क्रॉसिंग की लाल बत्ती पर रुकना होगा। डेलोन साहब, यह काम जरूरी और इतना मुश्किल नहीं जितना आप उसे साबित कर रहे हैं। पहली मर्तबा नहीं तो दूसरी मर्तबा आप उसे बाखूबी अंजाम दे सकते हैं। ओके, कंसिडर इट डन. आगे? आगे बस। ठीक तीन बजे आपको वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे और मथुरादास विशनजी रोड के चौराहे पर होना है। अगला निर्देश आपको वहीं प्राप्त होगा। चौराहे पर राह चलते। जी हाँ, लेकिन इतने पचड़ों की जरूरत क्या है? जरूरत है, विमल सख्ती से बोला। जैसा कहा जाए कीजिए। नहीं करना चाहते तो साफ बोलिए। नहीं नहीं, डेलोन व्यग्र भाव से बोला, जैसे तुम कह रहे हो वैसे ही होगा। गुड। विमल ने तत्काल संबंध विच्छेद कर दिया। Asterisk asterisk asterisk. Police headquarter में एक जीन्स, कुर्ता और चश्माधारी युवक एसीपी मनोहर देवड़ा के ऑफिस में पहुंचा। देवड़ा उसे पहचानता था। वह एक्सप्रेस का संवाददाता झालानी था। आओ, देवड़ा बोला, कैसे आए? एक बड़ी फड़कती हुई टिप मिली है। झालानी उसके सामने एक कुर्सी पर बैठता हुआ बोला, उसकी तस्दीक के लिए आया हूँ। किस बाबत टिप मिली है? फ्रेंच पेंटिंगों की चोरी की बाबत। क्या टिप मिली है? उनकी चोरी की एक कोशिश पहले भी हो चुकी है। देवड़ा खामोश रहा। क्या यह बात सच है, एसीपी साहब? झालानी जिभरे स्वर में बोला। तुम्हें किसने बताया? एक उड़ती चिड़िया ने बताया। क्या बताया?
वही जो मैंने कहा। कितनी हैरानी की बात है कि पुलिस को एडवांस में खबर थी कि ऐसी कोई चोरी होने वाली है, फिर भी आप लोग चोरी रोक न सके। कौन कहता है कि पुलिस को एडवांस में खबर थी? क्या नहीं थी? कहता कौन है? मैं कहता हूँ। तुम्हें किसने कहा? मैं अपना सोर्स आप पर जाहिर नहीं करना चाहता। आप बताइए कि यह बात सच है या नहीं? देवड़ा ने बेचैनी से पहलू बदला। वह फैसला नहीं कर पा रहा था कि झालानी वाकई कुछ जानता था या महज ब्लफ मार रहा था। देवड़ा साहब झालानी बड़े अर्थपूर्ण स्वर में बोला, आप अपनी पुलिस की हैसियत में आदमी को जितना मर्जी समझा बुझा लीजिए, वह फिर भी अपनी पर्सनल ट्रेजेडी का जिक्र करने से बाज नहीं आता। आप सैकड़ों हजारों ट्रेजेडियों से रूबरू होते हैं, लेकिन ट्रेजेडी के शिकार के लिए अपनी वाहिद ट्रेजेडी बहुत बड़ी घटना होती है और वह उसका जिक्र अपने दोस्तों, रिश्तेदारों में करने से बाज नहीं आता और उसकी यह हिदायत भी शायद ही कोई मानता है कि भाई साहब, बात आगे किसी को कहना नहीं। कुछ समझे? समझा। क्या समझे? तोलाराम नायक अपनी जुबान बंद रख न सका। दुरुस्त। खासतौर से तब जबकि जुबान बंद रखने से अब कुछ हासिल भी नहीं। भैंस तो चोरी हो गई, अब तबेले को ताला लगाकर रखने का क्या फायदा? देवड़ा ने सहमति में सिर हिलाया। अब बताइए, फॉल्स सीलिंग की क्या कहानी है? देवड़ा ने बड़ी संजीदगी से सारी कहानी कह सुनाई। आई सी। झालानी बोला, यानी कि जो चोर अब आप ही के महकमे के कर्मचारी बनकर चोरी कर गए, वो पहले इस काम को फायर फाइटर बनकर अंजाम देना चाहते थे। हाँ। और आप फायर फाइटर्स के ही वहां दोबारा प्रकट होने का इंतजार करते रहे? हाँ। फॉल्स सीलिंग से बरामद साजो सामान अभी भी फॉल्स सीलिंग में ही है? हाँ। मैं उस सामान के वहीं पर पड़े की चंद तस्वीरें खींचना चाहता हूँ। देवड़ा हिचकिचाया। अब क्या हर्ज है जनाब? कोई हर्ज नहीं। देवड़ा निर्णयात्मक स्वर में बोला, तो फिर चले? अभी नहीं, अभी कमिश्नर साहब के साथ मुझे कहीं जाना है। तुम ऐसा करो, तुम तीन बजे मुझे आर्ट गैलरी में मिलना। तब तक अपनी बिरादरी के बाकी भाईबंदों को भी खबर कर रखना ताकि मुझ पर तरफदारी का इल्जाम ना आए।
ठीक है। देवड़ा उठता हुआ बोला, मैं तीन बजे आर्ट गैलरी में मिलता हूँ। Asterisk asterisk asterisk. Commissioner ACP Devda के साथ खुद ओबराय शेराटन पहुँचा। फ्रांसीसी कल्चरल अटैची जेकुई आंट्रे डेलोन से उनकी भेंट हुई। हम चोरी गई पेंटिंग्स की बाबत आपसे बात करना चाहते थे। कमिश्नर क्षीण स्वर में बोला। वह अपने पैरों पर जरूर खड़ा था, लेकिन सिर पर हुए प्रहार ने उसके काफी कसबल निकाल दिए थे। मैं खुद उस बाबत आपसे बात करना चाहता था। टेलोन तीखे स्वर में बोला, क्या कर रहा है आपका महकमा? हम कोई कोशिश उठा नहीं रख रहे। शहर की जैसी नाकाबंदी हमने की हुई है, उसके मद्देनजर इतना हम गारंटी से कह सकते हैं कि पेंटिंग शहर से बाहर नहीं गई है। यह कोई खास तसल्ली नहीं। जब तक चोर या चोरी के माल का कोई सुराग नहीं मिलता। सुराग मिलेगा, चोरी का माल भी मिलेगा और चोर भी गिरफ्तार होगा। काश आपकी इन उम्मीदों में और इस जोश खरोश में मैं भी शरीक हो सकता। डेलोन साहब, हमारी ऐसी धारणा है कि चोर आपसे भी संपर्क कर सकते हैं। जी। फिरौती की खातिर उन पेंटिंगों को सुरक्षित आपको लौटाने की एवज में आपसे फिरौती की मांग हो सकती है। अच्छा, हो सकता है। कमिश्नर अपलक उसे देखता हुआ बोला, ऐसी मांग हो भी चुकी हो। जी। डेलोन हड़बड़ाया, नहीं नहीं, ऐसी कोई मांग नहीं हुई है। चोरों ने आपसे संपर्क करने की भी कोशिश नहीं की? न। अगर ऐसा कोई संपर्क होगा, ऐसी कोई मांग होगी तो आप हमें खबर करेंगे? हाँ हाँ, डेलोन हिचकिचाता हुआ बोला, क्यों नहीं? आपका यह आश्वासन है कि ऐसी कोई मांग हो नहीं चुकी। सरासर है। मैं क्या आपसे झूठ बोलूंगा? इतना तो आप समझते हैं कि चोरों की बाबत कोई जानकारी रखते हुए आप हमें कुछ नहीं बताएंगे तो उनकी गिरफ्तारी एक बहुत मुश्किल काम बन जाएगी। समझता हूँ। Mister commissioner, I am not a kid. I was not born yesterday. I am glad that you think so. Commissioner उठता हुआ बोला, मैं आपसे फिर संपर्क करूंगा। जरूर, लेकिन इस बार ऐसा किसी अच्छी खबर के साथ कीजिएगा। ऐसा ही होगा। Asterisk asterisk asterisk.
डिप्लोमेटिक प्लेट वाली एक वातानुकूलित फेरारी कार माहिम क्रीक के पुल की तरफ दौड़ी जा रही थी। कार को लोन खुद चला रहा था। कार की डिक्की में चार बड़े बड़े सूटकेस मौजूद थे जिनमें सौ सौ के नोटों की सूरत में छह करोड़ रुपया बंद था। फिरौती अदा करने के अपने अभियान पर डेलोन वक्त से काफी पहले निकल पड़ा था। वह नहीं चाहता था कि ऐन मौके पर कोई व्यवधान पैदा हो जाता और वह निर्धारित समय पर निर्धारित स्थान पर न पहुंच पाता। उसने कार के डैशबोर्ड पर लगी इलेक्ट्रॉनिक क्लॉक पर निगाह डाली। सवा दो बजे थे। पुल पर हुई नाकाबंदी की वजह से उसे अपनी कार की रफ्तार धीमी करनी पड़ी। तभी एक सिपाही ने उसे आगे सरकती सी चलती कारों को ओवरटेक करके आगे गुजर जाने का संकेत किया। कार की सीडी नंबर प्लेट के ऐसे ही रोप की डेलोन को अपेक्षा थी, लेकिन वह रोप क्षणभंगुर निकला। एक सब इंस्पेक्टर ने बैरियर के करीब उसे रोका। यह डेलोन की बकिस्मती थी कि उसे रोकने वाला दवे नामक वही सब इंस्पेक्टर था जो पहले भी अपने आप को निहायत ढीठ और कर्तव्यपरायण साबित कर चुका था। सब इंस्पेक्टर ने कार के सीडी नंबर का कतई रोब न खाया। डेलोन ने कार का अपनी तरफ का शीशा नीचे गिराया और बोला, क्या है? जरा दरवाजा खोलिए। दवे बोला, यह फ्रेंच कॉन्सुलेट की कार है। डेलोन बड़े रोब से बोला, मुझे दिखाई दे रहा है। मेरा नाम जेकुई आंद्र डेलोन है। मैं फ्रेंच सरकार का कल्चरल अटैची हूँ। जरूर होंगे। मैंने फौरन एयरपोर्ट पहुंचना है। मैं सिर्फ दो मिनट लूंगा। लेकिन आप खामखा बहस में वक्त बर्बाद कर रहे हैं। चेकिंग के बिना आप आगे नहीं जा सकेंगे। तुम कार में झांकना चाहते हो? हाँ। डेलो ने कार का पिछला दरवाजा खोल दिया। जल्दी करो, वह बोला। दवे ने कार के पीछे झांका। डिक्की खोलिए, वह बोला। क्या? डेलोन आंखें निकालकर बोला। मैंने अर्ज किया है, डिक्की खोलिए। तुम खामखा मेरा वक्त बर्बाद कर रहे हो और मुझे हैरेस कर रहे हो। कार को एक और लगाइए। अरे तुम।
कार को एक और लगाइए। दवे एक एक शब्द पर जोर देता हुआ बोला। यहाँ तुम्हारा इंचार्ज कौन है? इंस्पेक्टर कालिया। उसे बुलाओ। बुलाता हूँ। पहले कार एक और लगाइए। खून का घूंट पीते डेलोन ने कार को एक तरफ लगाया। वह कार से बाहर निकला। डिकी खोलिए। दवे बोला। अरे, अपने इंचार्ज को बुलाओ। डेलोन झल्लाया। आप पहले डिकी खोलिए। स्टूपिड, जब तुम अपने इंचार्ज को बुलाओगे तो डिकी खोलना जरूरी नहीं रह जाएगा। तभी एक कार इतनी देर तक अटकी खड़ी पाकर इंस्पेक्टर कालिया खुद ही वहां पहुंच गया। क्या बात है? वह बोला। ये साहब डिकी नहीं खोल रहे हैं। इंस्पेक्टर ने एक सरसरी निगाह डिप्लोमेटिक नंबर वाली कार और उसके मालिक पर डाली। हमें हिदायत है, इंस्पेक्टर बोला कि हम डिप्लोमेटिक व्हीकल्स भी चेक करें। होगी डेलोन भुनभुनाया, लेकिन यह चेकिंग आप क्यों कर रहे हैं? चोरी गई फ्रेंच पेंटिंगों की तलाश में न? जी हाँ, वो हमारा माल है। चोरी गया हमारा माल क्या हमारी कार में से ही निकलेगा? जिन पेंटिंगों की बरामदी के लिए मैं आपसे, आपकी सरकार से ज्यादा व्यग्र हूँ, वह क्या मेरी कार में से निकलेंगी? अगर निकलेंगी तो इससे ज्यादा खुशी की बात और क्या हो सकती है? आप साबित कर सकते हैं कि जो आप अपने आप को बता रहे हैं, आप वही हैं। डेलोन हक्का बक्का सा इंस्पेक्टर का मुंह देखने लगा। यानी कि अब तुम्हें मेरे फ्रेंच कल्चरल अटैची होने पर भी शक है? सर, इंस्पेक्टर विनीत स्वर में बोला, can you show some proof of your identity? मेरा पासपोर्ट और बाकी कागजात मेरे होटल के सुइट में हैं, लेकिन तुम्हारा कमिश्नर मुझे जानता है। तुम उसे बुलाओ, वही मुझे आइडेंटिफाई करेगा। आप ऐसा चाहते हैं? मैं नहीं चाहता, तुम चाहते हो। मैं तो सिर्फ यह चाहता हूं कि आप एक मिनट के लिए कार की डिक्की खोले। मैं नहीं खोलूंगा। आपको एतराज क्या है? यह उसूल की बात है। तुम खामखा मुझे हैरेस कर रहे हो। मुझे हैरेसमेंट से एतराज है। कमिश्नर को बुलाने की मांग करने से तो दवे बोला आपको और भी हैरेसमेंट होगी। कमिश्नर साहब कोई उड़कर तो यहाँ पहुंच नहीं सकते। आपको उनका इंतजार करना मंजूर है, लेकिन एक मिनट को कार की डिक्की खोलना मंजूर नहीं। मुझे पुलिस की धांधली मंजूर नहीं। और अभी आप कह रहे थे कि आपने फौरन एयरपोर्ट पहुंचना है।
आप डिकी खोल रहे हैं? इंस्पेक्टर कालिया ने पूछा। नहीं, डेलोन बोला, हरगिज नहीं। आपकी जिद मेरी समझ से बाहर है। मुझे लगता है तुम दोनों अपनी नौकरी से बेजार हो। आप कार में बैठिए, कालिया निर्णायक स्वर में बोला, मैं वायरलेस पर कमिश्नर साहब को खबर करता हूँ। अंगारों पर लोटता डेलोन कार में जा बैठा। जिस बात के समस्या बनने का उसे रत्ती भर भी अंदेशा नहीं था, वही समस्या बन गई थी। कमिश्नर माहिम क्रीक के नाके पर पहुंचा। इंस्पेक्टर कालिया और सब इंस्पेक्टर दवे ने जल्दी जल्दी उसे वस्तुस्थिति समझाई। सर सब इंस्पेक्टर दवे बड़े अदब से बोला, इतनी अड़ी कोई खामखा नहीं करता। कार में शर्तियां कुछ है। उसे आपका लंबा इंतजार करना कबूल हुआ है। इंस्पेक्टर कालिया बोला, लेकिन डिकी खोलकर तीस सेकंड में इस जहमत से निजात पाना कबूल नहीं हुआ है। मैं बात करता हूँ। कमिश्नर चिंतित भाव से बोला। वह डेलोन के पास पहुंचा। लोन उसे बाह पकड़कर एक ओर ले गया। मिस्टर कमिश्नर, वह जल्दी बोला, आप जानते हैं मैं कौन हूँ? बाखूबी जानता हूँ, कमिश्नर बोला। तो जो आप जानते हैं वह अपने मातहतों को भी बताइए। Mister commissioner, for God sake, मेरा इनसे पीछा छुड़ाइए। डिकी में क्या है? कुछ नहीं है। ऐसा कहीं हो सकता है? इतना बखेड़ा आप कुछ नहीं को छुपाने के लिए कर रहे हैं, यानी कि आप भी डिकी खोलने की जिद कर रहे हैं। आप हकीकत बता देंगे तो ऐसी जिद करना जरूरी नहीं रह जाएगा। हकीकत जानना आपको रास नहीं आएगा। अच्छा, आप हकीकत जानने की कोशिश न करें, इसी में हम सबकी भलाई है। डिकी में क्या है? जाने बिना नहीं मानोगे? नहीं तो यह लो चाबी, खुद जाकर देख लो, लेकिन वास्ते अपने मातहतों को न देखने देना। खुदा के कमिश्नर सहमति में सिर हिलाता डेलोन की कार की तरफ बढ़ा। एक मिनट बाद जब वह वापस डेलोन के पास पहुंचा तो उसके चेहरे पर गहन उत्कंठा के भाव थे। यह फिरौती की रकम है? उसने पूछा। लोन ने बड़ी संजीदगी से सहमति में सिर हिलाया। कितनी? छह करोड़। कैसे मुहैया की?
बस, कर ली किसी तरह से। आपने कमिश्नर के स्वर में गहरी शिकायत का पुट आ गया, हमसे झूठ बोला था कि चोरों का आपसे कोई संपर्क नहीं, उनकी फिरौती की कोई मांग नहीं। हाँ, मैं शर्मिंदा हूँ, लेकिन मैं क्या करता, मेरी मजबूरी थी। पेंटिंगों की सुरक्षित वापसी मेरे लिए ज्यादा अहम बात थी। आपको विश्वास है कि आपके साथ धोखा नहीं होगा और फिरौती के बाद पेंटिंगें वापस मिल जाएंगी? हाँ। फिरौती की मांग होते ही आपको हमारे पास आना चाहिए था। मैं आपके पास आना अफोर्ड नहीं कर सकता था। मैं छह करोड़ रुपया खोना अफोर्ड कर सकता हूँ, आपके पास आना नहीं। चोरों की मांग के आगे झुककर आप उन्हें शह दे रहे हैं। मैं सिर्फ इतना जानता हूँ कि मैं पेंटिंगें वापस हासिल करने की कोशिश कर रहा हूँ। मैं आपका, आपकी सरकार का काम कर रहा हूँ। वे पेंटिंगें हमारी राष्ट्रीय धरोहर है। उनकी सलामती और सलामत वापसी से ज्यादा अहम काम मेरे लिए कोई नहीं। लेकिन यूं फिरौती अदा करना गैर कानूनी है। कानूनी तौर पर आप पेंटिंगें वापस हासिल कर सकते हैं। कर सकते हैं। कैसे? देर सवेर तो चोरों ने पकड़ा ही जाना है। मैं कयामत के दिन तक इंतजार नहीं कर सकता। यह काम अभी हो सकता है। जिस शख्स को आप फिरौती देने जा रहे हैं, उसे हम गिरफ्तार कर लेंगे और फिर उससे उगलवा लेंगे कि पेंटिंगें उसने कहाँ छुपाई है। उसने ऐसा इंतजाम किया हुआ है कि अगर उसको गिरफ्तार किया गया तो पेंटिंगें तो क्या, उनकी राख भी हमारे हाथ नहीं आएगी। यह गीदड़ भभकी हो सकती है। हो सकती है, लेकिन मैं इसे चैलेंज करना अफोर्ड नहीं कर सकता। और हम फिरौती की रकम के साथ चोरों का खिसक जाना अफोर्ड नहीं कर सकते। यानी कि आप मेरे पीछे लगकर चोरों को गिरफ्तार करने की कोशिश करेंगे? हाँ। आप ऐसा करेंगे तो बहुत बुरा करेंगे। तब न सिर्फ आप बल्कि आपकी सरकार भी आपके इस एक्शन के लिए जवाबदेह होगी। आप मेरे डिप्लोमेटिक स्टेटस को खातिर में नहीं ला रहे हैं। मैंने अब तक आपको और आपके मातहतों को पूरा सहयोग दिया है, जबकि मेरे लिए ऐसा करना जरूरी भी नहीं। आप।
आप मेरी बात सुनिए। नहीं, अब आप मेरी बात सुनिए। मेरी कार में वायरलेस टेलीफोन है। मैं अभी आपके सामने कॉन्सुलेट में फोन करता हूँ ताकि वे आगे आपकी सरकार से बात कर सकें। मिस्टर कमिश्नर, अब आपको जो भी निर्देश हासिल होगा, नई दिल्ली से हासिल होगा। कमिश्नर के छक्के छूट गए। आप चाहते हैं, वह मरे स्वर में बोला कि हम फिरौती अदा होने दे और खुद हाथ पर हाथ धरकर बैठे रहें? एग्जैक्टली, बिल्कुल यही चाहता हूं मैं। यह जानते हुए भी कि वे पेंटिंगें चोरी हो सकती हैं। एक तो आप उनकी चोरी नहीं रोक सके, चोरी हो गई तो आप उनका कोई सुराग तक न पा सके और अब जब हम अपनी जाती कोशिशों से पेंटिंगों को वापस हासिल करने के लिए कदम उठा रहे हैं तो आपको उससे एतराज है। हम हरचंद कोशिश कर रहे हैं। मैं वाकिफ हूँ आपकी कोशिशों से। आपकी कोशिशें कामयाब होते होते होंगी, मेरी कोशिश अभी कामयाब हो रही है। एक काम हो रहा है और आप उसमें अड़ंगा लगाना चाहते हैं। इस बात की कोई गारंटी नहीं कि काम होगा। आप फिरौती की रकम से खामखा महरूम हो सकते हैं। I don't mind. मेरी सरकार छह करोड़ रुपए का नुकसान अफोर्ड कर सकती है। लेकिन और आप अपने आप को खुशकिस्मत समझिए कि फिरौती की मांग चोरों ने हमसे की, आपकी सरकार से नहीं। यह मांग आपकी सरकार से हुई होती तो वह भी फिरौती अदा करती, नाक रगड़कर अदा करती। आपकी सरकार को भी छह करोड़ रुपए का नुकसान या एक चोर का हाथ से निकल जाना उतना अहम न लगाता जितना कि पेंटिंग का वापस हासिल हो जाना और उनका सुरक्षित फ्रांसीसी सरकार के पास पहुंच जाना। कहिए कि मैं गलत कह रहा हूँ। फिरौती लेते ही वो लोग आपको पेंटिंगें वापस करेंगे? नहीं, फौरन नहीं, लेकिन मुझे पूरा विश्वास है कि पेंटिंगें वापस हासिल होंगी। आप इस विषय को बार बार न दोहराइए। मैं कई बार अर्ज कर चुका हूं कि मेरी सरकार छह करोड़ रुपए का नुकसान अफोर्ड कर सकती है। इस मामले में हमें धोखा भी होगा तो कोई बात नहीं, हम इसे एक मिसएडवेंचर मानकर भुला देंगे, लेकिन आप अपनी कोशिश जारी रखिएगा और वो तीर तब मारकर दिखा दीजिएगा जिसे मारने का आप इस वक्त दावा कर रहे हैं। पेंटिंगें हाथ आ जाने के बाद आप हमें खबर करेंगी? तब तो आप चोरों को गिरफ्तार करवाने में हमारी मदद करेंगी।
एक बार पेंटिंगें हाथ में आ जाएं फिर चोरों को दुनिया के पर्दे से नेस्तनाबूद करने में मैं भी आपकी मदद करूंगा हूँ। आप क्या समझते हैं कि एक गुंडे बदमाश के आगे झुकने में खुश हूँ? लेकिन वक्त की जरूरत यही कहती है कि मैं वही कदम उठाऊं जो मैं उठाने जा रहा हूँ। ठीक है, जाइए। कोई मेरे पीछे नहीं आएगा। नहीं। Do I have your word for it? Yes. Thank you. I appreciate it. Thank you very much. Lone ने कमिश्नर से हाथ मिलाया और लंबे डग भरता अपनी कार की ओर बढ़ गया। कमिश्नर अपने मातहतों के करीब पहुंचा। तुम लोगों ने कार का नंबर नोट किया? कमिश्नर वहां से विदा होती डेलोन की कार की दिशा में देखता हुआ बोला। Yes sir. इंस्पेक्टर कालिया बोला। तमाम नाकों पर वायरलेस से खबर कर दो कि इस कार को कहीं इंटरसेप्ट करने की कोशिश न की जाए। Yes sir. Sir. Sub inspector Dave उत्सुक भाव से बोला। यस। कमिश्नर उसकी तरफ घूमकर बोला। डिक्की में क्या था? Eiffel Tower. Asterisk asterisk asterisk. ठीक तीन बजे ACP Devda Alamgir art gallery पहुंचा। प्रेस रिपोर्टर झालानी अपनी बिरादरी के पांच छह लोगों के साथ पहले से ही वहां मौजूद था। आइए। देवड़ा उन्हें दूसरी मंजिल पर ले आया। चोरी के बाद से दूसरी मंजिल का हाल बंद पड़ा था। देवड़ा ने प्रेस रिपोर्टरों के लिए विशेष रूप से उसे खुलवाया। फिर उसने रिपोर्टरों को बड़े सब्र से चोरों की पहली योजना की और तोलाराम नायक के लड़के के अपहरण की सारी कहानी सुनाई। मैंने चोरों के लिए एक जाल फैलाया था, वह खेदपूर्ण स्वर में बोला, लेकिन अफसोस है कि वे उसमें नहीं फंसे। जरूर उन्हें आपके फैलाए जाल की खबर लग गई होगी, झालानी बोला। तुरंत देवड़ा का ध्यान फिर भंडारी की तरफ गया। उसके अलावा और किससे चोरों को उस जाल की खबर लग सकती थी। उसका दिल पुकार कर कह रहा था कि भंडारी चोरी में शरीक था, लेकिन उसकी शिरकत साबित करने के लिए उसके पास कोई सबूत नहीं था। हम एक रिपोर्टर बोला, फॉल्स सीलिंग में पड़े साजो सामान, धुएं के बम, गैस मास्क, फायर फाइटर्स की वर्दियों वगैरह की चंद तस्वीरें खींचना चाहते हैं।
शौक से खींचिए। देवड़ा दार्शनिकतापूर्ण स्वर में बोला, अब क्या फर्क पड़ता है? Thank you. मैं फॉल्स सीलिंग खुलवाता हूँ। फॉल्स सीलिंग खुलवाई गई। भीतर एक वक्त में एक जना ही जाइएगा। देवड़ा ने चेतावनी दी, छत ज्यादा लोगों का बोझ नहीं संभाल सकेगी। सबने सहमति में सिर हिलाया। सबसे पहले झालानी ही अपने कैमरों से लदा फंदा छत में दाखिल हुआ। देवड़ा साहब, थोड़ी देर बाद भीतर से उसकी आवाज आई। हाँ, देवड़ा बोला। यह भीतर एक गोल सा लंबा सा बंडल पड़ा है, यह क्या है? गोल सा लंबा सा बंडल? जी हाँ। चोरों द्वारा रखे गए साजो सामान में ऐसे किसी बंडल का जिक्र तो आपने नहीं किया था। मेरी जानकारी में तो ऐसा कोई बंडल भीतर नहीं था। तो फिर यह कहाँ से आया? उसे बाहर निकालो, देखते हैं। झालानी एक लंबे गोल बंडल के साथ फॉल्स सीलिंग से बाहर निकला। नीचे आकर उसने बंडल देवड़ा को सौंप दिया। देवड़ा कुछ क्षण बंडल को उलटता पलटता रहा, फिर उसे अपने एक माथत के हवाले करके उसने आदेश दिया, इसे खोलो। बंडल खोला गया। बंडल खुला तो भीतर से वैसे ही चार, लेकिन पहले बंडल से पतले बंडल और बरामद हुए। उनमें से एक खोला गया तो ग्लासिन पेपर में अलग अलग लिपटी छह पेंटिंगें बरामद हुई। आनन फानन बाकी के तीन बंडल भी खोले गए तो अट्ठारह पेंटिंगें और निकल आई। सब हक्के बक्के से पेंटिंगों को देखने लगे। ये ये डायरेक्टर साहब को बुलाओ, एकाएक देवड़ा चिल्लाया। फौरन एक सिपाही नीचे को दौड़ा। उल्टे पैर वह बुरी तरह हांफते हुए बर्वे के साथ वहां पहुंचा। ये पेंटिंगें देखिए। देवड़ा बड़े सस्पेंस भरे स्वर में बोला, क्या ये वही है? वही है, बर्वे बोला। खुशी से वह नाचने लगा। कहाँ से मिली? यहीं से, फॉल्स सीलिंग से। यह यही थी? जाहिर है। यानी कि ये चोरी गई ही नहीं थी? जाहिर है।
कमाल है। ऐसी चोरी का मतलब फिर एकाएक वह ठिठका आप सब लोग बाहर निकलिए। फौरन फौरन। वह वहाँ ताला खोलने आए गार्ड की तरफ घूमा, यहाँ ताला लगाओ। अलार्म सिस्टम ऑन कर दो। सारे फ्लोर पर पहरा लगा दो। वह देवड़ा की तरफ घूमा, आप भी अपना पुलिस बंदोबस्त कराइए। जरूर। देवड़ा बोला, अभी लीजिए। वह नीचे को भागा। सिक्योरिटी ऑफिस से उसने कमिश्नर को टेलीफोन किया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। तीन बजने में अभी भी वक्त था, इसलिए डेलो ने निर्धारित स्थान पर पहुंचने से पहले इधर उधर चक्कर लगाकर अच्छी तरह से तसल्ली कर ली कि कोई उसके पीछे नहीं लगा हुआ था। जब उसे इस बात की गारंटी हो गई तो उसने कार को फिर वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पर डाला। आगे चौराहे पर उसने बत्ती हरी पाई। उसने जानबूझकर कार की रफ्तार घटा दी ताकि जब तक वह चौराहे पर पहुंचता बत्ती लाल हो जाती। ऐसा ही हुआ। उसने जेब्रा क्रॉसिंग के सामने कार रोक दी और बड़े उत्कंठापूर्ण भाव से कोई अप्रत्याशित घटना घटित होने की प्रतीक्षा करने लगा। तभी उसके पहलू में एक काली एम्बेसडर आकर रुकी। उसने देखा कार कोई पचास साल का बेहद कठोर चेहरे वाला मराठा चला रहा था और उसकी बगल में एक बाहर को निकले दांतों और पकौड़े की तरह फूली नाक वाला चश्माधारी हिप्पी युवक बैठा हुआ था। कार के गतिहीन होते ही वह हिप्पी युवक कार से निकला। उसने झपटकर डेलोन की कार का दरवाजा खोला, उसे जबरन ड्राइविंग सीट से परे धकेला और उसकी जगह स्टीयरिंग संभालकर बैठ गया। यह डेलोन क्रोधित भाव से बोला, क्या हरकत? खामोश, हिप्पी युवक गुर्राया। तभी आगे बत्ती हरी हो गई। हिप्पी युवक ने कार आगे बढ़ा दी। पीछे काली एम्बेसडर पहले तनिक आगे बढ़ी और फिर एकाएक यूं तिरछी होकर रुक गई कि उसके पीछे आती कार उससे टकराने से बाल बाल बची। तुकाराम कार के साथ यूं कुश्ती लड़ने लगा जैसे समझ न पा रहा हो कि कार को एकाएक क्या हो गया था और वह क्यों रुक गई थी। पीछे कारें हान पर हान देने लगी। तुकाराम ने इग्निशन ऑफ कर दिया और कार से बाहर निकला। पीछे अटकी खड़ी कारों वालों को हाथ जोड़ता और उनसे धीरज रखने का अनुरोध करता वह कार के अग्रभाग में पहुंचा और उसका हुड उठाकर भीतर झांकने का अभिनय करने लगा। वास्तव में वह उधर देख रहा था जिधर विमल फेरारी भगा ले गया था। तभी ट्रैफिक का एक सिपाही तुकाराम की तरफ बढ़ा।
तब तक फेरारी उसकी निगाहों से ओझल हो गई थी। चौराहे की सिग्नल लाइट हरी से फिर लाल हो गई थी। सिपाही के मुंह खोल पाने से पहले ही तुकाराम ने हुड गिरा दिया और सिपाही को देखकर जबरन मुस्कराता हुआ बोला, ठीक हो गई। अक्खा ट्रैफिक जाम कर दिया, सिपाही भुनभुनाया। सारी। तुकाराम दांत निकालता बोला। वह कार की ड्राइविंग सीट पर आ बैठा। उसने कार का रुख दोबारा सामने सड़क की ओर किया और प्रतीक्षा करने लगा। बत्ती हरी हुई तो वह कार को वहां से निकाल ले गया। तुम डेलोन बोला, कौन हो? यानी कि विमल मुस्कराया, आपने मुझे वाकई नहीं पहचाना? डेलोन ने गहरी सांस ली। अब आवाज से पहचाना है। वह बोला, माल चौकस है? हाँ, पीछे डिक्की में है, चार सूटकेसों में। गाड़ी रोककर चेक कर लो। जरूरत नहीं, मुझे आप पर एतबार है। अब पेंटिंगें कब मिलेंगी? कैसे मिलेंगी? मैं जरा तसल्ली कर लूं कि मेरे पीछे कोई नहीं लगा हुआ, फिर मैं आपको कहीं उतारता हूँ। मैंने पूछा था। उसी का जवाब दे रहा था मैं। आप कार से उतरकर टैक्सी पकड़िएगा और वापस अपने होटल तशरीफ से जाइएगा। आधे घंटे में आपके पास पेंटिंगों की बाबत टेलीफोन कॉल पहुंच जाएगी। टेलीफोन कॉल पहुंच जाएगी या पेंटिंगें पहुंच जाएगी? पहले कॉल पहुंचेगी, फिर पेंटिंग, लेकिन खातिर जमा रखिए, आपका माल आप तक जरूर पहुंचेगा। यह एक ऐसे चोर की जुबान है जिसका दुनिया एतबार करती है। कोई धोखा तो नहीं होगा। आप यह सोचकर भी मेरी तौहीन कर रहे हैं कि मेरे से आपको कोई धोखा हो सकता है। वह खामोश हो गया। एकाएक विमल ने कार को जोर से ब्रेक लगाई और बोला, उतरिए। कार के गतिशून्य होते ही डेलोन हड़बड़ाकर उसमें से उतर गया। कार तोप से छूटे गोले की तरह आगे दौड़ चली। आगे चौराहे पर उसने कार को आरे रोड पर बाएं मोड़ा और रेलवे क्रॉसिंग पार करके स्वामी विवेकानंद मार्ग पर आ गया। अब कार वापस उसी दिशा में भागी जा रही थी जिधर से वह आई थी। तभी एकाएक कार में लगे वायरलेस टेलीफोन पर सिग्नल आने लगा। विमल कुछ क्षण सिग्नल को नजरअंदाज करता रहा, लेकिन जब सिग्नल आना बदस्तूर जारी रहा तो उसने हिचहिचाते हुए रिसीवर उठाकर कान से लगा लिया। हल्लो, वह बोला। मिस्टर डेलोन? यस।
फोन में स्टेटिक साउंड बहुत ज्यादा आ रही थी, इसलिए विमल को उम्मीद थी कि उसकी आवाज पहचानी नहीं जाने वाली थी। मिस्टर डेलोन, मैं मुंबई पुलिस कमिश्नर बोल रहा हूँ, बोलिए। आपकी चोर से मुलाकात हो गई? अभी नहीं। बहुत अच्छा हुआ, शुक्र है खुदा का। क्यों? मिस्टर डेलोन, आप चोर को फिरौती हरगिज भी अदा मत कीजिएगा। क्यों? क्योंकि पेंटिंगें मिल गई है। क्या? जी हाँ। पेंटिंगें चोर साथ नहीं ले गए थे, वे उन्हें एग्जीबिशन हॉल की फॉल्स सीलिंग में छुपा गए। वे संयोगवश ही अभी अभी फॉल्स सीलिंग में से वे पेंटिंगें बरामद हो गई है। अब उनके लिए फिरौती अदा करना जरूरी नहीं रह गया। ओ, मैं बड़ी मुश्किल से आपकी कार का टेलीफोन नंबर हासिल कर पाया हूँ और आपसे बात कर सका हूँ। अब आप अपने वादे के मुताबिक चोरों को पकड़वाने में मदद कीजिए। मुझे कैसे विश्वास हो कि पेंटिंगें बरामद हो गई है? आप कहीं रुककर आर्ट गैलरी के डायरेक्टर से बात कर जाए। यह खबर आपके कॉन्सुलेट में भी भिजवाई जा चुकी है। आप वहां फोन करके तस्दीक कर लीजिए। अब आप क्या चाहते हैं? आप इस वक्त कहाँ हैं? वेस्टर्न एक्सप्रेस हाईवे पर मलाड में। आपकी चोर से मुलाकात कहाँ होनी निश्चित हुई है? बोरीवली में, नेशनल पार्क के करीब के चौराहे पर, सड़क पर ही। हाँ। आप रास्ते में ही रुक जाइए और तब तक रुके रहिए जब तक हमारी गश्ती गाड़ियां वहां पहुंच न जाएं। रास्ते में कहाँ रुकूं? कांदीवली से थोड़ा आगे हाईवे पर ही। ठीक है, आपको इंतजार नहीं करना पड़ेगा। हमारी गाड़ियां बस आपसे आगे पीछे ही वहां पहुंचेंगी। ठीक है। Over and all. विमल ने रिसीवर वापस हुक पर टांग दिया। धन्य करतार, उसके मुंह से निकला। सारा सिलसिला फिर फेल होने से बाल बाल बचा था। वह टेलीफोन कॉल सिर्फ पांच मिनट पहले आई होती तो लोन ने खुद रिसीव की होती और विमल से मुलाकात से पहले रिसीव की होती। फिर माल तो हाथ लगता नहीं, वह और तुकाराम गिरफ्तार भी शर्तिया होते। पेंटिंगें बरामद होने का संयोग बहुत नाजुक घड़ी में हुआ था।
एयरपोर्ट के करीब पूर्व निर्धारित स्थान पर तुकाराम काली एम्बेसडर के साथ मौजूद था। उन्होंने चारों सूटकेस फेरारी की डिक्की में से निकालकर एम्बेसडर में रख लिए। तुकाराम ने यह तस्दीक भी कर ली कि उनमें नोट ही थे। फेरारी को उन्होंने वहीं छोड़ दिया। काली एम्बेसडर बांद्रा की ओर बढ़ चली। चार बजे तक छह करोड़ रुपए की रकम सुरक्षित बांद्रा पहुंच चुकी थी। अब पेंटिंगों की बाबत डेलोन को फोन करना जरूरी नहीं रह गया था। अब तक उसे पेंटिंगें बरामद होने की खबर लग नहीं गई थी तो अब लग जाने वाली थी। फ्लैट की निगरानी करते भीम और उसके साथियों ने फ्लैट में चार सूटकेस ले जाए जाते देखे। रोकड़ा अब आया है। भीम उत्तेजित स्वर में बोला, रोकड़ा जरूर अब आया है। रोकड़ा जरूर इन सूटकेसों में होएगा। अच्छा हुआ न बाप, एक साथी बोला कि हम पहले ही फ्लैट में नहीं घुस पड़े, तब क्या हाथ लगता। बरोबर, भीम ने कबूल किया, अब रात होने का इंतजार करते हैं। दोनों ने सहमति में सिर हिलाया। तुम यहीं जमे रहना, भीम बोला, मैं रीली साहब को फोन करके आता हूँ। ठीक है। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। ठीक पांच बजे रुस्तम भाई बांद्रा वाले फ्लैट पर पहुंच गया। मैंने कहा था, वह बोला, मैं शाम को रोट खुद क्यों चले आए? तुकाराम अप्रसन्न स्वर में बोला, मैंने कहा था मैं वागले को तुम्हें लिवाने के लिए भेजूंगा। वागले नहीं आया तभी तो आया हूं, लेकिन और तुमने कौन सा भेज दिया है वागले को? तुम्हें यूं यहां नहीं आना चाहिए था। तुकाराम, तुम आ सकते हो तो कोई और क्यों नहीं आ सकता? मेरी बात और है। क्यों और है तुम्हारी बात? छोड़ो। विमल बोला, यह बहस बेमानी है। रुस्तम भाई, तुम जिस मतलब से आए हो उसे हल करो और जाओ यहां से। यानी कि रोकड़ा दिखा रहे हो? रुस्तम भाई के स्वर में अविश्वास का स्पष्ट पुट था। हाँ, यहाँ इस वक्त फ्लैट में पूरी रकम मौजूद है। हाँ, अभी तुम्हें रकम के सिरहाने बिठा देते हैं, उसे गिन लेना। इस बहाने हमारी भी तसल्ली हो जाएगी कि माल पूरा मिला है। माल कल से ही यहाँ है। हाँ, लेकिन। क्या लेकिन? ऐसा कैसे हो सकता है? क्यों नहीं हो सकता? हो सकता है। रुस्तम भाई हड़बड़ाकर बोला, मैं यूं ही बहक रहा था। मेरा भेजा फिरेला है। रात को मुझे बुरे बुरे सपने आते रहे हैं।
देखो। रुस्तम भाई के सामने चारों सूटकेस खोलकर रख दिए गए। तभी मंजुला ने भी पहली बार दौलत का वह अंबार देखा। उसकी आंखें यूं फट पड़ी कि विमल को डर लगने लगा कि कहीं कटोरियों से बाहर न निकल पड़े। शांति। विमल उसकी हालत देखकर बोला, शांति। मंजुला ने बड़ी कठिनाई से अपने आप पर काबू पाया। तसल्ली हो गई रुस्तम भाई, विमल बोला। हाँ। रुस्तम भाई मंत्रमुग्ध स्वर में बोला। अब इसमें से अपने हिस्से के पिचहत्तर लाख रुपए निकाल लो। क्या? रुस्तम भाई चौंका। और उन्हें लेकर यहां से चंपत हो जाओ। अब तुम्हारी हमारी रिश्तेदारी खत्म। लेकिन मैं इस वक्त अपना हिस्सा कैसे ले जा सकता हूँ? वह घबराया। क्यों नहीं ले जा सकते? सारे शहर में पुलिस की नाकाबंदी है। मैं हाथ के हाथ पकड़ा जाऊंगा। मैं जरूर पकड़ा जाऊंगा। मैं इतनी बड़ी रकम की अपने पास मौजूदगी का क्या जवाब दूंगा? यह तुम्हारा सिर दर्द है। हमें इससे क्या मतलब? यह तो जानबूझकर मुझे फंसाने वाली बात हो गई। हो गई तो हो गई। लेकिन अगर मैं पकड़ा गया तो? तो तुम बेशक हमारी पोल खोल देना। हम तुम्हारे से खफा नहीं होंगे। सरदार, मेरे से गलती हुई, मुझे माफ कर दे। यूं खामखा तो मेरी मौत का सामान न कर। खुद ही तो कहा कि पंद्रह दिन हमें माल के पास नहीं फटकना चाहिए और अब खुद ही माल मेरे माथे मढ़ रहे हो। तुमने मानी कहा मेरी बात? मुझसे खता हुई, मुझे माफ कर दो। क्यों हुई खता? मुझे गुमराह किया गया था। किसने किया ऐसा? उस पौवे ने। किसने? रामन्ना ने। वह कहना था कि माल हम हजम कर गए हैं। ऐसा तो नहीं कहा था उसने। अलबत्ता वह चाहता था कि कोई गारंटी होनी चाहिए थी कि माल हाथ लग चुका है। साले ने मुझे आगे कर दिया। और तुम हो गए? हाँ, खता हुई मुझसे, मुझे माफ कर दो। मेरे बाप की तौबा जो मैं दोबारा कभी ऐसा शक करूं और ऐसी बकवास जुबान पर लाऊं। अब तुम्हारी तसल्ली है? अब वह दांत निकालकर बोला, तसल्ली में क्या कसर रह गई है बाप? अब रामन्ना को तसल्ली की जरूरत होगी?
नहीं होगी। उसे मैं ठीक कर दूंगा। साले ने बहुत खराब किया मुझे। विमल खामोश हो गया। अब मैं जाऊं? रुस्तम भाई आशापूर्ण स्वर में बोला। विमल ने एक बार तुकाराम की तरफ देखा और फिर उसकी सहमति पाकर हामी भर दी। रुस्तम भाई वहां से यूं भागा जैसे बहुत बड़े जंजाल से निजात पाया हो। सूटकेस बंद करके वापस बेडरूम की उस वार्डरोब में रख दिए गए जिसमें से वे रुस्तम भाई के आगमन पर निकाले गए थे। मंजुला को बेडरूम में छोड़कर दोनों बाहर के कमरे में आ गए। अब मैं रीली को क्या जवाब दूं? तुकाराम बोला। उसे कोई जवाब देने की जरूरत नहीं। विमल बोला, पेंटिंगों की बरामदी की खबर छुपने वाली नहीं और फिरौती की खबर आम नहीं होने वाली। डेलोन कभी कबूल नहीं करेगा कि उसने चोरों को फिरौती की कोई रकम दी थी। ली को जब पता लगेगा कि पेंटिंगें अपने असल मुकाम पर पहुंच गई थी तो वह खुद ही तुम्हारा पीछा छोड़ देगा। ऐसा? तुकाराम संदिग्ध भाव से बोला। हाँ। दूसरी सावधानी तुम यह बरत सकते हो कि कुछ दिन के लिए अपना चेंबूर वाला ठिकाना छोड़ दो और अपने किसी भेदिए को उसकी निगरानी पर लगा दो। रीली की वजह से अगर पुलिस तुम्हारी फिराक में पड़ेगी तो इस तरह तुम्हें उसकी एडवांस में खबर हो जाएगी। नहीं पड़ेगी तो बात साफ हो जाएगी कि रीली ने तुम्हें गीदड़ भभकी ही दी थी। ठीक है, मैं कुछ दिन के लिए मराठा में रह लूंगा। मराठा कोलीवाड़ा में स्थित एक होटल था जिसका मालिक सलाउद्दीन वागले का दोस्त था। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। भीम ने जैक रीली को उसके होटल में फोन किया और उसे बांद्रा वाले फ्लैट में पहुंचे चार सूटकेसों की बाबत बताया। भीम को यह जानकर बहुत अफसोस हुआ कि रीली ने उस चमत्कारी खबर में कोई दिलचस्पी न ली। उल्टे उसके जवाब ने उसे हैरान कर दिया। तुम उस फ्लैट की निगरानी करना छोड़ दो, रीली बोला। क्या बोला बाप? भीम सकपकाया। और तुम यहाँ आकर अपनी और अपने आदमियों की फीस ले जाओ। तुम आना या कोई एक जना आना, सबके सब न चढ़ दौड़ना मेरे होटल के सुइट पर, लेकिन बाप उन सूटकेसों में हीरे जवाहरात बंद हो सकते हैं, कोहनूर हीरा बंद हो सकता है, दुनिया जहान की दौलत बंद हो सकती है, लेकिन वो पेंटिंगें बंद नहीं हो सकती जिनकी मुझे जरूरत है। वे नामुराद पेंटिंगें एक करिश्मे की तरह आर्ट गैलरी से ही बरामद हो चुकी है। ऐसा?
शायद तुकाराम सच ही कहता था कि उसका उस चोरी में हाथ नहीं था। तुम चैम्बूर से भी अपने आदमी हटाना न भूलना। लेकिन बाप। तभी लाइन कट गई। भीम के मुंह से एक भद्दी सी गाली निकली। पहले उसने दोबारा रीली को फोन करने का ख्याल किया, लेकिन फिर कुछ सोचकर रिसीवर वापस हुक पर टांग दिया। अब वह बड़बड़ाया, इतनी आसानी से तो मैंने उन सूटकेसों का पीछा मत छोड़ा। मैं एक बार देखूंगा तो जरूर कि उनमें क्या है। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। रात दस बजे इंस्पेक्टर चटवाल अंधेरी में रुस्तम भाई के ऑफिस में पहुंचा। तुमने मेरी बहुत किरकिरी कराई, रुस्तम भाई उसे देखते ही बोला। क्यों? चटवाल बोला। क्या हुआ? रोकड़ा तो एकदम चौकस था। अच्छा, तुमने अपनी आंखों से देखा था? हाँ, चार सूटकेस सौ सौ के नोटों की गड्डियों से ठसाठस भरे हुए थे। ऐसा कैसे हो सकता है? मैटाडोर में तो सूटकेस नाम की कोई चीज थी ही नहीं। मुझे नहीं पता कैसे हो सकता है, लेकिन वहां रोकड़ा एकदम चौकस था। बहुत शर्मिंदा होना पड़ा मुझे। रुस्तम भाई, कोई गड़बड़ है। क्या? रोकड़ा सलामत है, फिर भी कोई गड़बड़ है? हाँ। क्या गड़बड़ है? वहां रोकड़ा कहाँ से आया? तुकाराम के अमरीकी खरीदार ने दिया और कहाँ से आया? पेंटिंगों के बदले में? और क्या? यानी कि तुलसी पाइप रोड पर तुकाराम ने पेंटिंगेर उस अमरीकी खरीदार को सौंपी और बदले में उस अमरीकी खरीदार ने रोकड़े से भरे चार सूटकेस तुकाराम को सौंपे। हाँ। यानी कि अब जैसे रोकड़ा तुकाराम के पास है, वैसे ही सोहल के पास है। एक ही बात है, जैसे रोकड़ा इधर है वैसे ही पेंटिंगेन अमरीकी खरीदार के पास है। बराबर? बराबर। लेकिन पेंटिंगेन तो अमरीकी खरीदार के पास नहीं है। तुम्हें क्या मालूम? पेंटिंगेन बरामद हो चुकी है। बरामद हो चुकी है? कहां से बरामद हो चुकी है? अमरीकी खरीदार से? नहीं, आलमगीर आर्ट गैलरी में से बरामद हो चुकी है।
उसी हाल की फॉल्स सीलिंग में से बरामद हो चुकी हैं, जिसमें से कि वे चुराई गई थी। क्या? मैं सच कह रहा हूँ। यह बात शाम की खबरों में रेडियो और टीवी पर आ चुकी है और कल के अखबारों में भी छपने चली गई होगी। तुम्हारे जोड़ीदार पेंटिंगेन चुराकर साथ नहीं ले गए थे। वे उन्हें हाल की फॉल्स सीलिंग में छुपा गए थे। क्या समझे? रुस्तम भाई मुँह से कुछ न बोला, लेकिन उसके चेहरे पर अविश्वास के स्पष्ट भाव थे। अब मेरी समझ में आ गया है, चटवाल आगे बढ़ा कि क्यों मेटाडोर में न पेंटिंगेन थी और न रोकड़ा था। पेंटिंगेन इसलिए नहीं थी क्योंकि वे आर्ट गैलरी से निकाली ही नहीं गई थी और रोकड़ा इसलिए नहीं था क्योंकि वह आगे से हासिल नहीं हुआ था। पेंटिंगों के बदले में ही तो रोकड़ा हासिल होना था। जब पेंटिंगें नहीं थी तो रोकड़ा कहाँ से मिलता? अब कहाँ से मिला? यही तो पल्ले नहीं पड़ रहा। पेंटिंगों के बिना किसी ने रोकड़ा कैसे दे दिया उन्हें? रुस्तम भाई, मुझे तो कोई घोटाला दिखाई देता है। मुझे तो अभी भी कोई घोटाला दिखाई देता है। कैसा घोटाला? तुमने नोट ठीक से देखे वे? वे असली तो थे? खड़े पैर इतने सारे नकली नोट कहाँ से मुहैया किए जा सकते थे? मुंबई में कुछ भी मुमकिन है। नहीं नहीं। नोट असली थे। मैं क्या अंधा हूँ? तो फिर गड्डियाँ कोरे कागजों की होंगी और उनमें ऊपर और नीचे के एक दो दो नोट असली होंगे। ऐसी छह हजार गड्डियाँ कोई चुटकियों में नहीं बनाई जा सकती। उनके पास बहुत वक्त था। लेकिन ऐसा करने की कोई जरूरत भी तो हो। अगर रोकड़ा नहीं हासिल हुआ था तो ऐसा साफ कहा जा सकता था। ऐसा प्रपंच रचने की कोई जरूरत, कोई वजह, कोई तो जरूरत होगी, कोई तो वजह होगी। रुस्तम भाई, कहीं जरूर कोई धोखे वाला मामला है। धोखे वाला मामला? लेकिन वो तो मुझे मेरा हिस्सा तभी दे रहे थे। तुमने ले लिया था? नहीं। क्यों? शहर में पुलिस की इतनी सरगर्मी है। मैं उतनी बड़ी रकम के साथ फंस सकता था। बराबर। यह बात वो भी जानते हैं। वो जानते थे कि तुम उस वक्त अपना हिस्सा कबूल नहीं कर सकते थे, इसीलिए उन्होंने तुम्हें हिस्सा देने की ऑफर की थी क्योंकि उन्हें पता था कि मौजूदा हालात में तुम हिस्सा कबूल नहीं करोगे।
ओ। वह कुछ बेचैनी से पहलू बदलता रहा और फिर परेशान हाल बोला, अब मैं दोबारा तो यह देखने जाने से रहा कि नोटों की गड्डियाँ ठीक थी या नहीं, नोट ठीक थे या नहीं। जाओगे तो तुम सही, लेकिन इस बार तुम अकेले नहीं जाओगे। मतलब? इस बार मैं साथ चलूँगा। तुम साथ चलोगे? रुस्तम भाई चौंका। हाँ। यार, मरवाओगे क्या? मरवाऊँगा नहीं, मारूँगा। तुम क्या करोगे? हम वहाँ जाएँगे और जबरन वे चारों सूटकेस वहाँ से हथियाएँगे। फिर असलियत अपने आप सामने आ जाएगी। तुम तुम सोहल से उलझोगे? अरे, वो क्या आसमान से उतरा है? इंसान का बच्चा ही तो है। मैं संभाल लूँगा उसे। लेकिन मैं मैं तुम उसके रूबरू होने से डरते हो? हाँ। ठीक है, तुम नीचे जीप में बैठना, सोहल से निपटने मैं अकेला फ्लैट में जाऊँगा। जब खेल खत्म हो जाए तो सूटकेस उठवाने तुम भी आ जाना। खेल? कौन सा खेल? खून का खेल। यह देखो। एकाएक चटवाल के हाथ में एक रिवाल्वर प्रकट हुई और यह देखो उसके दूसरे हाथ में एक साइलेंसर प्रकट हुआ। मैंने इन दोनों चीजों का खास तौर से आज रात के इस्तेमाल के लिए इंतजाम किया है। मैं सोहल को और फ्लैट में उसके साथ मौजूद लड़की को शूट कर दूँगा और अड़ोस पड़ोस में किसी के कान पर जू भी नहीं रेंगेगी। तुम तुम दो खून करोगे? छह करोड़ की रकम की खातिर मैं दो क्या बीस खून कर सकता हूँ। लेकिन अभी तो तुम कह रहे थे कि नोट नकली होंगे, गड्डियाँ नकली होंगी। अगर ऐसा हुआ तो मेरी बकिस्मती। लेकिन शायद मेरा ख्याल गलत हो, शायद तुम्हारी ही बात सच हो। यह तो जुआ है जो मैंने आज रात खेलना ही होगा। लेकिन मैं तुम्हारे साथ। तुम सोहल से डरते हो ना? तुम उसके सामने न पड़ना। तुम सिर्फ मेरे साथ चलो, सब काम मैं करूँगा। बाद में तुम सिर्फ नोट ढोने में मेरी मदद करना। ओके? रुस्तम भाई ने उत्तर दिया। फिर आज ही रात हम माल आधा आधा बांट लेंगे। माल रास्ते में पकड़ा गया तो कैसे पकड़ा जाएगा? शहर में इतनी नाकाबंदी है।
अरे, वो नाकाबंदी शहरियों के लिए है, पुलिस के लिए थोड़े ही है। मैं मुंबई पुलिस में इंस्पेक्टर हूँ। मैं बावर्दी पुलिस की जीप में सवार होऊँगा। पुलिस की गाड़ी को भी कहीं पुलिस चेक करेगी। लेकिन लेकिन वेकिन कुछ नहीं। इस काम को मैंने अंजाम देना है और तुमने मेरे साथ चलना है। आज ही। मुझे कल का भरोसा नहीं। मुझे लगता है कल तक वहाँ न माल होगा, न सोहल होगा और न वह छोकरी होगी। तुम मुझे मरवाओगे। अव्वल तो ऐसी नौबत नहीं आएगी। आएगी तो मैं खुद तुम्हारे साथ मरूँगा। मैं तुम्हारे से पहले मरूँगा। आज ही चलना होगा। आज नहीं। अभी। ठीक है फिर। तुम गाड़ी में जाकर बैठो, मैं यहाँ ताले वाले लगाकर आता हूँ। जल्दी आना। चटवाल उठता हुआ बोला। अच्छा। चैप्टर दो। विमल बैठक में सोफे पर सोने की तैयारी कर रहा था कि बीच के दरवाजे पर मंजुला प्रकट हुई। वह एक झीनी सी सफ़ेद नाइटी पहने थी और प्रकाश का साधन उसकी पीठ के पीछे होने के कारण विमल को उसके जिस्म की हर गोलाई का, हर खम का साफ़ नज़ारा हो रहा था। नाइटी के नीचे वह काला अंडरवियर और काली अंगिया पहने थी। नाइटी के नीचे से अंडरवियर और अंगिया के किनारों पर लगी लेस तक साफ़ दिखाई दे रही थी। विमल ने प्रश्नसूचक नेत्रों से उसकी तरफ़ देखा। अभी नींद नहीं आ रही, वह एक मादक अंगड़ाई लेती हुई बोली, मैं दो मिनट यहाँ तुम्हारे पास बैठ जाऊँ? हाँ हाँ क्यों नहीं? विमल अपने सामने पड़ी सोफा चेयर की ओर संकेत करता बोला, आओ, बैठो। मंजुला सोफा चेयर पर बैठने की जगह सोफे पर उसके करीब बैठ गई। उसके लिए सुविधाजनक जगह बनाने के लिए विमल तनिक परे सरक गया। मंजुला ने बैठकर अपनी एक टांग पर दूसरी टांग चढ़ाई तो उसकी एक टांग घुटने से ऊपर तक नाइटी के बाहर निकल आई। वार्डरोब में मौजूद नोटों से भरे सूटकेसों के रोज में थर्राई जा रही हूँ। वह बोली। विमल मुस्कराया। मैंने सपने में भी कभी इतने नोट नहीं देखे। कभी कल्पना भी नहीं की मैंने इतने नोटों की। ख्वाहिश भी दस बीस लाख से आगे दम तोड़ देती थी। यह तो एक डेढ़ करोड़ रुपया होगा। छह करोड़। छह करोड़। उसके नेत्र फैल गए हैं भगवान। इतना रुपया भी कहीं दुनिया में होता है। होता है। है। तुम्हारे बेडरूम में ही है, तभी तो मुझे डर लग रहा है। किस बात का?
रात को फ्लैट में कोई चोर घुस आया और उस रुपए की खातिर मेरा गला काट गया तो? ऐसा कैसे हो सकता है? मैं जो हूँ यहाँ। तुम तो बाहर के कमरे में हो। जो भीतर के कमरे में पहुंचेगा, वो यहाँ से होकर ही तो पहुंचेगा। बालकनी के रास्ते भी तो पहुँच सकता है। तुम बालकनी का दरवाजा भीतर से बंद रखोगी तो कैसे पहुँच जाएगा? सुना है चोर बड़े बड़े ताले खोल लेते हैं। तुम खामखा वहम कर रही हो। तुम निश्चिंत होकर सो। कुछ नहीं होता। यहाँ कोई नहीं आता। निश्चिंत ही तो नहीं हो पा रही हूँ। तभी तो सो नहीं पा रही हूँ। तुम खामखा। सुनो, आज तुम भी भीतर बेडरूम में सो जाओ ना। इसकी जरूरत नहीं है। मैं कहता हूँ वहाँ। तुम सोफे पर कोई आराम से थोड़े ही सोते होवोगे। सोफा खूब आरामदेह है। बेड जितना आरामदेह तो नहीं हो सकता ना। मेरे लिए कोई फर्क नहीं। कैसी भी जगह सो सकने की मुझे आदत है। मैं तभी मंजुला उस पर ढेर हो गई। विमल ने हड़बड़ाकर परे सरकने की कोशिश की, लेकिन सोफे पर परे सरकने लायक जगह बाकी नहीं थी। मंजुला लता की तरह उसके साथ लिपट गई। विमल ने जबरन उसे अपने से अलग किया। क्या बात है? वह रुआ से स्वर में बोली, मैं तुम्हें अच्छी नहीं लगती? तुम बहुत अच्छी हो। विमल तनिक उखड़े स्वर में बोला, अच्छी हूँ लेकिन तुम्हें अच्छी नहीं लगती हूँ। तुम भंडारी की अमानत हो। अमानत में खयानत डालने वाली किस्म का आदमी नहीं हूँ मैं। हूँ। मैं भंडारी की बीवी नहीं हूँ। फिर भी उसकी अमानत हो। उसकी मेरे पर मोहर नहीं लगी हुई। विमल खामोश रहा। मैं तुम्हारी खातिर उसे छोड़ सकती हूँ। मेरी खातिर विमल भवे उठी। हाँ। या भीतर पड़ी दौलत की खातिर? वह दौलत तो भंडारी की भी है तो? तुम मुझे अच्छे लगते हो। पहले भंडारी भी अच्छा ही लगता होगा। मतलब? आज तुम्हें भंडारी की जगह मैं अच्छा लगता हूँ। कल तुम्हें मेरी जगह कोई और अच्छा लग सकता है। आज तुम मेरी खातिर भंडारी को छोड़ सकती हो, कल तुम किसी और की खातिर मुझे छोड़ सकती हो।
मिस्टर, तुम मेरा अपमान कर रहे हो। वह तमक कर बोली। नहीं, विमल सहज भाव से बोला, ऐसी कोई बात नहीं। मैं सिर्फ अपना एक ख्याल जाहिर कर रहा हूँ, तुम्हारा ख्याल गलत भी हो सकता है, सरासर हो सकता है। लेकिन ऐसी औरत मुझे फिर भी पसंद नहीं जो मंदिर के प्रसाद की तरह अपना प्यार किसी को भी बांट सकती हो। मंजुला का चेहरा कानों तक लाल हो गया। वह एकाएक उठी और पांव पटकती वहां से चली गई। विमल ने एक गहरी सांस ली, असहाय भाव से गर्दन हिलाई और सोफे पर ढेर हो गया। उसे लग रहा था कि लड़की उसके लिए कोई बखेड़ा खड़ा कर सकती थी। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। रात को फ्लैट में घुसना मुमकिन नहीं, भीम बोला। वह उसी क्षण फ्लैट से लौटा था। क्यों? उसके एक साथी ने पूछा। दरवाजा खटखटाए जाने पर या कालबेल बजाई जाने पर कोई भीतर से दरवाजा नहीं खोलता। जाहिर है कि वे यही जाहिर करते हैं कि भीतर कोई है ही नहीं। लेकिन ताला ताला दरवाजे के पल्ले में फिट हो जाने वाली किस्म का है। स्प्रिंग लॉक। वही। वह अंदर बाहर दोनों तरफ से खोला जा सकता है। और बंद हो तो पता नहीं लगता कि भीतर से बंद है या बाहर से। कोई और रास्ता भी तो होगा। पीछे बालकनी है। उसके पहलू से फायर एस्केप की सीढ़ियां गुजरती हैं। मैं उन सीढ़ियों पर से बालकनी में उतरा था। उधर का दरवाजा भी मजबूती से भीतर से बंद था। तुम ताला खोल भी तो सकते हो, उस्ताद। खोल सकता हूँ, लेकिन फायदा क्या? भीतर से चिटकनी भी हूं तो लगी होगी। तो तो यह कि भीतर सिर्फ एक आदमी और एक औरत है। वह आदमी दिन में कभी तो बाहर निकलेगा, फिर उसकी गैरहाजिरी में हम औरत से निपट लेंगे। चाहे उसे खल्लास करना पड़े। हाँ, चाहे उसे खल्लास करना पड़े। और फिर भीम खुशी से हाथ मलने लगा। वे चारों सूटकेस हमारे हाथ में होंगे, चाहे उनमें से झुनझुना भी न निकले। तेरे मुंह में खाक। साले, रोकड़ा निकलेगा उनमें से। जो होगा सामने आ जाएगा। उस्ताद भीम का दूसरा साथी बोला, जब जो होना है दिन में ही होना है तो रात को यहाँ हलकान होने का क्या फायदा?
फायदा है। अगर ये लोग सूटकेसों के साथ रात को ही कहीं खिसक गए तो हमें कैसे पता चलेगा? ठीक। Asterisk asterisk asterisk. Inspector Chatwal ने जीप को पहाड़ी सड़क पर एक पेड़ के नीचे रोका। गाड़ी यहाँ क्यों रोकी? रुस्तम भाई बोला। उतरो। चटवाल बोला, बताता हूँ। दोनों जीप से उतरे। वो पगडंडी देख रहे हो, चटवाल बोला, जो पेड़ के कप से झाड़ियों में से होकर नीचे को जा रही है। देख रहा हूँ। इस पगडंडी पर थोड़ा नीचे उतरने पर वो इमारत दिखाई देने लगती है जिसमें वो फ्लैट है जहां की रोकड़े के साथ सोहल मौजूद है। फिर मैं जीप को इमारत के सामने नहीं ले जाना चाहता। पुलिस की जीप का ज्यादा देर तक उस इमारत के सामने खड़े देखा जाना कोई पेचीदगी पैदा कर सकता है, और नहीं तो उसे देखकर सोहल ही सावधान हो सकता है। तो मैं जीप यहीं खड़ी छोड़ जाता हूँ और इमारत की तरफ इस पगडंडी के रास्ते उतर जाता हूँ। तुम पगडंडी पर झाड़ियों से निकलकर वहां खड़े हो जाना जहां से कि इमारत और उसके बाजू की सड़क दिखाई देती है। जब मैं नीचे से इशारा करूँ तो तुम जीप लेकर वहां पहुंच जाना। तुम इशारा कब करोगे? जब काम हो जाएगा। जब चारों सूटकेस मेरे काबू में आ जाएंगे। काम हो जाएगा? यकीनन। इशारा कैसे करोगे? टार्च जलाकर। चटवाल ने वर्दी से निकालकर उसे एक छोटी सी टार्च दिखाई। यूं। उसने टार्च को विशिष्ट तरीके से जला बुझाकर दिखाया। ओके, वह बोला। रुस्तम भाई ने सहमति में सिर हिलाया। यह जीप की चाबी संभालो। अगर किसी ने जीप को देख लिया? रुस्तम भाई चाबी ता सशंक स्वर में बोला। तो क्या होगा? किसी की मजाल है पुलिस की जीप के बारे में कोई सवाल करने की। अगर पुलिस ने ही देख लिया? पुलिस ने? आधी रात होने को आ रही है। कोई पुलिस की गश्ती गाड़ी भी तो यहाँ से गुजर सकती है। तुम्हारे भाईबंद पुलिस की जीप को लावारिस खड़ी पाकर क्या सोचेंगे? यह तो तुम ठीक कह रहे हो। चटवाल सोचता हुआ बोला, मैं इसे पेड़ के पीछे झाड़ियों की ओट में कर देता हूँ, फिर यह सड़क पर से दिखाई नहीं देगी। ठीक। रुस्तम भाई ने सहमति में सिर हिलाया।
जीप को नई जगह पार्क करके दोनों आगे पीछे पगडंडी पर उतरने लगे। रुस्तम भाई आगे था और चटवाल उसके पीछे। थोड़ा आगे आने पर चटवाल एकाएक ठिठक गया। पगडंडी उस वक्त ऊंची झाड़ियों की कतार के बीच में से गुजर रही थी। चटवाल के हाथ धीरे से अपनी वर्दी की जेबों सरक गए। रुस्तम भाई, जो इस बात से बेखबर था कि चटवाल पीछे रुक गया था, पगडंडी पर चलता रहा। रुस्तम भाई, एकाएक चटवाल ने धीमे से आवाज लगाई। रुस्तम भाई ठिठका, घूमा, उसने अपने पीछे देखा। उसकी निगाह अपने से दस कदम परे खड़े चटवाल पर पड़ी तो एकाएक उसके नेत्र फैल गए। चटवाल के हाथ में साइलेंसर लगी रिवाल्वर थी जिसका रुख रुस्तम भाई की छाती की तरफ था। क्या क्या वह हकलाया। उस घड़ी वातावरण एकदम स्तब्ध था और उस स्थान पर मरघट का सा सन्नाटा छाया हुआ था। अपने बनाने वाले को याद कर लो, रुस्तम भाई। चटवाल धीरे से बोला। तुम मुझे म मारना चा चाहते हो? यह भी कोई पूछने की बात है। लेकिन क्यों? रुस्तम भाई, तुमने क्या सचमुच ही सोच लिया था कि मैं रोकड़े में तुम्हारे से फिफ्टी फिफ्टी का हिस्सा बंटाऊंगा? तुम सारा माल खुद डकार जाना चाहते हो? यह भी कोई पूछने की बात है। ऐसा करना चाहते हो तो कर लो, मुझे क्यों मारते हो? वाह, मेरे भोले बलम, तुम्हारे जिंदा रहते यह क्या मुमकिन होगा? तुम क्या मुझे सारा रोकड़ा यूं डकार जाने दोगे? जाकर अपने जोड़ीदारों को ना नहीं दोगे कि असल में माल कौन पीट ले गया? रुस्तम भाई, तुम्हारे अलावा कोई मेरे वजूद से भी वाकिफ नहीं, इसलिए तुम्हारा मरना जरूरी है, लेकिन खुदा हाफिज मेरे दोस्त, मैंने सबको तुम्हारे बारे में बता दिया है। रुस्तम भाई जल्दी से बोला। चटवाल ठिठक गया। उसके नेत्र सिकुड़ गए। तुम झूठ बोल रहे हो। फिर वह पुरजोर आवाज में बोला। मैं सच कह रहा हूँ। तुम समझ रहे हो कि यह झूठ बोलने से तुम्हारी जान बच जाएगी। यह झूठ नहीं है। तुम सबको कैसे बता सकते हो? सबसे मिल पाने लायक तो तुम्हारे पास वक्त भी नहीं था। मैंने ठिंगू को बताया था, रामन्ना को? हाँ, उसने आगे बता दिया होगा। चटवाल खामोश हो गया। अब तक तुम्हारे वजूद से सब वाकिफ हो चुके होंगे।
मैं सबको खत्म कर दूंगा। एकाएक वह कहर भरे स्वर में बोला, लेकिन साइलेंसर लगी रिवाल्वर ने तीन बार आग उगली। तीनों गोलियां रुस्तम भाई की छाती से टकराई। रुस्तम भाई त्योराकार झाड़ियों में जाकर गिरा। चटवाल कुछ क्षण यथास्थान खड़ा रहा और रुस्तम भाई के जिस्म में कोई हरकत होने का इंतजार करता रहा। जब ऐसा न हुआ तो वह वापस आकर जीप पर सवार हुआ। उसने जीप को झाड़ियों की ओट में से निकाला, उसका रुख नीचे सड़क की तरफ किया और वहां से रवाना हो गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। दरवाजे पर हौले से दस्तक पड़ी। विमल की तुरंत आंख खुल गई। उसने कलाई पर बंधी घड़ी पर निगाह डाली तो पाया कि बारह बजने को थे। दस्तक फिर पड़ी। वह सोफे पर उठकर बैठ गया और सांस रोक फिर कोई आहट होने की प्रतीक्षा करने लगा। तीसरी बार क्षण भर को काल बैल बजी। तभी बीच के दरवाजे पर मंजुला प्रकट हुई। उसे बोलने को तत्पर पाकर विमल ने अपने होठों पर उंगली रखकर उसे चुप रहने का इशारा किया और लपक कर उसके करीब पहुंचा। उसने उसकी बाह थामी और उसे बेडरूम में ले आया। कौन होगा? मंजुला फुसफुसाई। होगा कोई। विमल भी वैसे ही स्वर में बोला, कोई जवाब मिलता न पाकर चला जाएगा। वैसे ही जैसे पहली बार यूं दस्तक देने वाला चला गया था। क्या पता भंडारी साहब हो। नहीं, हमारा कोई आदमी नहीं हो सकता। मैंने सबको एक खास तरीके से काल बैल बजाने के लिए कहा हुआ है और दरवाजे पर दस्तक देने के लिए मना किया हुआ है। घंटी खास तरीके से नहीं बज रही और दरवाजे पर दस्तक पड़ रही है। काल बैल फिर बजी। उसके साथ ही इस बार दरवाजे पर दस्तक भी पड़ी। कौन होगा? मंजुला व्याकुल भाव से बोली। कोई तुम्हारा वाकिफकार तो नहीं आने वाला था यहाँ? नहीं नहीं, वह हड़बड़ाकर बोली, इतनी रात गए यहाँ आने वाला मेरा कोई वाकिफकार नहीं हो सकता। लेकिन मन ही मन वह दीपक मेहरा के बारे में सोच रही थी। कहीं वही तो फिर नहीं आ गया था। अगर बाहर दीपक मेहरा था उसने सोचा तो उसका निराश होकर चला जाना ही श्रेयस्कर था। कहीं पुलिस न आई हो। एकाएक वह बोली। पुलिस? विमल सकपकाया। यहाँ इतना रुपया जो मौजूद है, पुलिस को क्या पता इस रुपए का? शायद चल गया हो किसी तरीके से।
अव्वल तो यह मुमकिन नहीं, चल गया हो तो पुलिस क्या ऐसे आती है? अगर बाहर पुलिस वाले होते तो अभी तक तो उन्होंने दरवाजा पीट पीट कर सारा इलाका इकट्ठा कर लिया होता। दरवाजा तोड़ भी डाला होता तो कोई बड़ी बात नहीं होती। लेकिन फिलहाल चुप रहो। मंजुला चुप हो गई। वह कुछ क्षण व्याकुल भाव से पहलू बदलती रही, फिर वह विमल के साथ सट गई। उसे एतराज करता न पाकर वह और भी कसकर उसके साथ लग गई। उसकी गर्म गर्म सांसें विमल की गर्दन फूंकने लगी तो विमल की तवज्जो उसकी तरफ गई। उसने बड़ी दृढ़ता से उसे अपने से अलग किया और उसे वापस उसके पलंग पर धकेल दिया। मैं खौफ से मरी जा रही हूँ, वह शिकायत भरे स्वर में बोली। और तुम हो कि मुझे तसल्ली नहीं दे सकते, जरा सहारा नहीं दे सकते। तुम खामोश। कैसे कठोर हो तुम। तुम तो अगर खामोश नहीं रह सकती हो तो भगवान के लिए धीरे बोलो। जानते हो क्या? लोग मुझ पर जान छिड़कते हैं, मेरी एक निगाह के लिए तरसते हैं। जरूर छिड़कते होंगे, जरूर तरसते होंगे। और तुम हो कि मैं भी छिड़कूंगा, मैं भी तरसूंगा। कब? वह आशापूर्ण स्वर में बोली। सन 2001 में। तब 21वीं सदी शुरू जाएगी। ऐसा इनकलाबी कदम मैं 21वीं सदी में ही उठा सकता हूँ। राजीव भैया भी तो यही चाहते थे कि तुम मेरा मजाक उड़ा रहे हो। वह तुनक कर बोली। विमल खामोश रहा। अगर तुम विश्वामित्र हो तो समझ लो कि मैं भी मेनका हूँ। मैं तुम्हारी तपस्या भंग करके रहूंगी। मैं कोई तपस्या नहीं कर रहा। जानबूझकर मेरा तिरस्कार तो कर रहे हो? विमल ने उत्तर न दिया। उसका सारा ध्यान दरवाजे की तरफ था। जानते हो तिरस्कार से औरत क्या बन जाती है? क्या बन जाती है? जहरीली नागिन। तो मैंने तुम्हें डस लिया तो अभी बहुत वक्त पड़ा है। लेकिन लगता है जो आया था वो चला गया है। अब जाकर सो जाओ। विमल दरवाजे के बाहर निकलने लगा तो मंजुला ने उसकी बाह थाम ली। विमल ने उसे जबरन वापस पलंग पर धकेल दिया और बाहर आ गया। इस बार उसने बीच का दरवाजा बाहर से बंद कर दिया। बाकी की रात एक ही बात हथौड़े की तरह उसके जेहन में बजती रही, कौन था जो दरवाजे पर दस्तक देता रहा था और घंटी बजाता रहा था।
कई बार दस्तक देने और घंटी बजाने पर भीतर से जवाब न मिला तो इंस्पेक्टर चटवाल को मायूसी तो हुई लेकिन हैरानी न हुई। वस्तुत वह दरवाज़ा न खुलने की ही अपेक्षा कर रहा था। अलबत्ता दरवाज़ा खुल जाता तो उसका काम आसान हो जाता। दरवाज़ा जोरों से पीट पीट कर और शोर मचा मचा कर तो वह उसे खुलवा नहीं सकता था। वह ऐसा करता तो सारा पड़ोस वहां इकट्ठा हो जाता। फिर उसके लिए भीतर मौजूद लोगों को शूट करके माल हथिया लेना संभव न रह जाता। उनको शूट करके स्थायी रूप से उनका मुंह बंद किए बिना वह माल हथिया नहीं सकता था। उस घड़ी उसने ठंडे ठंडे वापस लौट जाना ही मुनासिब समझा। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। उस्ताद। भीम का एक साथी बोला, यह पुलिसिया इधर काहे को आएला है? अबे, होगी कोई वजह। भीम डपट कर बोला। उस्ताद, वह उसी इमारत में घुसेला है जिसमें। तो फिर क्या हुआ? सोलह फ्लैट है उस इमारत में। कहीं किसी केस की तफ्तीश में आया होगा। केस की तफ्तीश में? आधी रात को? तो क्या हुआ? पुलिस वालों के लिए दिन क्या, रात क्या? वो तो बराबर बोला, बाप, लेकिन वो अकेला आएला है तो? केस पकड़ने के वास्ते आधी रात को कोई पुलिसिया अकेला काको आएगा? अकेले पुलिसिए को तो लोग बाग काट पीट कर फ्लश में डाल देते हैं। तो फिर यहाँ किसी यार दोस्त से मिलने आया होगा। बाप, आधी रात को। साला। हलकट। एकाएक भीम फट पड़ा, बातें ठोके जा रहा है। जाकर देख के नहीं आ सकता कि वो पुलिसिया किधर गएला है। अब्बी का अब्बी देखता है, बाप। उसका साथी सड़क पार करके चुपचाप इमारत में दाखिल हो गया। वह लगभग उल्टे पाव वापस लौटा। बाप उसने खबर दी, वो तो अपने वाले फ्लैट के दरवाजे पर ही खड़ेला है। हो गया काम। भीम निराश स्वर में बोला, फिर गया पानी सारी मेहनत पर। अब अक्खा रोकड़ा तो पुलिस वालों के हाथ। बाप, अब क्या है? वो वापस आएला है। भीम ने इमारत की तरफ निगाह उठाई। उसने इंस्पेक्टर चटवाल को जीप में सवार होते देखा। खाली हाथ। उसकी जान में जान आई। यानी कि रोकड़े वाले सूटकेस अभी भी फ्लैट में ही थे। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। अगर मैं भंडारी को कह दूं तो?
विमल और मंजुला तभी ब्रेकफास्ट करके हटे थे, जबकि मंजुला पर पिछली रात वाला जुनून फिर से हावी होने लगा था। क्या कह दो, विमल बोला, कि तुमने यहाँ तन्हाई का फायदा उठाकर मेरे साथ जबरदस्ती करने की कोशिश की थी। कह देना। विमल लापरवाही से बोला, भंडारी तुम्हारा खून कर देगा। ऐसा सूरमा नहीं है वो। मेरे कहे बन जोर जाएगा। नहीं बनेगा। खून खराबे में पड़कर वो पौन करोड़ रुपए के अपने हिस्से का रिस्क नहीं लेने वाला। मेरे कहे वह कुछ भी करने को आमादा हो जाएगा। वो ऐसा करेगा तो मूर्ख होगा। अपनी जान और माल दोनों से हाथ धो बैठेगा। यानी कि तुम उसे मार डालोगे? खामखा नहीं। लेकिन अगर वो मुझे मारने की कोशिश करेगा तो यकीनन। वह खामोश हो गई। और फिर मुझे यकीन है कि जब तुम उसे जोर जबरदस्ती वाली बात कहोगी तो वह यही कहेगा कि विमल जानबूझकर ठिठक गया। क्या कहेगा? मंजुला उत्सुक भाव से बोली। कहेगा कि भाई, जोर जबरदस्ती की क्या जरूरत थी? मंजुला का चेहरा कानों तक लाल हो गया। तुम बार बार मेरा अपमान कर रहे हो, वह गुस्से से बोली। विमल शांति से, अव्वल तो मैं ऐसा कुछ कर नहीं रहा, बोला कर रहा हूं तो इसके लिए तुम खुद जिम्मेदार हो। लेकिन तुम पहले मेरी बात सुनो। देखो, अभी चौदह दिन और हमने इस फ्लैट में यूं ही अकेले रहना है। मेरी दरखास्त है कि तुम खुद चैन से रहो और मुझे चैन से रहने दो। जो तुम चाहती हो वो नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? नपुंसक हो? स्टूपिड। तो फिर क्यों नहीं हो सकता? तुम बात को यूं समझो कि मेरी मेरी बीवी मर गई है, मेरी ऐसी ब्याहता बीवी मर गई है जिसे मैं दिलोजान से चाहता या और मैं उसे अभी अभी श्मशान घाट पर आग के हवाले करके वापस लौटा हूँ। अब तुम मुझे बताओ कि ऐसे में वो सब मुमकिन है जो तुम्हारे जेहन में है? तुम्हारी बीवी मर गई है? हाँ। फिर तो तुम्हें मेरी और भी ज्यादा जरूरत है, और वह फिर उस पर ढेर हो गई। दाता। विमल उसे परे धकेलता हुआ उठ खड़ा हुआ। मैंने तुम्हारे जैसा कठोर मर्द नहीं देखा, वह रुआंसे स्वर बोली। और मैंने तुम्हारे जैसी छिनाल औरत नहीं देखी।
मंजुला का चेहरा लाल भभूका हो गया। उसकी आंखों से शोले बरसने लगे। फिर वह पांव पटकती वहां से चली गई और जाकर बेडरूम में बंद हो गई। विमल ने चैन की सांस ली। वह अपना पाइप तैयार करने लगा। उस बार पाइप भरने में उसके पाउच का सारा तंबाकू खत्म हो गया। दो घंटे यूं ही खामोशी में गुजरे। उस दौरान मंजुला ने एक बार भी उसके करीब आने की कोशिश नहीं की। विमल इसी नतीजे पर पहुंचा कि उसे अक्ल आ गई थी। फिर एकाएक बाथरूम से नलका चलने की आवाज आने लगी। पंद्रह बीस मिनट तक यही सिलसिला रहा। फिर बाथरूम से आवाजें आनी बंद हो गई और खामोशी छा गई। दस मिनट की खामोशी के बाद एकाएक मंजुला की आवाज आई। सुनो। क्या है? विमल बोला। जरा यहां आओ। क्या है? अरे आओ तो। विमल सोफे से उठा और बेडरूम के दरवाजे की तरफ बढ़ा। उसने बेडरूम का दरवाजा खोला। वह भीतर कदम रखने ही लगा था कि थमक कर खड़ा हो गया। वह अपलक सामने देखने लगा। सद्यः स्नाता मंजुला नग्नावस्था में पलंग पर खड़ी थी। उसके बाल खुले थे और कृत्रिम प्रकाश में रेशम की तरह चमक रहे थे। उसके बालों में और चेहरे पर पानी की नन्ही नन्ही बूंदें मोतियों की तरह चमक रही थी। नहाने के बाद खूब रगड़ रगड़ कर पोछे हुए उसके पुष्ट शरीर पर से ट्यूब लाइट का कृत्रिम प्रकाश शीशे की तरह प्रतिबिंबित हो रहा था। उसकी तनी हुई कठोर छातियां एक चैलेंज की तरह विमल की तरफ उठी हुई थी। उसके पेट पर गोल गोल लहरें उठती मालूम हो रही थी और जांघें मछली की तरह फड़क रही थी। विमल को मुंह बाएं अपनी तरफ देखता पाकर उसके होठों पर एक विदुपूर्ण मुस्कराहट आई। उसके होंठ बड़े चित्ताकर्षक भाव से आधे खुले तो उनके पीछे से उसके सुडौल सफेद दांत मोतियों की तरह चमके। फिर एकाएक वह अपने पंजों पर खड़ी हो गई और उसने अपने दोनों हाथ अपने सिर से ऊपर उठाकर एक तौबाशिकन अंगड़ाई ली। कैसी लग रही हूँ? वह मादक स्वर में बोली। शानदार। विमल के मुंह से निकला लाजवाब। दिलफरेब। करिश्मासाज। मैं किसकी हूँ? पहले का पता नहीं, अब मेरी। तो अपनी चीज अपने काबू में क्यों नहीं करते हो?
अभी करता हूँ। जरा बाहर का दरवाज़ा चेक कर आऊँ कि ठीक तरह से बंद है कि नहीं। जल्दी आना। बस गया और आया। विमल फ्लैट से बाहर निकला। लड़की की निडर हरकतें बढ़ती ही जा रही थी और लग रहा था कि अगर उसे कोई काबू कर सकता था तो भंडारी ही कर सकता था। भंडारी से संपर्क का कोई साधन उसके पास नहीं था, लेकिन मराठा में वह तुकाराम को फोन कर सकता था। पब्लिक टेलीफोन वहां से कोई आधा किलोमीटर दूर एक टी स्टॉल में लगा हुआ था। पब्लिक टेलीफोन उसने खराब पाया। कोई और टेलीफोन तलाश करने में उसे वक्त लग सकता था और अब उसे महसूस हो रहा था कि वह अपने पीछे फ्लैट का दरवाज़ा खुला छोड़ आया था जो कि ठीक नहीं था। फोन करने का ख्याल उसने छोड़ दिया। उसने अपने पाइप के लिए तंबाकू का एक पैकेट खरीदा और वापस लौटा। मंजुला फ्लैट में मरी पड़ी थी। विमल हक्का बक्का सा बेडरूम की चौखट पर खड़ा सामने का हौलनाक नजारा देखता रहा। वह तब भी संपूर्ण नग्नावस्था में थी और पलंग पर चित्त पड़ी थी। दीवार पर से दोनों तलवारें गायब थी। एक जमीन पर दरवाजे के करीब पड़ी थी और दूसरी मंजुला की छाती में इस प्रकार धंसी हुई थी कि वह अपने स्थान से हिल भी नहीं सकती थी। तलवार उसकी छाती में से गुजरकर पलंग की मैट्रेस को भेदती हुई उसकी लकड़ी की सतह में दाखिल हो गई थी। ऐसा किसी बहुत शक्तिशाली आदमी के बहुत शक्तिशाली वार से ही संभव हो सकता था। सारा पलंग खून से सराबोर था। मंजुला की ऐंठी हुई बाहें उसके पहलू में दाएं बाएं फैली हुई थी। उसकी टांगें फिरी हुई थी और उसकी पथराई हुई आंखें पंखे की तरफ उठी हुई थी। फिर उसकी तवज्जो बेडरूम के उस दरवाजे की तरफ गई जो कि बालकनी में खुलता था। वह दरवाज़ा, जो हमेशा बंद रहता था, उस वक्त खुला था। उसने दरवाजे के पास जाकर बालकनी से बाहर झांका। उसके पहलू से गुजरते फायर एस्केप की गोल सीढ़ियों पर ऊपर नीचे निगाह दौड़ाई। कहीं कुछ नहीं, कहीं कोई नहीं, कहीं आहट तक नहीं। पिछली रात का रहस्यमय आगंतुक जो दरवाजा खटखटाता रहा था और घंटी बजाता रहा था, उसे फिर याद आने लगा। वह बालकनी के दरवाजे से हटा। अब वहां ठहरना उसके लिए निहायत खतरनाक साबित हो सकता था। मंजुला की लाश के साथ उसका वहां पाया जाना उसके लिए भारी समस्या बन सकता था। वह बाहर की ओर बढ़ा। ड्राइंग रूम में कदम रखते ही एकाएक वह थमक कर खड़ा हो गया।
दो पुलिसिए फ्लैट में कदम रख रहे थे। उनमें से एक कोई ताज़ा भर्ती हुआ सब इंस्पेक्टर था तथा दूसरा एक भारी तोंद वाला थुलथुल सा हवलदार। सब इंस्पेक्टर की वर्दी की बेल्ट में लगे होल्स्टर में एक रिवाल्वर शोभायमान थी। शुक्र है आप आ गए। उन दोनों में से किसी के मुंह भी खोल पाने से पहले विमल बोल पड़ा। युवा सब इंस्पेक्टर सकपकाया। बहुत फुर्ती दिखाई आप लोगों ने। विमल अपनी कलाई घड़ी पर निगाह डालता हुआ बोला, अभी तो पाँच मिनट भी नहीं हुए मुझे फोन किए हुए। फोन आपने किया था? सब इंस्पेक्टर उसे घूरता हुआ बोला। घूर उसे हवलदार भी रहा था, लेकिन उसके चेहरे पर संदेह के स्थान पर उलझन के भाव थे। हाँ, विमल बोला। सब इंस्पेक्टर के सवाल ने इस बात की तस्दीक कर दी थी कि उसका अंदाजा सही था। जो कोई भी उसके पीछे वहां आया था, उसने न केवल मंजुला की हत्या की थी बल्कि मंजुला की हत्या के इल्जाम में उसे फंसाने के लिए पुलिस को फोन भी कर दिया था। फोन पर आपने अपना नाम क्यों नहीं बताया था? मैं बता ही रहा था, विमल बोला कि लाइन कट गई थी। फोन दोबारा किया होता? मैंने पब्लिक टेलीफोन से फोन किया था। मेरे पास दोबारा फोन करने के लिए और अठन्नी नहीं थी। पुलिस का एक सौ नंबर डायल करने के लिए कॉमन बॉक्स अठन्नी नहीं डालनी पड़ती। मुझे नहीं मालूम था। हुआ क्या है? मैं अपने पाइप के लिए तंबाकू लेने विमल ने तब भी हाथ में थमा तंबाकू का पैकेट सब इंस्पेक्टर को दिखाया थोड़ी देर के लिए बाहर गया था। वापस लौटा तो मैंने अपनी बीवी को मरा पड़ा पाया। दोनों पुलिसिए उचक कर खुले दरवाजे में से बेडरूम में झांकने लगे। यह आपकी बीवी है? सब इंस्पेक्टर बोला। हाँ, विमल बोला। यह नन, इसने कपड़े क्यों नहीं पहने हुए? मैं इसे बाथरूम में नहाती छोड़कर गया था। मेरे पीछे यह नहाकर बाथरूम से निकली होगी कि तभी। विमल ने जानबूझकर वाक्य अधूरा छोड़ दिया। यह तलवार हमलावर अपने साथ लाया था? नहीं। दो तलवारें यहाँ बेडरूम की दीवार पर क्रॉस की सूरत में लगी हुई थी, सजावट के लिए। हत्यारे ने वही तलवारें दीवार से उतार ली थी। दोनों क्यों?
शायद वह मेरा भी कत्ल करना चाहता था, लेकिन बाद में उसने अपना इरादा बदल दिया था और दूसरी तलवार यहाँ फर्श पर दरवाजे के पास फेंक कर भाग गया था। यहाँ से कुछ चोरी तो नहीं गया? नहीं। कैसे मालूम? जी। आप यहाँ आए, आपने अपनी बीवी को मरा पड़ा पाया, आप उल्टे पाव वापस पब्लिक टेलीफोन से पुलिस को फोन करने चले गए। अभी हमारे आगे आगे ही आप यहाँ वापस लौटे होंगे। आपने यह कब को देख लिया कि यहाँ से कुछ चोरी नहीं हुआ? मेरा मतलब है कि मुझे उम्मीद नहीं कि यहाँ से कुछ चोरी गया हो। चुराने लायक यहाँ कुछ है ही नहीं। ज्वेलरी वगैरह तो हम बैंक के लाकर में रखते हैं। आई सी। अधेड़ हवलदार अभी भी बड़े उलझनपूर्ण भाव से विमल को देख रहा था और बार बार बेचैनी से पहलू बदल रहा था। विमल भी उसी से फिक्रमंद था। सब इंस्पेक्टर को तो वह बाखूबी हैंडल कर रहा था। आप देखिए कुछ चोरी तो नहीं गया। सब इंस्पेक्टर बोला। विमल ने किचन, बाथरूम, ड्राइंग रूम और बेडरूम में इधर उधर निगाहबीनी करने का बहाना किया। कुछ चोरी नहीं गया। फिर उसने घोषणा की। ये जो दो दरवाजे बंद है, सब इंस्पेक्टर बोला, इन्हें तो आपने खोला नहीं। उधर तो आपने देखा नहीं। उन दो दरवाजों वाले कमरे हमारे अधिकार में नहीं है। विमल बोला, क्या मतलब? यह फ्लैट मेरे एक दोस्त का है, जो विदेश गया हुआ है। उन दो कमरों में वह अपना सारा सामान बंद करके गया हुआ है। हमारे इस्तेमाल के लिए इतना ही हिस्सा है। ओ, आप यहाँ दो ही जने रहे हैं? जी हाँ। बाल बच्चे? कोई नहीं। आपने वह वार्डरोब नहीं खोली? विमल ने देखा सब इंस्पेक्टर बेडरूम की उस वार्डरोब की तरफ इशारा कर रहा था जिसमें नोटों से भरे चार सूटकेस बंद थे। क्या वो आपके अधिकार में नहीं है? तो हमारे अधिकार में, लेकिन लेकिन क्या? उसमें चोरी जाने लायक कुछ नहीं है। क्यों? कपड़े तो होंगे। कपड़े कौन चुराएगा जनाब? आजकल के चोरों के ईमान का कुछ पता नहीं लगता, वह बहुत मामूली बात पर दिख सकता है। कुछ और हाथ न लगता पाकर क्या पता चोर आपके सारे कपड़े ही बटोर कर चल दिया हो।
जनाब, मैं कहता हूँ वहाँ चोरी लायक कुछ नहीं है। वहाँ जो कपड़े हैं, वो निहायत मामूली हैं। फिर भी देखिए। लेकिन, अरे, देखिए तो। यह भी कोई हुज्जत करने लायक बात है। विमल पशोपेश में पड़ गया। वार्डरोब खोलने पर। सब इंस्पेक्टर भीतर पड़े एक ही तरह के नए नकोर चार सूटकेसों को खोलने का आग्रह कर सकता था। खोलिए वार्डरोब। वाहे गुरु सच्चे पातशाह। विमल होठोर में बुदबुदाता हुआ वार्डरोब की तरफ़ बढ़ा तू मेरा राखा सबनी थांगी। उसने वार्डरोब का दरवाज़ा खोला। भीतर उसे सूटकेस दिखाई न दिए। घबराकर उसने वार्डरोब के दरवाजे के दोनों पट पूरे खोल दिए। चारों सूटकेस वहाँ से गायब थे। क्या हुआ? सब इंस्पेक्टर उसके करीब पहुँचा और उसके साथ वार्डरोब में झांकता हुआ उत्सुक भाव से बोला, कोई चीज़ गायब है। जी नहीं। विमल बोला। तो फिर वार्डरोब खोलते ही आप चौंके क्यों थे? मैं तो नहीं चौंका। आप न सिर्फ़ चौंके थे बल्कि घबरा भी गए थे। जनाब, आपको वहम हुआ है। यहाँ से कोई चीज़ गायब नहीं है। जी नहीं। लेकिन जब आप साहब, सब इंस्पेक्टर ठिठका। वह अपने हवलदार की तरफ़ घूमा। उसने हवलदार के चेहरे पर उत्कंठा के ऐसे भाव पाए जैसे उसके प्राण निकलने वाले हों। वह फटी फटी आँखों से विमल को देख रहा था। क्या है? सब इंस्पेक्टर हतप्रभ स्वर में बोला, क्या हुआ? साहब, यह यह उसकी एक कांपती हुई उंगली विमल की ओर उठी। क्या यह? अरे, कुछ बोलेगा भी? यह हवलदार फट पड़ा सोहल है। सब इंस्पेक्टर की प्रतिक्रिया देखने में विमल ने वक्त जाया नहीं किया। उसने सब इंस्पेक्टर को बाह से पकड़ा और पूरी शक्ति से उसे हवलदार पर धकेल दिया। दोनों एक दूसरे से उलझते भरभरा कर बेडरूम के फर्श पर गिरे तो विमल ने उनके ऊपर से दरवाजे की ओर छलांग लगा दी। एक ही छलांग में वह दरवाज़ा पार कर गया। उसके दरवाजे को बंद करके बाहर से चिटकनी लगा दी। उसके हिप्पी परिधान, नकली दांत, कांटैक्ट लेंस वगैरह समेत उसका कैनवस का एक बैग ड्राइंग रूम में सेंटर टेबल के नीचे पड़ा था। उसने उसे कब्जाया और बाहर को भागा। तभी एक फायर हुआ। गोली बेडरूम के लकड़ी के दरवाजे को भेदती हुई निकली और उसके बहुत करीब से गुजरी।
साथ ही दरवाजे पर चोटें पड़ने लगी। तूफानी रफ्तार से वह फ्लैट से बाहर निकला। दोबारा फायर हुआ, लेकिन इस बार वह यह न जान सका कि गोली कहाँ गई। उसने मुख्य द्वार को भी बाहर से बंद कर दिया और नीचे भागा। सीढ़ियां तय कर चुकने के बाद उसने भागना बंद कर दिया। भीतर बंद पुलिसियों को किसी भी क्षण ख्याल आ सकता था कि फ्लैट से बाहर बालकनी और फायर एस्केप के रास्ते भी निकला जा सकता था, इसलिए उसका फौरन वहां से कूच कर जाना निहायत जरूरी था। यह देखकर उसे सख्त हैरानी हुई कि नीचे पुलिस की एक नहीं दो जीपें खड़ी थी। एक जीप एकदम खाली थी, लेकिन दूसरे के स्टीयरिंग के पीछे एक उंगता सा पुलिसिया बैठा था। ऊपर दरवाजा पीटे जाने की आवाज सड़क पर नहीं पहुंच रही थी। वह ड्राइवर वाली जीप के करीब पहुंचा। आपको वह ड्राइविंग सीट पर बैठे पुलिसिए से बड़े सहज भाव से संबोधित हुआ, आपके सब इंस्पेक्टर साहब ऊपर बुला रहे हैं। क्यों? पुलिसिया उसे घूरता हुआ बोला। मुझे क्या पता, तुम उस फ्लैट में रहते हो जिसकी बाबत हमें फोन आया था। मुझे नहीं मालूम तुम्हें किस फ्लैट की बाबत फोन आया था। मैं तो तीसरे माले पर रहता हूँ। सीढ़ियां उतर रहा था तो एक सब इंस्पेक्टर साहब एक फ्लैट से निकले और कहने लगे कि नीचे जीप में हमारा आदमी बैठा है, उसे कहो कि ऊपर आए। मैंने मैसेज दे दिया है और मुझे कुछ नहीं मालूम। और विमल आगे बढ़ चला। दस कदम चलने पर उसने घूमकर देखा तो पाया कि पुलिसिया जीप से निकलकर इमारत में दाखिल हो रहा था। वह वापस लौटा। वह दूसरी जीप के करीब पहुंचा। तब तक पुलिसिया निगाहों से ओझल हो चुका था। उसने देखा जीप की चाबियां इग्निशन में लटक रही थी। वह जीप में सवार हो गया। उसने इग्निशन ऑन किया और जीप आगे बढ़ा दी। किसी ने उसे रोका नहीं, किसी ने उसे टोका नहीं। धन्य करतार, उसके मुंह से निकला। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। एक पब्लिक टेलीफोन से विमल ने कोलीवाड़े के होटल मराठा में टेलीफोन किया। जीप उसने फ्लैट से दो मील परे ही छोड़ दी थी। फिर एक पब्लिक टॉयलेट में जाकर उसने फिर से अपना हिप्पी लिबास पहना था और अब वह तुकाराम से संपर्क करने की कोशिश कर रहा था।
दूसरी ओर फोन उठाया गया तो उसने होटल के मालिक सलाउद्दीन से बात करने की इच्छा व्यक्त की। सलाउद्दीन लाइन पर आया तो उसने उससे तुकाराम की बाबत पूछा। वो यहाँ नहीं है। सलाउद्दीन बोला। उसके बात करने के ढंग से लग रहा था कि वह विमल के बिना बताए ही समझ गया था कि कौन बोल रहा था। कहाँ गया? विमल बोला। वर्सोवा। मछुआरों की बस्ती में। कहता था कि बस्ती में वह कहाँ होगा, तुम्हें मालूम है। वर्सोवा कैसे पहुँच गया? उसे तो तुम्हारे यहाँ होना चाहिए। होना चाहिए था, लेकिन नहीं है। क्यों? उसकी टांग टूट गई है। मेरे पास ग्राउंड फ्लोर पर कोई कमरा नहीं है। तुम्हें मालूम ही है मेरे होटल में ग्राउंड फ्लोर पर रिसेप्शन, ऑफिस, किचन और डाइनिंग हॉल के अलावा कुछ नहीं है। ऊपर उसे दिक्कत होती इसलिए वह वर्सोवा चला गया है। टांग कैसे टट गई उसकी? सीढ़ियों से फिसल गया। ओ, कोई फिक्र की बात तो नहीं? नहीं, कतई नहीं। वाले कहाँ है? उसी के साथ। वर्सोवा में। ठीक है, शुक्रिया। वर्सोवा की मछुआरों की बस्ती में तुकाराम का ठिकाना विमल को मालूम था। वह वो जगह थी जहां से बखिया के सिपहसालार मैक्सवेल परेरा ने तुकाराम और उसके बाकी बचे एक भाई देवाराम को गिरफ्तार किया था। एक टैक्सी में सवार होकर विमल पहले वर्सोवा और फिर पैदल उस मकान तक पहुंचा जिसमें तुकाराम मौजूद था। तुकाराम उसे वहां आया देखकर सख्त हैरान हुआ। वाले कहाँ है? विमल ने पूछा। कहीं गया है। तुकाराम बोला। तू यहाँ कैसे पहुंच गया? टांग कैसे तोड़ ली? उसे छोड़, अपनी बता। फ्लैट से क्यों निकला? विमल ने वजह बताई। ओ, सारी बात सुन चुकने के बाद तुकाराम के मुंह से यूं आ निकली जैसे पिचक गए गुब्बारे में से गैस निकली हो। मैं भी बाल बाल बचा हूँ। विमल बोला, वहां दो की बीस पुलिस भी पहुंच सकते थे। मेरी किस्मत अच्छी थी जो नहीं पहुंचे। ये सब हो कैसे गया? कई बातें मुमकिन है। विमल बोला, पहले तो मैंने यही सोचा था कि लड़की से किसी की कोई रंजिश थी, कोई अदावत थी। शायद कातिल उसके प्यार में खता खाया हुआ उसका कोई यार था जो फ्लैट पर यही घात लगाए बैठा था कि कब मैं वहां से निकलूं और कब वह पीछे अकेली रह गई मंजुला तक पहुंचे। लेकिन जब मैंने नोटों से भरे सूटकेस गायब पाए तो मेरा ख्याल बदल गया।
क्यों? नोट क्या कातिल को काटते थे? नहीं। लेकिन उसे नोटों की वहाँ मौजूदगी की खबर नहीं हो सकती थी। मैं सिर्फ दस मिनट फ्लैट से बाहर रहा था। इतने थोड़े वक्फे में उसने आकर मंजुला का खून भी कर दिया, फ्लैट की तलाशी लेकर माल भी बरामद कर लिया, माल से भरे चार सूटकेसों को वहाँ से मूव भी कर दिया, फिर मुझे फंसाने के लिए जाकर पुलिस को फोन भी कर दिया। यह सब दस मिनट में नहीं हो सकता। जिस किसी ने भी यह काम किया किया तो दस मिनट में ही। दुरुस्त। लेकिन ज्यादा वक्त खाने वाला काम फ्लैट की तलाशी थी। अगर कातिल कोई ऐसा आदमी हो जिसे फ्लैट माल की मौजूदगी की पहले से खबर हो तो ये सारे काम दस मिनट से कहीं कम वक्त में हो सकते हैं। तेरा इशारा हमारे ही साथियों में से किसी की तरफ है? है भी और नहीं भी। मतलब? यह करतूत भंडारी, रुस्तम भाई, अकबर, जयरथ और रामन्ना में से किसी की हो सकती है। मंजुला का कत्ल उनमें से किसी ने किसी अदावत की वजह से नहीं बल्कि इसलिए किया हो सकता है कि वह उसके रास्ते में रुकावट बन रही थी। लेकिन एक बात है जो कहती है कि यह करतूत हमारे साथियों में से किसी की नहीं हो सकती। क्या? हमारा हर साथी मेरी असलियत से वाकिफ है। अगर उसने पुलिस को फोन करके मुझे फंसाना होता तो पुलिस को यह भी बताया होता कि मैं कौन था। फिर उस फ्लैट में से सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल की गिरफ्तारी के लिए वहां दो नहीं, दो सौ पुलिसिए पहुंचे होते। यह उसकी चालाकी भी हो सकती है। वह समझता होगा कि अगर उसने सोहल का नाम लिया तो हम फौरन समझ जाएंगे कि करतूत हमारे ही किसी साथी की है। हो सकता है। तभी तो मैंने कहा कि हत्यारा हमारे साथियों में से कोई हो भी सकता और नहीं भी हो सकता। हूँ। अब तुम यह बताओ कि ऐसा चालाक, ऐसी बारीक बात सोच सकने लायक कौन है हमारे साथियों में से? भंडारी, रुस्तम भाई, अकबर, जयरथ या रामन्ना? भंडारी तो नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि लड़की उसकी माशूक थी। छह करोड़ की रकम के लिए आदमी अपनी सगी माँ का गला काट सकता है, वह तो सिर्फ माशूक थी। वह फ्लैट भंडारी के अधिकार में है, अड़ोस पड़ोस से पूछताछ से यह बात खुल सकती है। फिर पुलिस को उसके और मंजुला के रिश्ते की भी खबर लग सकती है, जो कि उसे तगड़ी पुलिस इंक्वायरी का शिकार बना सकती है। यह बात भंडारी भला क्यों चाहेगा?
उसने एक रखैल रखी हुई थी, यह बात सिर्फ उसके चरित्र पर लांछन लगा सकती थी। जब जेब छह करोड़ की रकम से गर्म हो चुकी हो तो चरित्र पर लांछन की भला क्या परवाह होगी उसे। भंडारी का काम लड़की का कत्ल किए बिना भी चल सकता था। उसने यह रिस्क नहीं लेना चाहा होगा। यह भी हो सकता है कि ऐन मौके पर लड़की ने कोई समस्या खड़ी कर दी हो जिसकी वजह से भंडारी के लिए उसका काम तमाम करना जरूरी हो गया हो। तुकाराम चुप रहा। अगर भंडारी न हो विमल बोला तो फिर किसकी करतूत हो सकती है ये? फिर तो यह करतूत रुस्तम भाई की ही हो सकती है, क्योंकि अकबर, जयरथ और रामन्ना तो मेरे मुरीद हैं। वे तीनों लड़के मेरे से बाहर नहीं जा सकते। वे मेरे साथ ऐसी दगाबाजी नहीं कर सकते। मुझे उन पर पूरा विश्वास है। जहां पूरा विश्वास स्थापित हो वहीं विश्वासघात की सबसे ज्यादा गुंजाइश होती है। तुकाराम चुप रहा। फिर भी गद्दार साथी के तौर पर मुझे रुस्तम भाई ज्यादा पसंद है। वो कहाँ पाया जाना है? अंधेरी में। मेरा मतलब है अंधेरी के अलावा, अपने ऑफिस के अलावा। अपने ऑफिस में वह चौबीस घंटे तो नहीं रहता होगा। उसके घर का पता तो तुकाराम खेदपूर्ण स्वर में बोला, मुझे मालूम नहीं। ओ, लेकिन उसके ऑफिस में बहुत लोग जानते होंगे। ठीक है, मैं मालूम कर लूंगा। अब भंडारी का पता बोलो। तुकाराम ने उसे भाईखला का एक पता बताया। और वे तीनों छोकरे कहाँ पाए जाते हैं? उनके बारे में मुझे कतई कुछ नहीं पता। कमाल है। तुकाराम खामोश रहा। तुम उनको ढूंढते थे तो कहाँ ढूंढते थे? कमाठीपुरे में। वहां एक ईरानी का रेस्टोरेंट है। वहीं। वह रेस्टोरेंट है, उनका घर तो नहीं। वहां वे चौबीस घंटे थोड़े ही बैठे रहते होंगे। मुझे तो वे हमेशा ही वहां मिल जाते थे। वागले के साथ भी हमेशा यही हुआ था। उनका कोई और पता ठिकाना नहीं मालूम, तुकाराम ने इनकार में सिर हिलाया। वे काम धाम कुछ नहीं करते थे। जयरथ तो फॉल्स सीलिंग बनाने वाला कारीगर था और जब मिलता था तो यही काम करता था। अकबर कुछ करता है तो मुझे उसकी खबर नहीं। और रामन्ना? वो किराए की टैक्सी चलाता था। कोई पक्का अड्डा तो होगा उसका।
फारस रोड का टैक्सी स्टैंड उसका पक्का अड्डा था। तुम्हारा मतलब है अब वो टैक्सी नहीं चलाता होगा। अब काहे को चलाएगा वो टैक्सी? और चंद दिनों में वह पिचहत्तर लाख की रकम का मालिक नहीं बनने वाला। ठीक है। मैं कोशिश करता हूँ इन लोगों को तलाश करने की और तलाश करके टटोलने की। यह काम तू करेगा? और कौन करेगा? तुम्हारी टांग टूटी हुई है। वागले पता नहीं कहाँ है और कब लौटेगा। और अपनी देखभाल के लिए तुम्हें उसकी जरूरत भी है। तेरा मुंबई में यूं सरेआम घूमना मुनासिब होगा? मुनासिब तो नहीं होगा, लेकिन यह जरूरी भी तो बहुत है। हमने अपने साथियों को टटोलने में देर की तो रोकड़ा कहीं का कहीं पहुंच जाएगा। मुझे तो तेरी फिक्र लग रही है। फिक्र की कोई बात नहीं, होना वही है जिसमें वाहे गुरु की मर्जी है। जो तुध भावे नानका सोई भली कार। फिर भी सावधान रहना बेटा। विमल ने सहमति में सिर हिलाया। और यह रख ले। विमल ने देखा तुकाराम उसकी तरफ एक रिवाल्वर बढ़ा रहा था। विमल ने रिवाल्वर लेकर अपने बैग में रख ली। एक बात मुझे बहुत हैरान कर रही है, विमल बोला। क्या? बांद्रा के फ्लैट वाली इमारत के सामने एक पुलिस की जीप खड़ी थी। उस पर वो दोनों पुलिसिए वहां पहुंचे होंगे न जो कि। नहीं नहीं, वो जीप अलग थी। उसके अलावा एक और वहां खड़ी थी। उसमें कोई ड्राइवर भी नहीं था। इमारत में कई फ्लैट है। कोई पुलिसिया वहां अपने किसी यार दोस्त या रिश्तेदार से मिलने आया होगा। सरकारी जीप पर? क्यों नहीं? सरकारी मुलाजिमों द्वारा व्यक्तिगत कामों के लिए सरकारी वाहनों का इस्तेमाल क्या बहुत बड़ी बात है? तो का पता नहीं क्या बात है, उस जीप की वहां मौजूदगी मुझे विचलित कर रही है। सरदार, अब तो वो किस्सा ही खत्म हो गया। अब वह वहां किसी भी वजह से मौजूद हो, क्या फर्क पड़ता है? अब हमने कौन सा उस फ्लैट पर कभी वापस लौटना है। यह भी ठीक है। फिर विमल एकाएक उठ खड़ा हुआ, मैं चलता हूँ। तुकाराम ने सहमति में सिर हिलाया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। विमल अंधेरी पहुंचा। New Bombay tourist taxi service के ऑफिस से उसे मालूम हुआ कि रुस्तम भाई वहां नहीं था। उस रोज उसके पांव वहां नहीं पड़े थे। रुस्तम भाई अपने घर पर होगा? विमल ने रिसेप्शनिस्ट से पूछा।
वो वहाँ नहीं है। रिसेप्शनिस्ट बोला, मैं सुबह से चार बार वहाँ फोन कर चुका हूँ। एक बार फिर करो। आपको काम क्या है? हमने गोवा के लिए एक एयर कंडीशन्ड बस बुक कराई थी जो कि एक बजे हमारे होटल में पहुंचनी थी। बस अभी तक नहीं पहुंची है। मुझे तो ऐसी किसी बुकिंग की खबर नहीं। वैसे विमल उसे घूरता हुआ बोला, तुम्हें हर बुकिंग की खबर होती है? रिसेप्शनिस्ट एक क्षण हिचकिचाया और फिर उसने इनकार में सिर हिलाया। तो मैं फोन करता हूँ। वह टेलीफोन पर नंबर घुमाने लगा। विमल ने वह नंबर जुबानी याद कर लिया। रुस्तम भाई घर पर नहीं है। रिसेप्शनिस्ट ने रिसीवर वापस क्रेडल पर रखते हुए घोषणा की, अब तो रुस्तम भाई की बीवी भी फिक्र कर रही है। बीवी भी फिक्र रही है, विमल बोला, वो किस लिए? वो पिछली रात से ही घर नहीं लौटा है। अच्छा, कल यहाँ तो वो था। आखिर हमने उसके पास बस की बुकिंग करवाई थी। रुस्तम भाई रात साढ़े दस बजे तक यहाँ था। दस बजे वो पुलिसिया यहाँ आया था तो वह उसके साथ ही यहाँ से गया था। तब से पता नहीं वो कहाँ है। पुलिसिया कौन? अरे वही इंस्पेक्टर चटवाल। पिछले कुछ दिनों से उसके यहाँ कुछ ज्यादा ही चक्कर लगने लगे हैं। वह इंस्पेक्टर चटवाल नाम बताया जिसका तुमने रुस्तम भाई का यार है। पहले तो नहीं था, अब पता नहीं कैसे हो गया है। साला जब चाहे जीप लेकर दंदनाता हुआ यहाँ आ घुसता है, जीप लेकर और वर्दी पहनकर। शुरू में एक दो बार तो हम सब लोग डर ही गए कि पता नहीं वो कोई केस बनाने तो नहीं आया था, लेकिन हकीकतन ऐसी बात नहीं थी न। वो कहाँ का इंस्पेक्टर है? इसी इलाके के जाने का। और तुम्हारे मालिक रुस्तम भाई का यार है? कहा न, अब हो गया है। और वो हमेशा यहाँ वर्दी पहनकर जीप पर सवार होकर आता है। हाँ। क्यों? जीप का नंबर एम आर दो छः दो छः तो नहीं? विमल ने अंधेरे में तीर छोड़ा। वह नंबर उस जीप का था जो उसे बांद्रा वाले फ्लैट के सामने खड़ी मिली थी और जिस पर सवार होकर वह वहां से भागा था। यही है। तुम्हें कैसे मालूम? कल जब मैं बस बुक कराने आया था तो वह जीप यहाँ खड़ी थी। लेकिन रुस्तम भाई और कहाँ हो सकता है?
होने को तो दर्जनों जगह हो सकता है, लेकिन होगा कहाँ इसके बारे में मैं क्या कह सकता हूँ। नेवर माइंड। रुस्तम भाई यहाँ आए या उसका तुम्हारे से संपर्क हो तो कह देना कि वह बस फिलहाल न भेजे। बस दोबारा कब भेजनी होगी यह मैं उसे फोन करके बताऊंगा, ठीक है। विमल वहां से विदा हो गया। रुस्तम भाई कल रात से गायब था और उसका किसी पुलिस इंस्पेक्टर से ताज़ा ताज़ा गठजोड़ हुआ था। ये दोनों बातें और उनका आपसी तालमेल विमल को बहुत चिंताजनक लगा। ऊपर से ऐन रोकड़ा चोरी होने के वक्त रुस्तम भाई के ताज़ा बने यार इंस्पेक्टर की जीप बांद्रा वाले फ्लैट के ऐन सामने खड़ी थी। सारा सिलसिला ही एक तगड़े डबल क्रॉस की तरफ मजबूत इशारा था। Asterisk asterisk asterisk. भंडारी खुद कार चलाता गेटवे ऑफ इंडिया पहुंचा। विमल समुद्र और सड़क के बीच की दीवार पर बैठा पाइप के कश लगा रहा था। उसने भंडारी को उसके ऑफिस में फोन करके वहां बुलाया था। भंडारी फौरन वहां पहुंचा था। भंडारी ने एक बार हौले से हाथ दबाया। विमल अपने स्थान से उठा। वह कार के करीब पहुंचा और उसमें भंडारी के बगल में जा बैठा। मैं भंडारी बोला जाने ही लगा था जबकि तुम्हारा टेलीफोन आया था। अच्छा हुआ कि चले नहीं गए विमल बोला, वरना तुम्हारी तलाश में मुझे तुम्हारे घर जाना पड़ता। क्या बात है? खैरियत तो है? यह तो तुम बताओ। क्या मतलब? माल को ठीक से संभाल कर रखा है न? माल? कौन सा माल? वही माल जो हम सबका है, लेकिन जिसे तुम सिर्फ अपना बनाना चाहते हो। बना चुके हो। क्या बकते हो? माल तो तुम्हारे पास है। मेरे पास था, अब तो तुम्हारे पास है। सोहन, तुम्हारा दिमाग तो नहीं खराब हो गया? यह क्या पहेलियां बुझा रहे हो? आज दोपहर में तुम कहाँ थे? वहीं जहां हमेशा होता हूँ, अपने ऑफिस में। बारह बजे के आसपास तुम अपने ऑफिस में थे? मैं सारा दिन अपने ऑफिस में था, सुबह भी, दोपहर को भी और शाम को भी। बीच में थोड़ी देर के लिए भी तुम कहीं नहीं गए? नहीं गया। मैंने कहाँ जाना था? मसलन बांद्रा। वहां किस लिए? अपनी माशूक से मिलने। तुम्हारी मौजूदगी में? मेरे कहीं चले जाने के बाद अपनी माशूक से मिलने। यानी कि मैं तुम्हारे वहां से चले जाने का इंतजार करा? हाँ।
वो किस लिए? मेरी ऐसी कोई ख्वाहिश होती तो मैं तुम्हें वैसे ही थोड़ी देर के लिए वहां से चले जाने को नहीं कह सकता था। मैं तुम्हें ड्राइंग रूम में बिठाकर और खुद बेडरूम में जाकर अपनी ख्वाहिश पूरी नहीं कर सकता था। आखिर वह फ्लैट मेरा है, वह छोकरी मेरी है। कोई तो वजह होगी जो। देखो, यह पहेलियां बुझानी बंद करो और साफ साफ बताओ क्या माजरा है। बाई गॉड, मैं सस्पेंस से मरा जा रहा हूँ। तुम्हारी सहेली का कत्ल हो गया है। क्या? और सारा माल फ्लैट से चोरी हो गया है। क्या? इस बार भंडारी इतनी जोर से चीखा कि उसकी आवाज उसके गले में घुटकर रह गई। उसके चेहरे पर हवाइयां उड़ने लगी और आंखों में ऐसा वहशी भाव आया कि विमल सकपका गया। उसे वह अभिनय करता न लगा। भंडारी वह तीखे स्वर में बोला, कंट्रोल योरसेल्फ। भंडारी कुछ क्षण बुत बना बैठा रहा, फिर क्षीण स्वर में बोला, क्या हुआ था? विमल ने बताया। ओ। भंडारी एक गहरी सांस लेकर बोला, और तुम समझते हो कि यह काम मेरा है? विमल खामोश रहा। मैं उस लड़की से बहुत मोहब्बत करता था, भंडारी भर्राए स्वर में बोला, मैं उसे अपने दिलोजान की जीनत मानता था। उसी की खातिर तो मैंने अपनी मुकम्मल जिंदगी का खाना खराब कर देने वाला यह कदम उठाया था और अपनी ही आर्ट गैलरी को लुटवाने की योजना का अंग बना था। जिसकी खातिर मैंने इतना कुछ किया, उसी की जान में कैसे ले सकता था? कोई वजह पैदा हो गई हो सकती है। क्या? क्या वजह पैदा हो गई हो सकती है? तुम उससे मोहब्बत करते थे। जिससे मोहब्बत हो, उसकी बेवफाई बर्दाश्त नहीं होती। तुमने अपनी प्रेमिका को अभिसार के लिए तत्पर संपूर्ण नग्नावस्था में पाया तो तुम आपे से बाहर हो गए। तुमने दीवार पर रखी तलवार उतारकर उसका खून कर डाला। खून तुमने वहीं मौजूद तलवार से किया। इससे भी साबित होता है कि तुम घर से ही कत्ल का इरादा लेकर वहां नहीं पहुंचे थे। तुम वहीं वक्ती के हवाले होकर कत्ल के लिए आमादा हुए थे और फिर दूसरी तलवार हाथ में लेकर मेरे कत्ल के लिए तैयार हो गए थे। मैंने तुम्हारा कत्ल क्यों नहीं किया? कोई वजह हो गई होगी। कोई ऐसी वजह हो गई होगी जिसकी रूह में तुम्हें मेरा कत्ल करने के लिए वहां रुकने और माल लेकर भागने में से एक ही काम को अंजाम देना मुमकिन लगा होगा। भंडारी ने बड़ी संजीदगी से इनकार में सिर हिलाया। क्यों? विमल ने उसे पूरा क्या नुक्स है मेरी थ्योरी में?
तुम्हारी थ्योरी में कोई नुक्स नहीं लेकिन है तो यह थ्योरी ही। हकीकत क्यों नहीं? क्योंकि हकीकतन मैंने दोपहर के आसपास अपने ऑफिस के बाहर कदम तक नहीं रखा। लेकिन यह बात तुम साबित नहीं कर सकते। साबित भी कर सकता हूँ, बेहतरीन तरीके से साबित कर सकता हूँ। कैसे? आज दोपहर को एसीपी मनोहर देवड़ा फिर मेरी जान का जंजाल बनने के लिए आया था। वह साढ़े ग्यारह बजे आया था और साढ़े बारह बजे तक मेरे से दुनिया जहान के सवाल पूछता रहा था। वो एसीपी मेरी एलीबाई है कि यह काम मेरा नहीं हो सकता। तुमने यह काम किसी से करवाया हो सकता है। मैंने किसी को कहा होगा कि वह जाकर मंजुला का कत्ल कर दे और माल उड़ाकर ले जाए। तुमने माल उड़ाने किसी को भेजा होगा। मंजुला उसके रास्ते में आ रही होगी, इसलिए उसने रास्ता साफ करने के लिए उसका खून कर दिया होगा। मैंने ऐसा कुछ नहीं किया। मेरी बात पर विश्वास करना या न करना तुम्हारी मर्जी पर मुनहसर करता है। इससे आगे कहने के लिए मेरे पास कुछ नहीं है। मंजुला के कत्ल की वजह से पुलिस तुम्हारे तक पहुंच सकती है, सरासर पहुंच सकती है। अब तक नहीं पहुंची, यही कम हैरानी की बात नहीं। कैसे पहुंच सकती है? वह फ्लैट मेरे दोस्त को एक हाउसिंग सोसाइटी से मिला है, जिसकी कीमत की माहाना किस्त अपने दोस्त की गैरहाजिरी में चुकाता हूँ। हाउसिंग सोसाइटी वालों को मालूम है कि मेरे दोस्त की गैरहाजिरी में फ्लैट मेरे कब्जे में है। किसी अड़ोसी पड़ोसी को भी मेरी खबर हो सकती है। जहां रोज का आना जाना हो, वहां किसी न किसी की जानकारी में ऐसी बातों का आ जाना लाजमी होता है। फिर तो पुलिस तुम्हारे तक पहुंची कि पहुंची। हाँ, वह बोला, उसके चेहरे पर गहन चिंता और परेशानी के भाव थे। फिर तो यह बात छुपी नहीं रहेगी कि वह लड़की तुम्हारी रखैल थी, विमल बोला। यही फिक्र तो इस वक्त मेरी ऐसी तैसी फेर रही है। मेरी बीवी तो मेरा खून पी जाएगी। बड़े बड़े बच्चे हैं, क्या सोचेंगे वे? तुम पुलिस को क्या कहोगे? यही कि कत्ल की बाबत मुझे कुछ नहीं मालूम। कत्ल का इल्जाम तो वे मुझ पर लगा नहीं पाएंगे। यह मेरी खुशकिस्मती है कि उनके महकमे का एक उच्चाधिकारी खुद मेरी एलीबाई है। विमल खामोश रहा।
क्या किस्मत पाई है जयंत भंडारी ने? भंडारी गमगीन स्वर में बोला, चौबे गए छबे बनने, दुबे बने के लौटे। माल के नाम पर एक झुंझुना भी हाथ नहीं आया। अगर तमाम किया धरा तुम्हारा नहीं है तो मेरा नहीं है। अभी से नाउम्मीद होने की जरूरत नहीं। मैं इतनी बड़ी रकम का, जिसके लिए मैंने इतनी मेहनत की है, यूं आसानी से गम खाकर बैठ जाने वाला नहीं। तुम क्या करोगे? मैं चोर को ढूंढूंगा, ढूंढ रहा हूं और उससे माल बरामद करके दिखाऊंगा। चोर हम में से कोई है? अभी कुछ कहना मुहाल है, लेकिन फिलहाल मैं इसी लाइन पर काम कर रहा हूँ। मुझ पर शक करना बेकार है। मैं कबूल। फिलहाल मैं जाता हूँ। बहुत जल्द हम इकट्ठे मिल बैठेंगे और इस बाबत विचार करेंगे। तुकाराम क्या कहता है? वह अभी कुछ नहीं कहता। विमल ने उसके एक्सीडेंट की बाबत बताया। ओ, भंडारी के मुंह से निकला। मैं जाता हूँ। एक बात और याद रखना, तुकाराम अब अपने चैम्बूर वाले मकान में नहीं है। तो कहाँ है? वर्सोवा में। पता मुझे ठीक से मालूम नहीं। मैं तुम्हें फोन करके बताऊंगा। तुम घर पर ही होगे? अगर पुलिस न पकड़ ले गई तो घर पर ही होऊंगा। मीटिंग की खबर कैसे भी तुम तक पहुंचा दी जाएगी, ठीक है? विमल कार से बाहर निकल गया। Asterisk asterisk asterisk. फारस रोड के टैक्सी स्टैंड पर कई टैक्सियां मौजूद थी। एक और एक लकड़ी का खोखा बना हुआ था जिसके भीतर एक टेलीफोन रखा था और जिसके सामने एक तख्तपोश बिछा हुआ था। तख्तपोश पर कई ड्राइवर लोग बैठे गप्पे हाँक रहे थे। विमल उनके करीब पहुंचा। किधर जाने का है साहब? एक ड्राइवर बोला। किधर भी नहीं। विमल बोला, मुझे एक ड्राइवर की तलाश है। कौन सा ड्राइवर? रामन्ना। विजय रामन्ना। वो ठिंगू? वही। वो तो कई दिनों से इधर अड्डे पर नहीं आएला है। क्यों? अपन को क्या मालूम? उसने टैक्सी चलाना बंद तो नहीं कर दिया? बाप, टैक्सी नहीं चलाएगा तो और क्या करेगा? या शायद वह किसी और अड्डे पर जाने लगा हो? नहीं, अपना ठिंगू आएगा तो इधर ही आएगा।
करीब ही जमीन पर एक चाय और पान, बीड़ी, सिगरेट वाला बैठा था। विमल ने नोट किया कि वह वार्तालाप को बहुत गौर से सुन रहा था। कोई उसका पता ठिकाना जानता हो? विमल आशापूर्ण स्वर में बोला। सबके सिर इनकार में हिले। किसी को यह भी नहीं मालूम कि वह रहता कहाँ है। यहाँ किसी को नहीं मालूम, पहले वाला ड्राइवर बोला। विमल ने फिर भी आशापूर्ण ढंग से बाकी ड्राइवर्स की तरफ देखा। सबकी गर्दनें इनकार में हिली। विमल वहां से हटा और सड़क की तरफ बढ़ गया। अड्डे से टैक्सी लेने के स्थान पर राह चलती टैक्सी पकड़ना उसे ज्यादा मुनासिब काम लगा था। वह सड़क पर पहुंचा और टैक्सी की तलाश में एक ओर चलने लगा। तभी उसे अपने पीछे कदमों की आहट सुनाई दी। उसने घूमकर पीछे देखा तो पाया कि जो आदमी उसने चाय और पान, बीड़ी सिगरेट की दुकान पर बैठा देखा था, वह उसके पीछे लपका चला आ रहा था। विमल ठिठका। वह आदमी उसके करीब पहुंचा। वह विमल को देखकर मुस्कराया। क्या है? विमल कर्कश स्वर में बोला। बाप, वह आदमी चिकने चुपड़े स्वर में बोला, उन अभी उधर ड्राइवर लोगों से तुम्हारा डायलॉग सुनेला है। तो तुम अपने रामन्ना का फ्रेंड तो नहीं होएगा? क्यों नहीं होएगा? क्योंकि तब तुम्हारे को उसके घर का पता मालूम होने का था। मुझे उसके घर का पता नहीं मालूम, लेकिन मैं फिर भी उसका फ्रेंड हूँ। अब तुम्हारे को उसके घर का पता मांगता है, जो कि तुम्हारे को उधर ड्राइवर लोगों से नहीं मिलेला है। हाँ, तुम्हें मालूम है उसके घर का पता? बाप, तुम रामन्ना को क्यों तलाश करेला है? उसने मेरा एक हजार रुपया देना है और अपुन का दो सौ। क्या? अपन गरीब आदमी है। रामन्ना अपुन से एक दिन का वास्ते दो सौ रुपया उधार लिएला था। अक्खा वीक गुजर गया पन अपना रोकड़ा अपुन को नहीं मिलेला है। ऊपर से वो इधर आता नहीं। तुम्हें तो उसके घर का पता मालूम होगा। विमल आशापूर्ण स्वर में बोला। पता तो मालूम है, पर अपना रोकड़ा उधर जाकर मांगने का अपुन का हौसला नहीं है। क्यों? तुम उस पिद्दी से आदमी से डरते हो? बाप, वो देखने में पिद्दी है पण है बहुत खतरनाक। उसके दो दोस्त हैं जो उससे भी जबर मवाली है। वे दोस्त उसके साथ ही रहते हैं।
यह तो अपन को नहीं मालूम। मुझे रामन्ना का पता बताओ। पाप, पता जानकर क्या करोगे? मेरे को भी साथ लेके चलो तो पता खुद का खुद मालूम हो जाएगा, तुम क्यों साथ जाना चाहते हो? जब तुम अपना हजार रुपया वसूल करोगे तो अपन भी दो सौ रुपया मांग लेंगा। वो क्या बोलते हैं, ग्रेट लोग की एक से दो भले। अगर वो ठेंगू ऐसा ही खतरनाक है तो मेरा क्या रोग खाएगा? तुम्हारा खाएगा, कैसे मालूम? बस मालूम है। बाप, तुम्हारे में ऐसा कुछ है जो साइलेंटली बोलता है कि वो तुम्हारा रोग खाएगा। अब अगर अपन तुम्हारे साथ होएगा तो अपन का रोकड़ा वापस मिलने का भी चांस बन जाएगा। तुम मुझे उसका पता बताओ, तुम्हारा रोकड़ा मैं तुम्हें अभी दूंगा। फिर आगे वह रोकड़ा मैं अपने आप वसूल कर लूंगा दे। उसने हैरानी से विमल की तरफ देखा। अगर उसने न दिया तो? वह बोला। तो दो सौ का नुकसान मेरा। मैं तुमसे दो सौ रुपए वापस नहीं मांगूंगा। कमाल है। अब पता बोलो। वह इधर कमाठीपुरे में ही रहेला है। अपन को मकान नंबर तो नहीं मालूम। फिर क्या फायदा हुआ? पन बाप, अपन तुम्हारे को उसके मकान तक लेके जाएगा। ठीक है, चलो। वह आदमी उसके साथ हो लिया। तुम्हारा नाम क्या है? रास्ते में विमल ने पूछा। बाप उसने खीसे निपोरी माँ का रखा नाम तो अपन कब का भूल गया है। वैसे आजू बाजू का लोग अपन को चिलम के नाम से पुकारता है। चिलम, हुक्के वाली। वह फिर हंसा। विमल भी मुस्कराया। वह उसके साथ चलता रहा। वह विमल को फारस रोड से कोई आधा मील चलाकर एक स्थान पर ले आया। फिर वह एक स्थान पर ठिठका। बाप वह बोला, उधर वो सामने लकड़ी की सीढ़ियां हैं। बरोबर? हाँ। उनके सिरे पर एक बंद खिड़कियों वाला कमरा है। है। वहीं अपना रामन्ना रहेला है। अगर पता गलत हुआ तो? बाप, पहले जाकर कंफर्म करो कि पता ठीक है। अपन इधर ही वेट करता है। जरूरत नहीं। विमल ने जेब से सौ सौ के दो नोट निकालकर उसकी मुट्ठी में ठूंस दिए, यह लो अपना रोकड़ा और फूटो इधर से। अपन साथ चलेगा। नहीं तो इधर वेट करेगा। कहा ना नहीं, तुम फूटो यहां से। पन।
तुम्हारा काम हो गया। तुम फूटो। पन, बाप। वापस करो दो सौ रुपए। नहीं नहीं वह हड़बड़ाकर बोला, पुन तो अब्बी का अब्बी फूटेला है। शाबाश। वह तेजी से कदम रखता हुआ वहां से कूच कर गया। वह दृष्टि से ओझल हो गया तो विमल ने लकड़ी की सीढ़ियों की दिशा में कदम उठाया। विमल की दस्तक के जवाब में दरवाजा रामन्ना ने नहीं, एक लड़की ने खोला। लड़की मुश्किल से सत्रह, अट्ठारह साल की थी। उसकी रंगत सांवली थी, शक्ल सूरत मामूली थी, लेकिन जिस्म उसने बेहद शानदार निकाला था। उसकी कमर बहुत पतली थी, उरोज बहुत पुष्ट थे और कूल्हे बहुत भारी थे। कद उसका खूब लंबा था। उसके बाल बेतरतीबी की हालत में थे और वैसी ही हालत में उसके कपड़े थे। उसके ब्लाउज के दो बटन खुले थे और साड़ी उसने जैसे तैसे जिस्म पर लपेट ली मालूम होती थी। उसकी आंखों में उस क्षण तैरती रंगीनी भी यही जाहिर कर रही थी कि कपड़े उसने दरवाजे पर दस्तक होने के बाद ही जैसे तैसे पहने थे। क्या है? वह बोली। रामन्ना है, विमल बोला। सो रहा है। उसे जगाओ। जो कहना है मेरे को कहो, या फिर बाद में आना। उसे जगाओ, विमल कठोर स्वर में बोला। अरे सुना नहीं मैंने क्या कहा है? मैंने सुना है, तुमने नहीं सुना। जाकर जगाओ उसे, वह बहुत थककर सोया है। तो इतना नहीं थकाना था उसे। लड़की का चेहरा लाल हो गया। उसने विमल के मुंह पर दरवाजा बंद करने का उपक्रम किया। विमल ने दरवाजे को इतनी जोर से धक्का दिया कि दरवाजा लड़की के हाथ से छूट गया। वह घबराकर एक कदम पीछे हटी तो विमल ने भीतर कदम रखा। उसने अपने पीछे दरवाजा बंद कर दिया। मैं शोर मचा दूंगी, वह बोली। विमल ने कंधे पर लटके बैग में से रिवाल्वर निकालकर उसे दिखाई। लड़की के छक्के छट गए। तो लड़की ने उत्तर न दिया, लेकिन उसकी व्याकुल निगाह एक बंद दरवाजे की ओर उठ गई। वहां वास्तव में दो कमरे थे। बंद खिड़कियों वाले कमरे के पीछे एक कमरा और था। विमल ने अपने खाली हाथ से लड़की की एक बाह थामी और उसे बंद दरवाजे की तरफ धकेला। उसके पीछे पीछे वह पिछले कमरे में दाखिल हुआ। रामन्ना सो नहीं रहा था। वह संपूर्ण नग्नावस्था में एक पलंग पर लेटा हुआ था। विमल को देखकर वह बौखला।
बौखलाया और उठकर जल्दी जल्दी अपनी कमर के गिर्द लुंगी लपेटने लगा। तुम यहाँ, वह बोला। लड़की शोर मचाने की धमकी दे रही थी। विमल बोला, इसे समझा दो कि मैं तुम्हारा दोस्त हूँ और इसने ऐसा नहीं करना है। लक्ष्मीबाई रामन्ना बोला, सुना। लड़की ने जल्दी से सहमति में सिर हिलाया और फिर आतंकित भाव से बोली, लेकिन इसके पास गन है। यह तुम्हें। तब शायद पहली बार रामन्ना की निगाह विमल के हाथ में थमी रिवाल्वर पर पड़ी। उसने जोर से थूक निगली और भयभीत भाव से विमल की तरफ देखा। विमल ने रिवाल्वर वापस बैग में रख ली। रामन्ना की जान में जान आई। मैंने सोचा, विमल बोला, पता नहीं यहाँ कौन हो। यहाँ मेरे और लड़की के सिवाय कोई नहीं है। गुड। लड़की को यहाँ से चलता करो। तुम यहाँ कैसे पहुँच गए? बताता हूँ, पहले लड़की को चलता करो। लक्ष्मीबाई, थोड़ी देर जाकर बाहर के कमरे में बैठ और बीच का दरवाजा बंद कर दे। लेकिन लड़की ने विरोध किया, यह आदमी जिगरी यार है अपना, अपनी हरकतों से तो नहीं लगता। इसे मजाक करने की आदत है। रामन्ना खोखली हँसी हंसा और लड़की को घुमाकर उसका मुंह दरवाजे की तरफ करके उसके नितंबों पर एक धौल जमाता बोला, अब जरा कहना मान और हमें जरा मर्दाना बातें करने दे। लड़की ने फिर सशंक भाव से विमल की तरफ देखा। रामन्ना से वह लड़की कम से कम एक फुट लंबी थी। ऐसी लंबी ऊंची कद्दावर लड़की के पहलू में खड़ा ठिंगू रामन्ना बहुत ही अजीब लग रहा था। फिर लड़की वहां से विदा हो गई। बीच का दरवाजा बंद हो गया। लड़की शानदार है, विमल बोला, और जानदार भी। रामन्ना खुशी से दमकता हुआ बोला, अपने साथ फिट है। बस यूं समझो मेरी तो लॉटरी निकल आई है। इतनी शानदार लड़की के पहलू से तो हिलने का भी दिल नहीं करता होगा। और नहीं तो क्या। फिर भी तुम हिले। न सिर्फ हिले बल्कि बांद्रा पहुंच गए। कौन बांद्रा पहुंच गया? वह सकपकाया। तुम? कब? आज दोपहर को। पागल हुए हो। मैंने तो परसों शाम के बाद से इस मकान की चौखट से बाहर कदम नहीं रखा। अच्छा।
हाँ। मैं बांद्रा क्या करने जाऊंगा? क्यों जाऊंगा बांद्रा? तुम्हें किसने कहा मैं बांद्रा गया? किसी ने नहीं। फिर यह बांद्रा वाली क्या कहानी हुई? और तुम यहाँ कैसे पहुंच गए? वह एक क्षण ठिठका और फिर बोला, कैसे क्या? पहले यह बताओ क्यों पहुंच गए? तुम्हें तो बांद्रा वाले फ्लैट से बाहर कदम भी नहीं रखना चाहिए था। तुम्हें तो हर घड़ी माल के पास होना चाहिए था। तुम्हारी सहेली को माल के बारे में कुछ मालूम है? नहीं। यानी कि विमल व्यंग्यपूर्ण स्वर में बोला, वह तुम्हारे आकर्षक व्यक्तित्व और तुम्हारी खूबसूरती से प्रभावित होकर तुम पर निछावर है। तुरंत रामन्ना के चेहरे पर क्रोध के भाव आए। उसने आग्नेय नेत्रों से विमल की तरफ देखा। विमल को अपने घूरने की तनिक भी परवाह न करता पाकर बड़ी कठिनाई से उसने अपने आप पर जब्त किया और बोला, लड़की को यह पता है कि आने वाले दिनों में एक मोटी रकम मेरे हाथ लगने वाली है, लेकिन रकम कितनी है और कैसे हाथ लगने वाली है, इस बाबत यह कुछ नहीं जानती हूँ। बात माल की हो रही थी। तुम्हें तो माल के पास होना चाहिए था। माल गया। गया। कहाँ गया? और मंजुला का कत्ल हो गया क्या? मैं दस मिनट के लिए फ्लैट से बाहर गया था। वापस लौटा था तो लड़की मरी पड़ी थी और माल से भरे चारों सूटकेस वहां से गायब थे। अरे, लड़की भाड़ में गई। तुम माल की बात करो। कौन ले गया माल? वही ले गया जिसने लड़की का कत्ल किया था। कौन था वो? तुम्हारा अपने बारे में क्या ख्याल है? तुम मुझ पर शक कर रहे हो? फ्लैट में माल की मौजूदगी की खबर हम लोगों के सिवाय किसी को नहीं थी। और आठ जनों में से तुमने मुझे चुना है। फिलहाल तुम साबित कर सकते हो कि यह काम तुम्हारा नहीं है। बाकी लोग साबित कर सकते हैं। इस वक्त सवाल तुमसे हो रहा है। तुम कौन होते हो ऐसी जवाब तलबी करने वाले? विमल की आंखों में एकाएक बड़ा सर्द भाव आया। उसने अपलक रामन्ना की तरफ देखा। साथ ही उसका हाथ हौले से वापस अपने बैग में सरक गया। रामन्ना उससे निगाह मिलाने की ताब न ला सका। उसने बेचैनी से पहलू बदला और बड़े नर्वस भाव से बोला, मैं यहीं था। मैं आज सारा दिन यहीं था। चाहो तो लड़की से पूछ लो।
लड़की तुम्हारी है और इस वक्त तुम्हारे हाथों से चुग्गा चुग रही है। वह तुम्हारी खातिर कुछ भी कह सकती है। कह सकती है, लेकिन यह क्या जादू के जोर से उसकी समझ में आएगा कि उसने क्या कहना है? तुम जैसे आनन फानन यहाँ मुझ पर चढ़ दौड़े हो, उसमें लड़की को कुछ लिखा पढ़ा सकने की गुंजाइश कब थी? तुम्हें पहले से उम्मीद होगी मेरे यहाँ आने की। तुमने इसे पहले से सिखाया पढ़ाया हुआ होगा। सोहल, अगर माल मैंने उड़ाया होता तो तुम इतनी आसानी से मुझ तक न पहुँच गए होते। माल मैंने कब्जाया होता तो मुझे क्या कुत्ते ने काटा था जो मैं यहाँ आया होता। अब तक तो मैं मुंबई से सैकड़ों मील दूर निकल गया होता। माल के साथ न निकल पाए होते। मैं माल यहाँ कहीं छुपा जाता और खुद खिसक जाता। तुमने देखा ही है कि लड़की किस बुरी तरह मुझ पर फिदा है और इसे कोई जानता भी नहीं। मैं माल इसके पास छोड़ जाता और खुद गायब हो जाता। फिर बाद में या तो मैं माल समेत लड़की को अपने पास बुला लेता या खुद यहाँ लौट आता। तुम लोग उम्र भर मेरी फिराक में लगे नहीं रह सकते थे और साल दो साल का अज्ञातवास मैं खुशी से भुगत लेता। विमल खामोश रहा। थिंगू की बात में दम था। तुमने किसी और को टटोला? रामला ने पूछा। सिर्फ भंडारी को। विमल बोला, रुस्तम भाई मुझे मिला नहीं और तुकाराम और वागले से पूछना मैंने जरूरी नहीं समझा। मन्ना बड़े व्यंग्यपूर्ण भाव से हंसा। विमल ने उसके हंसने की परवाह न की। तुम्हारा अपने बारे में क्या ख्याल है? रामन्ना बोला। स्टूपिड, विमल बोला, जो चीज वैसे ही मेरे पास थी उसकी चोरी का ड्रामा करने की और फिर उस लड़की का कत्ल करने की मुझे क्या जरूरत थी? हम सबको गुमराह करने के लिए। तुम्हें गुमराह करना क्यों जरूरी था? ताकि हम तुम पर शक न कर सकें। तुम्हारा शक मेरा क्या बिगाड़ सकता है? तुम बाकी के पांचों ने मिलकर भी मेरे, तुकाराम और वागले से नहीं भिड़ सकते हो? रामन्ना को जवाब न सूझा। मैं तुम्हें अभी इसी वक्त शूट कर सकता हूँ। ऐसी ही सहूलियत से मैं बाकी चारों का भी सफाया कर सकता हूँ। फिर क्या समस्या बाकी रह जाती? रामन्ना खामोश रहा। हरामजादे, विमल कहरभरे स्वर में बोला, किसी मामूली मवाली में और सोहल में फर्क नहीं पहचानता।
रामन्ना ने बेचैनी से पहलू बदला और फिर बोला, खता हुई, बाप। तेरे यार कहाँ है? विमल बोला। कौन? अकबर और जयरथ? हाँ। मुझे मालूम हुआ है कि वे भी यही तेरे साथ रहते हैं, पहले रहते थे। अब नहीं रहते। अब क्यों नहीं रहते? वे इस जगह को अपने लिए सेफ नहीं महसूस कर रहे थे, अब वो कहाँ है? धारावी में। वहाँ के इसी नाम के होटल में। लेकिन यह काम उन दोनों का नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि मेरा नहीं हो सकता। अगर यह काम मैं नहीं कर सकता तो वो भी नहीं कर सकते। जैसा भरोसा तुम्हें तुकाराम और वागले पर है, वैसा ही भरोसा मुझे अकबर और जयरथ पर है। तो फिर कौन? भंडारी? न। वो बाबू टाइप आदमी है। वो ऐसा हौसला नहीं कर सकता। फिर तो बाकी रुस्तम भाई ही रह गया। रामन्ना खामोश रहा। उसने फिर पहलू बदला। रुस्तम भाई ऐसा कर सकता है? अब मैं अपनी ज़ुबान से क्या कहूँ? यानी कि कर सकता है? बाप, कर तो कोई भी नहीं सकता, लेकिन फिर भी यह काम अगर हम आठों में से ही किसी का है तो मैं तो रुस्तम भाई को ही चुनूँगा। तुमने उसे कहा था कि माल में हजम कर गया हूँ। मैंने क्या कहा था? वह अचकचाकर बोला कि माल मैं अकेला हजम कर गया हूँ। मैंने ऐसा कब कहा उसे? कभी भी मैंने नहीं कहा। कब को कहता मैं ऐसा? वारदात के बाद से तो मैंने उसकी शक्ल भी नहीं देखी। तब से तो मैं इस कमरे से ही बाहर नहीं निकला। लक्ष्मीबाई से पूछ लो। हूँ। ऐसा किसने कहा तुम्हें? खुद रुस्तम भाई ने। झूठ बोलता है साला। मैंने तो। मुझे तुम्हारी बात पर विश्वास है, कहता क्या था वो? कहता था कि तुमने उसे आकर भड़काया था कि ऐसी कोई गारंटी होनी चाहिए थी कि पेंटिंगों के बदले में माल हाथ लग चुका था और वह चौकस था, इसलिए तुम्हारी शह पर वह माल को अपनी आँखों से देख लेने के लिए बांद्रा पहुँचा था।
अनोखी रात।
बकता है साला। दुरुस्त। लेकिन यह भी दुरुस्त है कि वहाँ पहुँचा वह किसी के भड़काने से ही था। मैंने नहीं भड़काया। हमारे साथियों में से भी किसी ने उसे भड़काया हो, ऐसा नहीं हो सकता। तो किसी बाहरी आदमी ने भड़काया होगा। बाहरी आदमी कौन?
ऐसा एक आदमी है मेरी निगाह में। विमल इंस्पेक्टर चटवाल को याद करता हुआ बोला। कौन? छोड़ो। तुम्हारे सिर खपाने लायक बात नहीं। रामन्ना कुछ न बोला। विमल कुछ क्षण खामोश रहा, फिर एकाएक पटाक्षेप सा करता हुआ बोला, ठीक है। फिलहाल मैं तुम्हारे यारों से मिलने जा रहा हूँ। मैं साथ चलूं? वह व्यग्र भाव से बोला। नहीं, जरूरत नहीं। तुम्हें शक है कि मैं उन्हें कोई इशारा विशारा कर दूंगा, वह शिकायत रे स्वर में बोला। नॉनसेंस। मुझे सच ही तुम्हारी मदद की जरूरत नहीं। और फिर यहाँ तुम्हारी ज्यादा जरूरत है। किसे? जो बाहर बैठी है, उसे। रामन्ना बड़े संकोचपूर्ण ढंग से हंसा। जाता हूँ। विमल बोला, फिर मिलूंगा। रामन्ना ने सहमति में सिर हिला दिया। विमल वहां से बाहर निकल गया। लक्ष्मीबाई बाहरले कमरे में एक बेंत की कुर्सी पर बैठी थी में और एक फिल्मी पत्रिका के पन्ने पलट रही थी। विमल को दरवाजे के बाहर कदम रखता पाकर वह उठकर खड़ी होके गई। विमल ने बड़े सहज भाव से मुस्कराकर उसकी तरफ देखा। लड़की ने मुंह बिचकाया। विमल हंसा। उसने सीढ़ियों का दरवाजा खोला और बाहर निकल गया। पीछे लड़की ने बहुत जोर से यूं दरवाजा बंद किया जैसे उसे जताना चाहती हो कि वह दरवाजा अब दोबारा उसके लिए खुलने वाला नहीं था। विमल लकड़ी की सीढ़ियां उतरने लगा। फुटपाथ से अभी वह तीन चार सीढ़ियां परे ही था कि एकाएक कहीं कोई जोर से चिल्लाया। साथ ही एक फायर की आवाज हुई। किसी अज्ञात भावना से प्रेरित होकर विमल ने फौरन नीचे को डुबकी सी लगाई। वह फुटपाथ पर एक कंधे के बल गिरा। फिर एक फायर हुआ। विमल ने फुटपाथ पर एक कलाबाजी खाई और अपने शरीर को एक कूड़े के ड्रम की ओट में लुढ़क जाने दिया। फिर फायर हुआ। इस बार गोली ऐन कूड़े के ड्रम से आकर टकराई। फिर दूर कहीं भागते कदमों की आवाज हुई। विमल ने ड्रम की ओट में से सामने झांका। सामने सड़क के पार एक पतली गली थी जिसमें बिल्कुल अंधेरा था। गोलियां चलाने वाला निश्चय ही उस गली में था और वह विमल की ताक में था कि कब वह सीढ़ियां उतरे और कब वह उसे शूट करे। विमल ड्रम की ओट से निकला और अपनी रिवाल्वर निकालता सामने गली की तरफ भागा।
गली में तब भी कोई भाग रहा था, लेकिन अंधेरे की वजह से दिखाई नहीं दे रहा था। विमल ने अंदाजन गली में दो फायर झोंक दिए, लेकिन भागते कदमों की आवाज बदस्तूर आती रही। विमल अंधेरी गली में दाखिल होने ही लगा था कि एकाएक उसके कानों में एक क्षीण सी आवाज पड़ी, बाप। विमल सकपकाया। पहले तो उसकी समझ में ही न आया कि आवाज कहाँ से आई थी, लेकिन फिर उसने देखा कि गली के दहाने पर दाईं ओर दीवार के करीब एक गठरी सी पड़ी थी। तभी गठरी में तनिक हरकत हुई। विमल नीचे झुका और आंखें फाड़ फाड़ कर गठरी को देखने लगा। गठरी एक दोहरा हुआ मानव शरीर निकला। तभी विमल ने उसे पहचाना। वह चिलम था। चिलम। विमल व्यग्र भाव से बोला, तुझे क्या हुआ? उसने मुझे गोली मार दी। वह बड़ी कठिनता से बोल पाया, बाप, वह तुम्हारे पर गो गोली चलाने लगा तो तो अपन ची चिल्ला पड़ा। उसने मेरे कोडोट गो गो गोली मार दी। वो कौन था? पता नहीं। तू अभी तक यहाँ क्या कर रहा था? मैंने तो मुझे फौरन चले जाने के लिए कहा था। आ अपन रुका रुका जा। जान जानने को की रा रामन्ना तू तुम्हारे को मेरे वाला दो दो सौ रुपया दिएला था या या नहीं। चिलम, तेरे चिल्लाने ने मेरी जान बचा दी। अगर तू। विमल बोलता बोलता रुक गया। तभी चिलम की गर्दन लुढ़क गई थी। असहाय भाव से गर्दन हिलाता हुआ विमल उठ खड़ा हुआ। बेचारा खामखा मारा गया था। उसकी इतनी ही गलती थी कि वह विमल को शूट करने को तत्पर हत्यारे के रास्ते में आ गया था। कौन था हत्यारा? उन्हीं का कोई साथी या कोई अजनबी? सड़क पर तब तक लोग प्रकट होने लगे थे। विमल जल्दी से चिलम के पास से हट गया और सड़क पार करके फिर लकड़ी की सीढ़ियां चढ़ने लगा। सड़क पर क्या हुआ, गोली कहाँ चली की आवाजें गूंजने लगी थी। ऊपर जाकर विमल ने फिर दरवाजा खटखटाया। दरवाजा फौरन न खुला तो विमल ने झुंझलाकर बहुत जोर से दरवाजा भड़भड़ाया।
दरवाजा फिर लक्ष्मीबाई ने खोला। विमल पर निगाह पड़ते ही उसके चेहरे पर सख्त एतराज के भाव आए। विमल ने उसे एक और धकेला और पिछले कमरे में पहुंचा। पलंग पर लेटा रामन्ना हड़बड़ाकर उठ खड़ा हुआ। क्या हुआ? वह बोला। तुमने गोली चलने की आवाज नहीं सुनी? विमल बोला। वह गोली चलने की आवाज थी, रामन्ना सकपकाया। मैंने तो समझा था कि कोई कार बैकफायर कर रही थी। अभी बाहर किसी ने मेरा खून करने की कोशिश की थी। मेरी तकदीर ही अच्छी थी जो मैं बच गया। लेकिन थोबड़ा बंद रखो और मेरी बात सुनो। मौजूदा हालात में यह जगह तुम्हारे लिए सेफ नहीं। मेरी तरह तुम्हारे कत्ल की भी कोशिश हो सकती है। अगर यह करतूत हमारे किसी साथी की है तो वह हम सबको खत्म कर देने का ख्वाहिशमंद हो सकता है। ऊपर से किसी भी क्षण यहाँ पुलिस पहुंच सकती है। पुलिस? पुलिस किस लिए? तुम्हारे घर के ऐन सामने एक कत्ल हो गया है। जिसका कत्ल हुआ है वो तुम्हारा वाकिफकार है। मेरा वाकिफकार? हाँ, तुम्हारे टैक्सी स्टैंड का वो चाय पान बीड़ी सिगरेट वाला जिससे तुमने दो सौ रुपए उधार लिए हुए हैं। चिलम। वह यहाँ कैसे पहुंच गया? उसका कत्ल कैसे हो गया? न मेरे पास यह बताने का वक्त है और न तुम्हारे पास यह सब सुनने का। एक तो वह तुम्हारा वाकिफकार है, ऊपर से न तुम्हारे घर के सामने उसका कत्ल हुआ है। पुलिस यहाँ शर्तिया आएगी और विश्वास जानो तुम्हारी नाक में दम कर देगी। इसलिए यहाँ से किनारा करो और कहीं और चले जाओ। अकेले नहीं जाना चाहते हो तो अपनी सहेली को भी साथ ले जाओ, लेकिन यहाँ से टलो। फौरन, फौरन से पेशतर। मैं कहाँ जाऊं? उसके मुंह से निकला। कहीं भी, यहाँ से तो कहीं भी निकल चलो। बेहतर जगह बाद में तलाश कर लेना, समझे? उसने सहमति में सिर हिलाया। जाना कहीं भी, लेकिन कल सुबह नौ बजे वर्सोवा के लोकल बस स्टैंड पर जरूर पहुंच जाना। वहां किस लिए? आने पर मालूम हो जाएगा। अच्छी बात है। विमल फौरन वहां से कूच कर गया। चैप्टर तीन।
धारावी होटल नाम का ही होटल था। सूरत में वह एक खस्ताहाल बैरकनुमा इमारत थी। होटल के तमाम कमरों के दरवाजे उसके सामने एल के आकार के बरामदे में खुलते थे। विमल ने अकबर और जयरथ के कमरे का नंबर एक वेटर से मालूम किया। वह उन तक पूरी सावधानी के साथ पहुंचना चाहता था। अगर सारा किया धरा उन्हीं दोनों का था तो वे उसको वहां आया पाकर ही बेहिचक उसका काम तमाम कर सकते थे। भंडारी, रुस्तम भाई और रामन्ना के साथ उसने वैसा खतरा नहीं महसूस किया था, लेकिन वहां वैसा खतरा था। एक तो वह होटल वैसे ही उजड़ा था, ऊपर से वह जराइम पेशा लोगों का ही ठिया मालूम होता था। उसने दरवाजे पर दस्तक दी और बैग में रिवाल्वर पर अपना हाथ सरका लिया। आगंतुक की बाबत भीतर से कोई सवाल न किया गया। दरवाजा खुला। चौखट पर हाथ में ताश के पत्ते लिए और एक मैली सी लुंगी और बनियान पहने अकबर प्रकट हुआ। सोहन, वह हैरानी से बोला, तुम यहाँ? हाँ, विमल सहज भाव से बोला। तुम यहाँ कैसे पहुंच गए? बस पहुंच गया किसी तरह। लेकिन क्यों? तुम्हारा यहाँ क्या काम? यहाँ क्या कर रहे हो तुम? इंतजार कर रहा हूँ। किस बात का? तुम्हारे दरवाजे पर से हटने का, ताकि मैं भीतर जा सकूं। ओ, अकबर तुरंत दरवाजे से हटा, आओ आओ। सावधानी से विमल ने अंदर कदम रखा। अकबर ने उसके पीछे दरवाजा बंद कर दिया। वह एक गंदा सा कमरा था जिसके फर्श पर विस्की और सोडे की कई बोतलें लुढ़की पड़ी थी। पलंग पर केवल एक अंडरवियर पहने आलथी पालथी मारे जयरथ बैठा था। उसके हाथ में भी पत्ते थे। कमरे में दो खिड़कियां थी और दोनों बंद थी, जिस वजह से कमरा सिगरेट के कसैले धुएं से बुरी तरह रचा बसा हुआ था। लेकिन उन दोनों को उसका कोई एहसास नहीं मालूम होता था। सोहन, उसे देखकर जयरथ भी चौंका। उसने फौरन हाथ के पत्ते फेंक दिए, यहाँ क्यों चले आए? मरवाओगे हमें? वो कैसे? विमल बोला। तुम्हारी वजह से यहाँ पुलिस आ सकती है। आई तो नहीं। क्या पता आई हो। बाहर जाकर तसल्ली कर आओ। लेकिन सोहल, अगर अकबर खंखार कर गला साफ करता हुआ बोला, तू यहाँ आया है तो जरूर कोई खास वजह होगी।
जयरथ कुछ क्षण संदिग्ध भाव से सोहल को देखता रहा और फिर बोला, तुम्हें यहाँ का पता कैसे मालूम हुआ? रामन्ना ने बताया। विमल बोला, यानी कि वहाँ भी हो आए हो? हाँ। क्या माजरा है? क्या हो गया है? क्या खास वजह है तुम्हारे यहाँ आने की? तुम्हारे तीनों सवालों का एक ही जवाब है। क्या? माल लुट गया। क्या? जयरथ बोला। कैसे लुट गया? अकबर चिल्लाया। सब इसकी बदमाशी है, जयरथ चिल्लाया। वह पलंग से नीचे उतर आया। यह माल खुद पचा जाने की फिराक में मालूम होता है। वह मुट्ठियां भींचे यूं विमल की तरफ बढ़ा जैसे उसे रौंदता हुआ गुजर जाना चाहता हो, लेकिन हम भी इतनी आसानी से बेवकूफ बन जाने वाले नहीं। हम भी। विमल ने उसे थोड़ा और करीब आ जाने दिया। फिर बड़े अप्रत्याशित भाव से उसका दायां हाथ हवा में घूमा और एक प्रचंड घूंसे के तौर पर जयरथ की कनपटी से टकराया। जयरथ भर भराकर पीछे को उल्टा और खुद लुढ़कता और कई खाली बोतलों को लुढ़काता कमरे के कोने में जाकर गिरा। अकबर पहले तो बड़े आश्चर्य और अविश्वासपूर्ण ढंग से पलकें झपकाता रहा, फिर उसने एक खाली बोतल उसकी गर्दन से थामी और विमल पर झपटा। विमल ने बड़े सहज भाव से रिवाल्वर निकालकर हाथ में ले ली। उसको जुबान से कुछ न कहना पड़ा। उसके चेहरे पर हिंसा या कठोरता के भावों की जगह हल्की सी मुस्कराहट थी, लेकिन फिर भी अकबर रास्ते में ही ठिठक गया। बोतल। वह केवल एक शब्द बोला। अकबर ने धीरे से बोतल को एक करीबी मेज पर यूं धीरे से रखा जैसे आवाज होने से वहां की शांति भंग हो सकती हो और यह बात विमल को नागवार गुजर सकती हो। मैं विमल बोला, पहले ही तुम दोनों को शूट कर दूं या इंतजार करूं तुम दोनों के दोबारा मुझ पर झपटने का? जयरथ तुम पर झपटने वाला नहीं था। अकबर मरे स्वर बोला, तुम खामखा उस पर वार किया। और तुम तुम क्या करने वाले थे? वो तो अपने यार के साथ ज्यादती होती देखकर मेरा खून खौल गया था। अब कैसा है खून? खौल रहा है अभी भी, अकबर ने उतर न दिया। तुम्हारे खौलते खून में इस रिवाल्वर की एक गोली तल लूं मैं।
अकबर ने अपने एकाएक सूख आए होठों पर जुबान फेरी। अपने यार को उठाओ। अकबर ने जयरथ को उठाकर उसके पैरों पर खड़ा किया। जयरथ की आंखें पीड़ा और अपमान से जल रही थी। अब क्या कहते हो? विमल अपलक जयरथ को देखता हुआ बोला। किस बाबत? किसी भी बाबत। हमने क्या कहना है? यानी कि करना था। कहना कुछ नहीं। हाथ पांव ज्यादा चलते हैं तुम्हारे, जुबान कम चलती है। हमें तुम्हारी बात पर विश्वास है। किस बात पर विश्वास है? इस बात पर कि माल चोरी चला गया है। जानकर खुशी हुई कि महान सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल के पास से भी माल चोरी जा सकता है। चोरों को भी मोर पड़ सकते हैं। तुम्हारी इस मुस्तैदी की हम तुम्हें शाबाशी ही दे सकते हैं। हम लोग साधन संपन्न होते तो किसी मेडल का इंतजाम करते। बक चुके, विमल शांति से बोला। जयरथ खामोश रहा। माल कैसे चोरी हो गया, यह जान चुकने के बाद अगर तुम इतना भौंके होते तो कोई बात होती। तुम्हारे जैसे अक्ल के दुश्मन की पहचान इस बात से भी होती है कि उसे यह नहीं मालूम होता कि कौन सा काम पहले होना होता है और कौन सा बाद में। माल कैसे चोरी हो गया? अकबर ने पूछा। तुम्हारा जोड़ीदार अभी भी यह जानने का ख्वाहिशमंद नहीं मालूम होता। माल कैसे चोरी हो गया? जयरथ मरे स्वर में बोला। विमल ने बताया। अकबर ने बड़ी संजीदगी से विमल की सारी बात सुनी, लेकिन उस दौरान जयरथ का मूड अवज्ञा और असहिष्णुता का ही बना रहा। उसने बात यूं सुनी जैसे वह विमल के वक्तव्य में दखलंदाजी न करके उस पर कोई एहसान कर रहा हो। यह काम किसी बाहरी आदमी का है। विमल खामोश हुआ तो अकबर बड़ी गंभीरता से बोला, तुम्हारी गैरहाजिरी में छोकरी का कत्ल करने की नीयत से कोई फ्लैट में घुसा। संयोगवश उसे वहां मौजूद माल की खबर हो गई और उसने माल पार कर दिया। उलट क्यों नहीं? विमल बोला, यह क्यों नहीं कि कोई माल की फिराक में आया और लड़की को अपने रास्ते में रुकावट मानकर उसने उसका कत्ल कर दिया। अकबर ने जयरथ की तरफ देखा। किसी बाहरी आदमी को माल की खबर कैसे लग सकती थी? जयरथ भुनभुनाया, माल की जानकारी अगर किसी बाहरी आदमी को थी तो वह वो छोकरी खुद थी जिसका कत्ल हुआ है। उसके लिए वह जानकारी किसी काम की नहीं थी। क्यों?
क्योंकि उस जानकारी को वह आगे कहीं किसी को ट्रांसफर नहीं कर सकती थी। नोटों से भरे चारों सूटकेस उस फ्लैट में आने के बाद से मंजुला एक क्षण के लिए भी मेरी निगाहों से ओझल नहीं हुई थी। तो फिर माल कौन ले गया? जो कोई भी ले गया, वक्त की जरूरत यह है कि हम सब मिलकर उसे तलाश करें। अब तुम एक्सपोज हो चुके हो। मतलब? जो पुलिसिए वारदात के बाद फ्लैट पर पहुंचे वे उनमें से एक ने तुम्हें पहचान लिया था। तुमने अभी खुद बताया है। तो क्या हुआ? तुम्हारी वजह से हम फंस सकते हैं। ऐसे आदमी का साथ देना हमारे लिए खतरनाक साबित हो सकता है, जिसके पीछे पुलिस पंजे झाड़कर पड़ जाने वाली हो। जयरथ, अकबर चेतावनी भरे स्वर में बोला। अपने दोस्त की कही उस अप्रिय बात से उसे एतराज हुआ मालूम होता था। और फिर वह आदमी क्या अब मिलेगा? जयरथ अपने दोस्त की चेतावनी को अनसुना करता बोला, वह क्या अभी मुंबई में ही बैठा होगा? उसकी जगह मैं होता तो कब का मुंबई से हजारों मील दूर निकल गया होता। तुम मुझ पर दोबारा हमला करने के लिए भी न रुके होते। लेकिन उस आदमी ने किसी तरीके से कमाठीपुरे तक मुझे ट्रेस किया था और मुझे मार डालने की नीयत से मुझ पर गोली चलाई थी। यह ठीक कह रहा है, अकबर बोला। वैसे विमल बोला, तुम दोनों हम आठ जनों के मौजूदा गठजोड़ से किनारा करना चाहते हो तो हमें कोई ऐतराज नहीं। बाकी बचे लोगों को आठवें हिस्से की जगह छठा हिस्सा ज्यादा पसंद आएगा। हम यूं अपना हिस्सा नहीं छोड़ने वाले, जयरथ बोला। आखिर हमने भी इतनी मेहनत की है, इतना खतरा उठाया है, इतना जोखिम। तो कोई एक फैसला करना, हरामजादे, विमल कर्कश स्वर में बोला, या तू हमारे साथ है या तू हमारे साथ नहीं है। यह चित्त भी मेरी पट भी मेरी कैसे चलेगी? हम तुम्हारे साथ हैं। फैसला अकबर ने किया। हम पहले भी तुम्हारे साथ थे, अब भी तुम्हारे साथ है, आगे भी तुम्हारे साथ रहेंगे। हम तुमसे बाहर नहीं जा सकते। मैंने तुम्हारे जोड़ीदार को ऐसा कुछ कहते नहीं सुना। मैं माल के आठवें हिस्से का हकदार हूँ। जयरथ निर्णयात्मक स्वर में बोला, जब तक मेरा हिस्सा मुझे हासिल होने की रत्ती भर भी संभावना है, तब तक मैं उसके लिए कुछ भी करने को तैयार हूँ। शाबाश। कल सुबह नौ बजे वर्सोवा के बस स्टैंड पर पहुंच जाना। वो किस लिए? विमल ने बताया। बस स्टैंड पर क्यों?
क्योंकि तुकाराम का वहाँ का पता मुझे मालूम नहीं मालूम नहीं या बताना नहीं चाहते। मतलब? तुम्हें डर होगा कि कहीं हम भागते चोर की लंगोटी से ही सब्र न कर लें। मतलब? कहीं हम तुम्हारी गिरफ्तारी पर घोषित इनाम की रकम हासिल करने के लिए तुम्हारी खबर पुलिस को न दे दें। विमल ने असहाय भाव से गर्दन हिलाई। यह नहीं सुधरेगा। वह बोला, तुम इसकी फिक्र छोड़ो। अकबर जल्दी से बोला, हम कल सुबह नौ बजे वर्सोवा बस स्टैंड पहुँच जाएँगे। गुड। एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क एस्ट्रिस्क। अगले रोज के अखबारों में मंजुला के कल की खबर मुख्य पृष्ठ पर छपी। लेकिन ऐसा अखबार सिर्फ एक इंडियन एक्सप्रेस ही था जिसमें लाश के पास सोहल की मौजूदगी की खबर भी छपी थी। उस इकलौते अखबार में इस बात का विस्तृत वर्णन था कि सोहल दो पुलिसियों पर आक्रमण करके मौकाए वारदात से फरार हो गया था। पुलिस के उच्चाधिकारी उस खबर के लीक हो जाने से नाखुश थे। खबर लीक होने का साधन उस हवलदार को ही माना गया जिसने फ्लैट में सोहल को पहचाना था। उसकी जवाबतलबी हुई, उस पर इल्जाम लगाया गया कि उसी ने किसी अखबार वाले के सामने शेखी बघारने के लिए मुंह फाड़ा था, लेकिन उसकी यही रट रही कि उसने किसी अखबार वाले के सामने तो क्या, किसी के भी सामने उस घटना का जिक्र नहीं किया था। किसी को उसकी बात पर विश्वास न हुआ। उस रोज के अखबारों में फ्रांसीसी पेंटिंगों की प्रदर्शनी के फिर से शुरू हो जाने का भी जिक्र था, लेकिन उनके बदले में खामखा अदा की गई छह करोड़ रुपए की फिरौती का जिक्र फिर सिर्फ इंडियन एक्सप्रेस में ही था। पुलिस जानती थी कि फिरौती की अदायगी की दास्तान सिर्फ फ्रांसीसी कल्चरल अटैची जेकुई आंद्रे डेलोन से ही जानी जा सकती थी, जिसे कि इंडियन एक्सप्रेस के किसी रिपोर्टर ने किसी तरह शीशे में उतार लिया था। बहरहाल दोनों ही खबरों के प्रकाशन से पुलिस नाखुश थी। दोनों ही खबरें पुलिस की हार और अकर्मण्यता की दस्तावेज थी। सुबह ऑफिस खुलते ही इंस्पेक्टर चटवाल की एसीपी मनोहर देवड़ा के सामने पेशी हुई। पिछले रोज जीप चोरी हो जाने ने उसकी जान को सांसत में डाल दिया था। अपने निजी साधनों से जीप तलाश की उसने भरपूर कोशिश की थी, लेकिन जब कामयाबी हासिल नहीं हुई थी तो मजबूरन उसे उसकी चोरी की रिपोर्ट दर्ज करवानी पड़ी थी। उसी संदर्भ में अब उसकी एसीपी के सामने पेशी थी।
वो उसकी साप्ताहिक छुट्टी का दिन था, लेकिन फिर भी सुबह सवेरे उसे दफ्तर में पेश होना पड़ रहा था। चटवाल ने एसीपी को सैल्यूट मारा। एसीपी देवड़ा ने एक सरसरी निगाह उस पर डाली और फिर बोला, बैठो। चटवाल एक कुर्सी पर बैठ गया। मुंबई पुलिस की हिस्ट्री में देवड़ा बोला, यह पहला वाकया है, जबकि किसी ने पुलिस की जीप चुराने की हिम्मत दिखाई है। तुम्हें अंदाजा है कि यह खबर अखबार में छप जाने से हमारे महकमे की कितनी फजीहत हो सकती है। चटवाल खामोश रहा। उसने बेचैनी से पहलू बदला। जीप कैसे चोरी चली गई? जी, वो वो चाबी इग्निशन में रह गई थी, जो कि तुम्हारी लापरवाही थी। जी जी हाँ। बांद्रा का इलाका तुम्हारे जाने के अंदर तो नहीं आता। तुम वहां क्या करने आए थे? वहां रहते एक आदमी की मुझे खबर लगी थी जो हमारे इलाके से कई चोरियों में चोरी गया माल पकड़वा सकता था। कैसे खबर लगी थी? एक मुखबिर ने बताया था। अकेले क्यों गए? क्या जानते नहीं हो कि ऐसे मुहिम पर अकेले जाना नियम के खिलाफ है? मुखबिर ने कहा था कि अकेले जाने से ही उस आदमी से कोई जानकारी हासिल हो सकती थी। बिना वर्दी के जाना था। पब्लिक कन्वेयंस पर जाना था। थाने की जीप पर बावर्दी क्यों गए? गलती हुई, जनाब। चटवाल दबे स्वर में बोला। क्या जानकारी हासिल हुई? कुछ भी नहीं। जो नाम मुखबिर ने बताया था, उस नाम का कोई आदमी बांद्रा की उस इमारत में नहीं रहता था। वह टिप सरासर गलत निकली थी। यानी कि तुम बहुत थोड़ा अरसा इमारत में ठहरे थे? मुश्किल से पांच मिनट, जनाब। उतने में कोई जीप चुरा कर ले गया। जनाब, मैं कल्पना भी नहीं कर सकता था कि कोई यूं पुलिस की जीप चुराने का हौसला कर सकता था। अमूमन ऐसा हौसला कोई नहीं कर सकता। लेकिन चाबियां इग्निशन में ही छोड़ने की तुम्हारी लापरवाही ने मशहूर इश्तिहारी मुजरिम सरदार सुरेंद्र सिंह सोहल का वहां से फरार होना आसान कर दिया। पुलिस की जीप छुपने वाली चीज नहीं, जनाब। चटवाल पूर्ववत दबे स्वर में बोला, बरामद हो जाएगी।
सवाल इस वक्त जीप की चोरी या बरामदी का नहीं है, देवड़ा कठोर स्वर में बोला, सवाल इस वक्त तुम्हारे कंडक्ट का है। Your conduct is unbecoming of a senior police officer. I am sorry sir. तुम इमारत की कौन सी मंजिल पर गए थे? चौथी पर। तब तुम्हें कतई भनक न लगी कि उसी इमारत की दूसरी मंजिल पर एक कत्ल हो गया था? नहीं जनाब। तुम उस इमारत में रहते किसी और शख्स को जानते थे? जी नहीं, मैं तो उस इलाके में ही पहली बार गया था। उस आदमी का नाम बोलो जिससे तुम वहां मिलने गए थे। उस आदमी का नाम मुझे प्रेम मलानी बताया गया था, लेकिन साहब मैंने अर्ज किया है कि इस नाम का कोई आदमी वहां नहीं रहता था। मुझे गलत टिप मिली थी। टिप देने वाले मुखबिर का नाम बोलो। चटवाल खामोश हो गया। उसने एकाएक सूख आए अपने होठों पर जुबान फेरी। मुखबिर का नाम बोलो भई। हसन। चटवाल मरे स्वर में बोला, बदरुल हसन हमारा रेगुलर मुखबिर है। जी हाँ, बारह साल से पुलिस का भेदिया है, लेकिन टिप्स गलत देता है। नहीं जनाब, उसकी टिप हमेशा सही निकलती रही है। इस बार गलत क्यों निकली? हैरानी है जनाब। उसे कसो। मैं करूंगा जनाब। और तुम? मेज पर पड़े तीन टेलीफोनी में से एक की घंटी बजी। देवड़ा ने फोन उठाकर कान से लगाया। वह कुछ क्षण फोन सुनता रहा, फिर उसने फोन वापस क्रेडल पर रख दिया। जीप मिल गई है, उसने बताया। कहाँ से? चटवाल सशंक स्वर में बोला। बांद्रा से ही। एक अंधेरी गली में खड़ी थी। मैं उसे लेने जाता हूँ। जरूरत नहीं, जीप तुम्हारे जाने में पहुंचा दी गई है। चटवाल खामोश रहा। You can go go. Chatwal उठ खड़ा हुआ। फिर वह लगभग गिड़गिड़ाता हुआ बोला, साहब, यकीनन मुझसे बहुत लापरवाही हुई। अगर यह एक खता माफ हो जाए तो मैं आपको यकीन दिलाता हूँ कि। इंस्पेक्टर देवड़ा कठोर स्वर में बोला, you will be chargesheeted as per standing rules.
लेकिन जनाब, यू कैन गो गो। पिटा सा मुंह लेकर चटवाल एसीपी के कमरे से बाहर निकल गया। एस्टरिस्क एस्टरिस्क एस्टरिस्क। सवा नौ बजे तक तुकाराम के वरसोवा वाले मकान में सब जने जमा थे, सिवाय रुस्तम भाई अंधेरी वाला के। रुस्तम भाई का अभी भी कुछ पता नहीं था। विमल खुद इस बात की तस्दीक कर चुका था कि न वह अपने घर पहुंचा था और न अपने अंधेरी वाले ऑफिस में। लोगों को बस स्टैंड से मकान तक लाने की जिम्मेदारी वागले पर छोड़कर विमल खुद रुस्तम भाई की फिराक में गया था। उसके लौटने तक सब जने मकान पर पहुंच चुके थे। वह वहां पहुंचा तो उसने सबको तुकाराम के पलंग के गिर्द कुर्सियां डाले बैठा पाया। सोहल आ गया। विमल को देखते ही जयरथ नकली खुशी का इजहार करता हुआ बोला, जरूर माल की कोई खबर लाया होगा या शायद माल ही साथ लाया हो। विमल ने यूं उसकी तरफ देखा जैसे फैसला न कर पा रहा हो कि वह उसका कत्ल कर दे या फिलहाल उसके हाथ पांव तोड़कर ही सब कर ले। अकबर ने चेतावनी भरे ढंग से जयरथ का कंधा दबाया, लेकिन ऐसा न लगा जैसे जयरथ ने उस चेतावनी की परवाह की हो। रुस्तम भाई का अभी भी कोई पता नहीं। विमल एक खाली कुर्सी पर बैठता हुआ बोला। वो अब तक जयरथ बोला माल के चारों सूटकेसों के साथ दुबई पहुंच चुका होगा। अच्छा, विमल बोला। हाँ, फिर तो यह मीटिंग बेमानी है। जब माल हमारी पहुंच से बाहर निकल गया है तो यहाँ जमा होने का क्या मतलब? फिर तो अपने अपने घर पहुंचो सब लोग। कोई अपनी जगह से न हिला। तुम विमल जयरथ से बोला, काफी भौंक चुके हो या अभी और भौंकोगे? यहाँ बोलने पर पाबंदी है, जयरथ भुनभुनाया। बोलने पर पाबंदी नहीं है, भौंकने पर भी पाबंदी नहीं है। तुम जी भरकर भौंक सकते हो। मतलब की बातें बाद में हो जाएंगी। उनके लिए सारा दिन पड़ा है। तुम मेरी तौहीन कर रहे हो, जो कि तुम्हें महसूस नहीं हो रही हो रही होती तो थोड़ी देर थोबड़ा बंद करके बैठे होते। जयरथ इस बार अकबर बोला, चुप कर। लेकिन कहा न, चुप कर। जयरथ भुनभुनाता हुआ चुप हो गया। विमल भंडारी की तरफ घूमा। पुलिस तुम तक पहुंची? वह बोला। पहुंची। भंडारी सहमति में सिर हिलाता हुआ बोला, पहुंचना ही था। हुआ क्या?
मुझे कबूल करना पड़ा कि वह फ्लैट मेरे कब्जे में था और मरने वाली मेरी रखैल थी। कत्ल का रिश्ता मेरे साथ जोड़ने में वे लोग पूरी तरह से नाकाम रहे थे। मेरी खुशकिस्मती थी कि मेरे पास कल के वक्त की अकाट्य एलिबाई थी। हूँ। उन्होंने मेरे से तुम्हारे बारे में भी बहुत सवाल किए थे, एट? मैंने फ्लैट में तुम्हारी मौजूदगी से पूरी तरह नावाकफियत जाहिर की थी। मैंने कहा था कि मैं तो कई दिन से वहां नहीं जा पाया था। जरूर तुम्हारा मरने वाली से सीधे कोई रिश्ता था। पुलिस को विश्वास आ गया था तुम्हारी बात पर। जैसी जान उन्होंने मेरी खाई थी, उससे लगता तो नहीं था कि उन्हें मेरी बात पर विश्वास आया हो। अब क्या स्थिति है? वक्ती तौर पर उन्होंने मेरा पीछा छोड़ दिया है, लेकिन मेरी जान अभी सांसद से निकली नहीं मालूम होती। तुम्हारा, मेरा और मंजुला का तिकोन मुझे बहुत खराब कर सकता है। एसीपी देवड़ा को बहुत पहले से मुझ पर शक है कि पेंटिंगों की चोरी में मेरा हाथ है। तुम्हारा नाम उस वारदात से यकीनी तौर पर जुड़ ही चुका है। अब मंजुला को केंद्र बिंदु मानकर वे तुम्हारे मेरे गठजोड़ पर विचार जरूर करेंगे। मेरा मंजुला से अवैध संबंध था। तुम मेरे फ्लैट में उसकी लाश के करीब पाए गए थे। यह बात उनको बहुत मानीखेज लग सकती है और वे इससे बहुत खतरनाक मेरे लिए नतीजा निकाल सकते हैं। साबित कुछ नहीं कर सकते। अगर कर सके भंडारी रुधे स्वर में बोला तो मैं बेमौत मारा जाऊंगा। हौसला रखो, कुछ नहीं होता। तुम इतने बड़े सूरमा बनते हो, उस लड़की की हिफाजत नहीं कर सके। मैं वहां लड़की की हिफाजत के लिए मौजूद नहीं था। तुम माल की हिफाजत भी तो नहीं कर सके। विमल निरुत्तर हो गया। हादसा किसी के साथ भी हो सकता है, तुकाराम बोला। जयरथ बड़े व्यंग्यपूर्ण भाव से हंसा। अकबर ने उसे कोहनी मारी तो वह खामोश हुआ। माल कहीं नहीं जाता, विमल बोला, मैं माल को तलाश करके रहूंगा। मैं इन नारों से नहीं बहलने वाला। जयरथ बोला। मुझे दिखाई दे रहा है। एकाएक विमल की आंखों में एक बेहद सर्द भाव आया। उसने अपलक जयरथ की ओर देखा, लेकिन तू बहलेगा। अलग से बहलाऊंगा तुझे मैं। इस बार जयरथ विचलित हुआ। उसने बेचैनी से पहलू बदला और फिर परे देखने लगा।
जयरथ तुकाराम बोला, इधर मेरी तरफ देख। जयरथ ने तुकाराम की तरफ गर्दन घुमाई। तू क्या चाहता है? मैं कुछ नहीं चाहता। मैं सिर्फ अपना हिस्सा चाहता हूँ। तेरा हिस्सा मुझे मिलेगा, जरूर मिलेगा। इस जमात में शामिल होने की दावत मुझे मैंने दी थी, और किसी पर नहीं तो मुझ पर भरोसा रख, या कह कि मुझ पर भरोसा नहीं, मुझे आप पर भरोसा है। तो फिर फालतू बोलना बंद कर और चुपचाप बैठ। ये ठीक कह रहे हैं, अकबर जल्दी से बोला। अच्छा, जयरथ बोला, अच्छा। तभी वागले सबके लिए चाय ले आया। अब आगे करना क्या है? रामन्ना बोला। जो आगे करना है, विमल बोला, वह एक निहायत अहम सवाल के निहायत ईमानदाराना जवाब पर मुनहसर है। यह फैसला तो हो ही चुका है कि यह काम हम में से किसी का नहीं है। रुस्तम भाई यहाँ मौजूद नहीं है, अकबर बोला, उसके बारे में यह फैसला नहीं हो चुका। यह काम रुस्तम भाई का नहीं हो सकता। उसका होता तो वह रामन्ना के घर के आगे मुझ पर हमला करने के लिए न रुका होता। वह गायब है। उसके गायब होने की कोई और वजह भी हो सकती है। और क्या वजह हो सकती है? कोई भी और वजह। तुम भंडारी बोला, सोहल को आगे बढ़ने दो, इसे अपनी बात मुकम्मल करने दो। अकबर खामोश हो गया। तुम्हारा वो अहम सवाल क्या था? भंडारी विमल से बोला। वह सवाल मैं कुछ से पूछ चुका हूँ, कुछ से नहीं पूछ पाया। टाइम्स विमल बोला, जिनसे पूछ चुका हूँ उनसे दोबारा पूछना चाहता हूँ। साहबान, क्या अनजाने में भी हम में से किसी ने माल का जिक्र किसी से किया है? मैंने अपनी छोकरी को माल की बाबत बताया था। रामन्ना बोला, लेकिन इतना ही बताया था कि आने वाले दिनों में मुझे एक मोटी रकम हासिल होने वाली थी। वह रकम कितनी थी, कहाँ थी, मुझे कब हासिल होने वाली थी, यह सब मैंने उसे नहीं बताया था। विमल ने बाकियों की तरफ देखा। सबके सिर इनकार में हिले। यह सवाल विमल बोला, अगर हम रुस्तम भाई से भी कर पाए होते तो ज्यादा अच्छा होता, लेकिन वह हमारी मजबूरी है। रुस्तम भाई इस सवाल का जवाब देने के लिए उपलब्ध नहीं। बहरहाल हम यही मानकर चलते हैं कि उसका जवाब भी वही होगा जो हम सबका है। अब बाकी संभावना एक ही रह जाती है, और वह है मंजुला। अब।
यही कहा जा सकता है कि कोई मंजुला की फिराक में फ्लैट आया था और फ्लैट में मौजूद दौलत की खबर उसे इत्तफाकन लग गई थी जिसे कि वह ले उड़ा था। मंजुला की फिराक में वहां कौन आ सकता था? भंडारी बोला, उसका कोई चाहने वाला। लेकिन उसका चाहने वाला तो सारी दुनिया में तुम्हारे अलावा कोई दूसरा न था। यही कहने जा रहे थे न तुम? भंडारी ने बड़ी कठिनाई से सहमति में सिर हिलाया। मुझे तुम्हारे जाती मामलात से कोई वास्ता नहीं भंडारी, लेकिन इस वक्त कहना जरूरी है, इसलिए कह रहा हूँ वह लड़की सिर्फ तुम्हारी मिल्कियत नहीं थी। झूठ। भंडारी आवेशपूर्ण स्वर में बोला। वह बहुत लोगों को हासिल थी। वह एक ढकी छुपी कॉलगर्ल थी जो बड़े गोपनीय ढंग से अपनी लिमिटेड क्लाइंटेल में फंक्शन करती थी। यह नहीं हो सकता। वो सिर्फ मुझसे प्यार करती थी। किसलिए? तुम्हारे में सुरखाब के पर लगे हैं। भंडारी के मुंह से बोल न फूटा। जरा उसके कत्ल के पहले के कुछ क्षणों की कल्पना करो। वह संपूर्ण नग्नावस्था में थी। वह तब भी संपूर्ण नग्नावस्था में थी जबकि हत्यारा वहां पहुंचा था। किसी के आगमन पर भी उसने अपना तन ढकने की कोशिश नहीं की थी। की होती तो लाश की बरामदी के वक्त उसके तन पर कोई कपड़ा होता। हत्यारे ने उसे कपड़े पहनने का मौका ही नहीं दिया होगा। उस सूरत में वह लाज शर्म से दोहरी हुई होती, न कि पलंग में पर चित्त लेटी हुई होती। तुम कहना क्या चाहते हो? मैं यह कहना चाहता हूँ कि उसने अपना तन ढकने की कोई कोशिश नहीं की थी। इसी से काफी हद तक यह साबित होता है कि हत्यारा जो कोई भी था उसके लिए अपरिचित नहीं था। न सिर्फ अपरिचित नहीं था बल्कि उसके सामने नंगी पेश होना लड़की के लिए कोई गैरमामूली बात नहीं थी। सबकी निगाह अपने आप ही भंडारी की तरफ उठ गई। भंडारी को घूरना बेकार है। विमल बोला, इसके पास कत्ल के वक्त की अकाट्य एलीबाई है। यह काम इसका नहीं, हत्यारा कोई और था। और वह मंजुला से। भंडारी बोला, मेरे जितना ही इंटीमेट था। हालात से यही जाहिर होता। विमल एक क्षण ठिठका और बोला, और ऐसा शख्स कोई एक जना भी नहीं था। यह तुम कैसे कह सकते हो? अंदाजन।
अंदाजे की भी कोई बुनियाद होती है। है। मंजुला के पास एक डायरी थी जिसे वह बहुत संभाल कर रखा करती थी। एक बार जब वह टॉयलेट में थी तो मैंने उत्सुकतावश उस डायरी पर एक निगाह डाली थी। भंडारी, उसमें कोई दो ढाई दर्जन लोगों के नाम पते और टेलीफोन नंबर दर्ज थे और वे तमाम पते मर्दों के थे। बस। सिर्फ इतने से ही तुमने यह नतीजा निकाल लिया कि वह कॉलगर्ल थी? इतने से और एक और बात से। और बात कौन सी? उसने मुझे भी फांसने की कोशिश की थी। झूठ। कल दोपहर मैं फ्लैट में से निकला ही इसी वजह से था। वह पंजे झाड़कर मेरे पीछे पड़ी हुई थी। अपने नग्न जिस्म की खुली नुमाइश वह मेरे लिए कर रही थी। लड़की के उस व्यवहार की तुम्हें खबर देने की कोशिश में ही मैं फ्लैट से बाहर निकला था। तो फिर दी क्यों नहीं थी खबर? मुझे लगा था कि पीछे फ्लैट खुला छोड़ आना ठीक नहीं था। दौलत की हिफाजत की खातिर मैंने वापस लौट जाना ही मुनासिब समझा था। भंडारी कुछ न बोला। उसका चेहरा फक पड़ चुका था। लड़की का कोई यार, कोई क्लाइंट इसी ताक में था कि मैं वहां से रुखसत हूं और वह फ्लैट में दाखिल हो। मैं सिर्फ दस मिनट बाहर रहा। उतने में उसने खून भी कर दिया और माल भी ले गया। लड़की का कोई यार, कोई क्लाइंट? जयरथ बोला। जाहिर है। अब साहबान, हमारे हक में पोजीशन यह है कि है वह शख्स यानी कि हत्यारा, अगर लड़की का कोई रेगुलर क्लाइंट था तो उसका नाम पता लड़की की उस डायरी में जरूर दर्ज होगा जिसका मैंने अभी जिक्र किया है। उस डायरी में दर्ज नामों को टटोल कर हम अपने मुर्गे तक पहुंच सकते हैं। तुकाराम तो हरकत के काबिल नहीं, इसको निकालकर हम छह जने हैं जो कि बड़ी हद एक दिन में डायरी में दर्ज सारे नामों को चेक कर सकते हैं। यही एक तरीका है हत्यारे की तलाश करने का और उससे अपना माल वापस झटकने का। वह डायरी अकबर बोला, अब तक पुलिस के कब्जे में नहीं पहुंच चुकी होगी? शायद न पहुंच चुकी हो। शायद पुलिस ने उसे कोई अहमियत न दी हो। डायरी पुलिस के कब्जे में पहुंची है या नहीं, यह बात भंडारी बाखूबी पता कर सकता है। कैसे? भंडारी हड़बड़ाया।